हालेलुया परमिश्र की हजुरी में आप सब का स्वागत है हमारा विश्वास है कि आप इस हजुरी से सेम वापिस नहीं जाएगे हमारा परमिश्र कभी ना बदलने वाला परमिश्र है वो आज भी अपने लोगों के बीच अजीब और अचंबी रिती से कारे करता है तो आएए अपने हाथों को उठाकर उस परमिश्र का धन्यवाद करें हमारा परमिश्र वो परमिश्र है जिसने लाग सुमंदर को दो भाग करते हैं जिसने दाखियल को शेरों की माद में जाने से बचाया जिसने दाउद को कभी भी हारने ना दिया उसने हमें इतना प्यार किया कि उसने अपना इकलौता बेटा परमिश्र हसी हमारे लिए दे दिया हमारा विश्वास है कि आप इस हजूरी से सेम वापिस नहीं जाएंगे जो मसा, जो दर्शन, जो अभी शेक, परमिशुर के दास हमारे आत्मिक पिता के उपर है अगर आप भी पूरे मन से उसका हिस्सा है तो आप अपने जीवन को, अपने परिवार के जीवन को और अपने आसपास के जीवनों को बदलता हुआ देखेंगे परमिशुर की हुजुरी, उसकी प्रेजन्स, उसकी सामर्थ यहां मजूद है आपको छुटकारा देने के लिए, आमेन आए हम मेरी भवश्वानियों की पुस्तक मेरे आज के वचन को पड़ते हैं येशु की कुर्बानी का मूल्य जाने मेरे प्रियों, जैसे की पवितर बाइबल में रोमियों की किताब उसके चौथी अध्याय की पचीसवी आयत में लिखा है वे हमारे ये प्रादों के लिए पकड़वाया गया और हमारे धर्मी ठहराने के लिए जिलाया भी गया मेरे प्रियों, क्या आप जानते हैं कि परमेशु ने प्रभू इशु मुसी को मुर्दों में से जिलाया लेकिन क्यूं? बाइबल में लिखा है कि वे हमारे धर्मी ठहराया जाने के लिए जिलाया गया ताकि हम इस संसार में नाश ना हो बलकि बचाये जाएं याद रखें परमेशुर आज भी चाहता है कि जिस परकार उसमें मुसा पर अबरहाम पर दया की वे आप पर भी दया करें क्योंकि आज भी परमेशुर उस हार एक विश्वाशी पर जो उसके जीवतने पर लेकिन आज लोग अपनी गल्कियों की वज़े से उस असीम सा मर्थय को खो देते हैं जो परमेशुर उन्हें देना चाहता है अगर आप नशे करते हैं या वे बेचार करते हैं और शरीर में उस धन को नहीं रख पाते तो परमेशुर अपनी योजनाओं को आप पर जाहिर नहीं करता क्योंकि प्रमेशु मसी हमारे लिए जी उठा ताकि हम बचाये जाएं उसने हमारे लिए कोड़े खाए ताकि हम बिमारियों से चंगे हों हम बंदरों से अज़ाद हों आज लोग उसकी दी गई कुरुबानी का मुल्य जानते हैं और बार बार गलतियां करते हैं पाप करते हैं और इसलिए वे दुखी रहते हैं मेरे प्रियों आज आपको ये समझना है कि वे हमारे लिए मारा गया और गाड़ा गया और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा आज हम लोग इस थान पर इकठे होएं इसका मतलब ये नहीं कि हम यहां से जाने के बाद ब क्या आप जानते हैं पॉलुस और सिलास जब बंदी ग्रह में थे तो उन्होंने अपनी बंधवाई में परमेश्वर की अरादना करनी नहीं छोड़ी और इसी कारण परमेश्वर ने एक बड़े भूकम के साथ बंदी ग्रह को हिला दिया और उन्हें आजाद किया तो आईए हम दिल से नासते हुए उसकी अरादना में चलते हैं जैसा कि बाइबल में लिखा है परमेश्वर के गीत गाओ उसके नाम के भजन गाओ उसका धन्यवाद करो दस्तार वाले बाजे और बांसुरी बजाते हुए उसकी स्तूती करो तो आईए हम अपने हातों को उठा कर उस महान परमेश्वर की अरादना में चलते हैं जद तकना सूलीनू तेरी आद ओंदिये बर्या संगुनाहाना मेनू चेता पंदिये जद तकना सूलीनू तेरी आद ओंदिये बर्यासी गुनाहाना मेनू चेता पंदिये किता रह्म मसीहाने मेनू मिल गई माफिये किता दूर गुनाहातों ओदा प्यार ही काफिये जद तकना सूलीनू तेरी आद ओंदिये देखता हूँ तो परमिश्र मैं तरे प्यार को याद करता हूँ कि कैसे तुने मेरे लिए अपने जान गवाई खुदाबन कैसे तू मेरे पापों के लिए मेरे गुनाहों के लिए उस सूली के ओपर करुबान हुआ अपने लहू को बहाया तो आज इस गीत में हम इस चीज को गा रहे हैं अपनी आखों को बंद करें उसके उस कीमती प्यार को याद करें जो उसने हम गुनाहों के लिए बहा दिया उस स्लीप के ओपर उस लहू को बहाया अपनी आखों को बंद करें जद तक ना सूली नू तेरी आद ओदिये पर्यासा गुनाहाना मेनु चेता पोदिये जद तक ना सूली नू तेरी आद ओदिये पर्यासा गुनाहाना मेनु चेता पोदिये आ ये सुधिया हता विच गिलायों ना ठोकिया मार मार कोडे ओद बोटिया सीनोचिया ये सुधिया हता विच गिलायों ना ठोकिया मार मार कोडे ओद बोटिया सीनोचिया सदी रूदे रोगादा ओ कला शाफिये किता दूर गुनाहातों ओडा प्यार ही काफिये जद तक ना सुली आतरी आदे ओदे पर यासी गुनाहाना मैनुच ताफ दी ये सुनू फढाँना डगुनू छुडायासी ये सुने आया पने जुल्म कमायासी ये सुनू फढाँना डगुनू छुडायासी ये सुदे आपने जुने मुखमाया सी दुख से के सुली ते दितियोंने माफिये दुख से के सुली ते ओने दितियों माफिये किता दूर गुनाहतों ओदा प्यार ही कफिये क्योंकि उसने सुली के उपर उसने कहा था कि हे पिता इन्हें माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते ये क्या कर रहे उसने अपने स्ताने वालों को अपने मारने वालों को भी माफ किया था उसका प्यार अनोख है उसकी जैसा प्यार हमें कोई नहीं कर सकता है अप या आँखों को बं खरें और सब आएगे तकना सूलीनू, मैं तेरी तकना सूलीनू तेरी तकना सूलीनू, तेरी तकना सूलीनू तेरी तकना सूलीनू तकना सूलीनू, तकना सूलीनू, तकना सूलीनू तकना सूलीनू, तकना सूलीनू उठा के अपने हातों को उता के साथ तुरी स्या। इस प्रूज के प्रेम के लिए अपने हातों को उठा के। ये सुधिया हत्ता विच किलायों ना धोकियां मार मार खोड़े और बोटियां सीनोचियां ये सुधिया हत्ता विच किलायों ना धोकियां मार मार खोड़े और बोटियां सीनोचियां ये सुधिया हत्ता विच किलायों ना धोकियां मार मार खोड़े और बोटियां सीनोचियां ये सुदे आफ़ा बिच इला ना भोगिया बारे बार कोड़े और भोतिया दिलोतिया सडी रूदे रोगादा ओ कला शाफिये किता दूर दोना हाथों कोडा प्यार ही काफिये जड़र्षक ना सुदीनु तेरी याद ओँदिये बने याद बुना हाना मेनँ छिकांदिये किता रह्म मसिछाने मेनु मिल गई पाफिये किता दूर बुना हाथों कोडा प्यार ही काफिये कीता रहम मसीहाने मेनू मिड़ गई आपिये कीता दूर गुना हातों वोदा प्यार हिका पिये जद ठकना सूली हूँ कोडिया दे पाइक चेले ने सी वेचे आ जान दासी पहला तों जो खेडियों ने खेडिया कोडिया दे पाइक चेले ने सी वेचे आ जान दासी पहला तों जो खेडियों ने खेडिया कोडिया दे पाइक चेले ने सी वेचे आ जान दासी पहला तों जो खेडियों ने खेडिया कोडिया दे पाइक चेले ने सी वेचे आ जाने दासी पहला हो जो तेने ओने छेटे आ जे मन जैंगल थी अपनी ते मिल दी माफी ये पीता दूर गुना हाथों और प्यार ही काफी ये रज तक ना सुनी नू तेरी आदें पी ये पर्याज गुना हाना मेनू चेता काफी ये पीता रह्म मसीहाने मेनू बिल गई माफी ये पीता दूर गुना हाथों और प्यार ही काफी ये पीता रह्म मसीहाने मेनू बिल गई माफी ये पीता दूर गुना हाथों और प्यार ही काफी ये जद तखे ना सोली दो ये सुनु फढ़ायो ना दाकुनु छुलाया सी ये सुदेया अपने जुल्म कहमाया सी ये सुनु फढ़ायो ना दाकुनु छुलाया सी ये सुदेया अपने जुल्म कहमाया सी ये सुनु पडायो ना डाकुनु छुडाया सी ये सुदेया अपने जुल्म कमाया सी ये सुनु पडायो ना डाकुनु छुडाया सी ये सुदेया अपने जुल्म कमाया सी दुख सेखे सुली ते दिद्धियों ने माफिये कोड़ा प्यार ही काफी है जद तक्णा सुनी नू तेरी आगे होंदी है वर्यासि गुना माना मेनू जेता पौंदी है जद तक्णा सुनी नू तेरी आगे होंदी है वर्यासि गुना माना मेनू जेता पौंदी है ठीता रह्म मसीहा ने मेनु मिल गई नापी ए किता दूर गुणा हातों कोदा प्यारी ही काफिये मिचा रह्म मसीहाने मैं दुगले में इमाफिये किता दूर गुणा हातों कोदा प्यारी ही काफिये जद चत्र ना सूनी हूँ कर दो कर दो ये सुधे आहता विच दिलायों ना धोकिया मार मार कोड़े ओगे पोटियां सी नोचिया ये सुधे आहता विच दिलायों ना धोकिया मार मार कोड़े ओगे पोटियां सी नोचिया आज उसके उस कीमती प्यार को याद करें क्योंकि आज किसी के लिए कोई भी अपनी जान नहीं देता है वाइबन में लिखा कि उसने हमारे लिए हम पापियों के लिए अपना इकलौता बेटा सूनी के उपर करुबान को दिया ताकि हम बचाए जाएं ताकि हम अजाद हो जाएं आज उसके प्यार को जो उसने सिलीक के उपर हमारे लिए दिखाया था जो उसने हमारे पापों के लिए अपनी जान को नहीं रख छोड़ा था आज उसके प्यार को याद करें अपने हाथों को उठाएं जितने लोग ईशु मसी से प्यार करते हैं अपने हाथों को उठाएं और उसके प्यार को याद करें और उस सूनी के उपर जो उसने अपनी जान को कुरबान किया उस प्यार को याद करें और उसके प्यार को याद करते हूं इस सब आएं ये सुधे आहता विच खिलायों ना ठोकियां आरे माधी खोड़े ओदे पोटियां सीनोचियां ये सुधे आहता विच खिलायों ना ठोकियां आरे माधी खोड़े ओदे पोटियां सीनोचियां सदी रूदे रोकादा वो कल्ला शाफिये सदी रूदे रोकादा वो कल्ला शाफिये सदी रूदे रोकादा वो कल्ला शाफिये सबी रूते रोगाना को फल्दाशा भी है पीता दूरी गुना हातों बोड़ा प्यार ही काफी है जद ठक ना सुनी दू गोदी आदे हो धी पर यादे गुना हाना मैं नुचे का हो धी जद ठक ना सुनी दू गोदी आदे हो धी पर यादे गुना हाना मैं नुचे काफी है पीता रह्म मसीहारे मैं नु मिन गई मापी है पीता दूरी गुना हातों बोड़ा प्यार ही काफी है पीता रह्म मसीहारे मैं नु मिन गई मापी है पीता दूरी गुना हातों बोड़ा प्यार ही काफी है जद ठक ना सुनी दू कोटिया दे पाइड नु मापी है कोटिया दे पाइड चेने ने सी बेचे आ हाँ जाने दासी पहला तो दू फेडियों ने खेडिया कोटिया दे पाइड में चेने ने सी बेचे आ हाँ जाने दासी पहला तो दू फेडियों ने खेडिया जे मन जाएं गलती अपनी दे मिल दी माफी है किता दूर गुनाह तो ओदा प्यार ही काफी है किता दूर गुनाह तो ओदा प्यार ही काफी है अपने हाथों को ठाएं सब परमेशे की तारीम करें जोर से परमेशे की तारीम करें तेरे खून ने ये सु मैनूर है पाक पवेतर की तार मेरे अंदर सिंदगी आए इसनो रौशन तो किता नभी सिंदगी दे वग पए तारे नभी सिंदगी दे वग पए तारे तेरे लवदी तार ठले उठा के अपने हाथों को सब बोलेंगे सबसर मेरे तुल गर पापने सारे तेरे लवदी तार ठले मेरे तुल गर पापने सारे तेरे लवदी तार ठले सुते जग पे नसीब ने सारे सुते जग पे नसीब ने सारे तेरे लवदी तार ठले मेरे तुल गर पापने सारे तेरे लवदी तार ठले सुते जग पे नसीब ने सारे सुते जग पे नसीब ने सारे तेरे लवदी तार ठले मेरे तुल गर पापने सारे तेरे लवदी तार ठले मेरे तुल गर पापने सारे तेरे लवदी तार ठले सुते जग पे नसीब ने सारे सुते जग पे नसीब ने सारे मेरे तुल गर पापने सारे मेरे तुल गर पापने सारे तेरे तुल गर पापने सारे मेरे तुल गर पापने सारे तेरे तुल गर पापने सारे मेरे तुल गर पापने सारे तेरे तुल गर पापने सारे सारे तुल गर पापने सारे तेरे तुन गर पापने सारे भी सपरफल गर लंडिक पापने सारे दुनियाना दूर भसीहा वोया दूर मौत का साया कभी सिद्गी दे वाग पहतारे नभी सिद्गी के वाग पहतारे तेरे लुदी तार चले मेरे दुल के बाप निसारे तेरे लुदी तार चले मेरे दुल के बाप निसारे तेरे लुदी तार चले मेरे दुल के बाप निसारे तेरे लुदी तार चले तालियों के साथ खलीसिया सभी भाई सभी भाई उस सलीब से बैते हुए लहू के लिए धने बात करने हुए जिस लहू से हमारी शिफा है, जिस लहू में हमारी रिहाई है, जिस लहू में हमारी मुक्ती है, हमारी अजाबी है उसी विक कभी शुबसी के लहू की तारिफ करते हुए, छूबते हुए, डालों के साथ बोले मेरे दुल के बाप निस आरे तेरे लोगी तारी हैं सुने जगबे नजीम निसारे तेरे रोगी तारी चले मेरे दुल के पाप निजारे तेरे लोधी तार धले मेरे दुल के पाप निजारे तेरे खुन ने ये सुबे दू ए पाप पवीतर कीता मेरे खुन मेरे सुबे दू मैवाग पवीतर कीता मेरे अंदर जिद्गी आई इस नू रोशन को कीता मेरे अंदर जिद्गी आई इस नू रोशन को कीता याद रखे मेरी बहें मेरे भाई कि बिना लहू बहाए हमारी शिफा नहीं थी अगर ये शुमसी अकना लहू नहीं बहाते तो आज हम जीविन ना होते हम चगाईयों में ना होते आज हम आजादी में ना होते ये शुमसी के कोड़े खाने से आज हमने शिफा पाई है उसी के लहू बहाने से उसी के मार खाने से उसी के सनी पर चड़ाए जाने से आज हमारा हमारे घराने का उथार हुआ है तालियों के सार उसके लहू की तारिफ करें बोने सबसे मेरे साथ बिल गे तेरे कुन ने ये सुमेनु है पाक पवीतर कीता मेरे अंदर जिद्गी आई इस नू रोशन तू कीता मेरे अंदर जिद्गी आई इस नू रोशन तू कीता मेरे सरकादे खुल के दावारे मेरे लोगी तारिख ले मेरे तुल के बाप निजारे मेरे तुल के बाप निजारे मेरे लोगी तारिख ले मेरे तुल के बाप निजारे मेरे लोगी तारिख ले सुथे जग पल निजारे सुथे जग पल निजारे ते लोगी तारिख ले मेरे तुल के बाप निजारे तेरे लोगी तारिखने, तेरे तुल के बापने सारे तेरे जिहां है आया, जिने मौत दुआन हराया तेरे जिहां है आया, जिने मौत दुआन हराया दुनिया दा दूर मसीहा, ओया दूर मौत दासाया तेरे लोगी तारिखने, तेरे लोगी तारिखने तेरे तुल के बापने सारे, तेरे लोगी तारिखने मेरे तुल के बापने सारे, तेरे लोगी तारिखने मेरे तुल के बापने सारे, तेरे लोगी तारिखने तेरे जग पे नसीबने सारे, तेरे लोगी तारिखने तेरे लोगी तारिखने मेरे तुलगे पापने सारे तेरे लोदी तार थले तेरे खून ने सुमेनो है पाक मवेतर कीता मेरे अंदर जिदगी आई इसनु रोशन तु कीता मेरे अंदर जिदगी आई इसनु रोशन तु कीता फिर स्वर्गादे खुल गए दवारे फिर स्वर्गादे खुल गए दवारे तेरे लोदी तार थले मेरे तुके पापने सारे तेरे लोदी तार थले तारीफ करें सबसे जोड़ से दालियों के साखर एक सब जख्मों से छली जर्णा लहू का तन से निकल रहा था चलना कितना मुश्किल था तो फिर भी चल रहा था मेरी काते सब की काते मेरी काते सब की काते कोड़े जो खाए तुने उठाई सूली जो मेरी वजासे सबसे थी सुन्दर सूरत वो तेरी बिगडी जो मेरी वजासे गिर भी रहा था तु मेरी वजासे और फिर संभल रहा था चलना कितना मुश्किल था तु फिर भी चल रहा था वो किसकी खातीर था तेरी खाते मेरी खाते तेरी खाते सब की खाते तेरी दया को तेरे फजल को कैसे मैं शुब भूला दूँ ऐ हैसान पूरा होगा ना तेरा खुद को भी गर मैं मिटा दूँ तू था पवितर पर मेरी खाते पापों में तू धल रहा था चलना कितना मुश्किल था तू फिर भी चल रहा था मेरी काते सब की काते मेरी काते सब की काते दर्दों को सह कर जखमों को सह कर मुझे को श्पा दे गया तू जिन हो ने मारा जिन हो ने कुचला उनको दूआ दे गया तू तेरे लहू से जो बह रहा था सब कुछ बदल रहा था चलना कितना मुश्किल था तो फिर भी चल रहा था मेरी काते सब की काते मेरी काते सब की काते सखमों से चली जरना लहू का तन से निकल रहा था चलना कितना मुश्किल था तो फिर भी चल रहा था सखमों से चली जरना लहू का तन से निकल रहा था चलना कितना मुश्किल था तो फिर भी चल रहा था मेरी काते सब की काते मेरी काते सब की काते मेरी काते सब की काते दर्दों को सेहकर मुझे को शिपा दे गया तू दर्दों को सेहकर मुझे को शिपा दे गया तू जिन होने मारा जिन होने कुछला उनको दुआ दे गया तू जिन होने मारा जिन होने कुछला उनको दुआ दे गया तू तेरे लहू से जो रहा था सब कुछ बदल रहा था चलना कितना मुझे का दू पिर भी चल रहा था तेरे लहू से जो रहा था सब कुछ बदल रहा था जलना कितना मुझे का दू पिर दी चल रहा मेरी खाते सब की खाते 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 मेरी खाते कोड़े जो खाएं तूने उठाई सूली जो मेरी बजा से कोड़े जो खाएं तूने उठाई सूली जो मेरी बजा से सब थे सिसुतर सूरत वो तेरी बिगड़ी जो मेरी बजा से सबसे की सुपर सूरत वो तेरी बिगड़ी जो मेरी बजा से फिर भी रहा था तू मेरी बजा से और फिर संभल रहा था चलना कितना मुश्किल आतों फिर भी चल रहा था तू मेरी बजा से और फिर समल रहा था जलना कितना मुश्किल आतों फिर भी बजा रहा था मेरी खाते, मेरी खाते मेरी खाते, सब की खाते मेरी खाते, सब की खाते तेरी दया को, तेरे फजल को कैसे मैं यसु बुला दूँ मेरी खाते, सब की खाते, सब की खाते मेरी खाते, सब की खाते दूँ ऑग हैसान पूरा होगा ना तेरा फुद को भी गर में मिटा दूँ एहसान पूरा होगा ना तेरा, मुझ को भी घर में मिटा दू एहसान पूरा होगा ना तेरा, मुझ को भी घर में विडा दू तू था पवित्तर पर मेरी खाते पापों में तू ढ़ल रहा था चलना कितना मुझ कि था तू फिर भी चल रहा था तू था पवित्तर पर मेरी खाते पापों में तू ढल रहा था चलना कितना मुझ कि था तू फिर भी चल रहा था तेरी खाते सब की खाते मेरी खाते सब की खाते मेरी खाते, सब की काते मेरी खाते, सब की काते मेरी खाते, सब की काते मेरी खाते झाल झाल आज हम इनकी गवाही को देखते हैं कि कैसे परमेश्वर के जीवित वचन ने इनके जीवन में काम किया और इनकी छे साल पुरानी शर्मिंदगी को खतम करके इनको हेल्दी बेटे के साथ आशिशित किया सबको जैमसी की मेरा नाम रेनू है ये मेरे हस्बन है इनका नाम बगवान दास है हम जम्मू से हैं आज हम अपने जीवन की अद्ब दवाई देने जा रहे हैं सब्तमबर 2017 में हमारी शादी हुई थी शादी के बाद हम लोग बहुत खुश थे और शादी होने के बाद मुझे प्राब्लम शुरू होगी और जिससे प्राइब्स मेरे इर्यागुलर होगे कभी वन मन्थ टू मन्थ मुझे आने नहीं ऐसे ही मेरे प्राइब्स इर्यागुलर रहे फिर मेरे और मेरे हस्बन हम लोगों ने प्लान किया बेबी के बारे में और जब प्लान कर रहे तो बेबी कंसीव नहीं हो रहा था जब मुझे बेबी कंसीव नहीं हो रहा था फिर हम जमू के एक आइनिक डॉक्टर से कंसल्ट किया हमने और उन्होंने मेरा scanning के लिए मुझे बोला जब डॉक्टर ने मेरा scanning किया तो उन्होंने मुझे बताया कि आपकी ovaries के अंदर पानी वाली cyst है फिर मेरा continue उन्होंने बोला आपको दवाई भी खाने पड़ेगी और मेरा medical जो baby के लिए conceiving के लिए treatment था वो भी मेरा उन्होंने साथ साथ स्टार्ट कर दिया फिर 2019 में मैं first time pregnancy मुझे conceive हुई मैं और मेरे husband हम लोग बहुत खुश थे इस बच्चे को लेके जब मुझे डाई मंथ की pregnancy हुई तो डॉक्टर मेरे ultrasound scanning की बेटनों ने बोला कि baby growth की वज़े से आगे survive बच्चा नहीं कर पाएगा आपका case खराब हो चुका है तो हम लोग एक निराशा से हमारे चहरे पे होगी हम लोग बहुत परिशान हुए फिर मुझे 2020 में दूसरी बार pregnancy हुई मैं और मेरे husband बहुत खुश थे इस चीज को लेके तो ऐसे करते करते मेरा 7th month तक मेरा पूंचा system ये उसके बाद मुझे अचानिक्स पर घर पे बैठी हुए जी तो बैट पे बैठे बैठे मुझे ब्लीडिंग का इतना जादा flow था कि इतनी heavy bleeding और मेरा private doctor से treatment चल रहा था और उस doctor के पास मेरे husband मुझे लेके गी तो उस doctor ने last मोके पे मुझे इनको जवाब दे दिया कि अपनी wife को आप लोग government जो हमारे जमू में है वहाँ आप इसको refer करने के लिए उन्होंने मुझे बोला जैसे मुझे वहाँ लेके गे husband तो वहाँ पे उन्होंने बोला कि जल से जल इसको delivery करो जब seven month मेरे delivery हुई और मेरे दो बेच्चे हुए baby boy और baby girl और बच्चों ने मेरे इतना सफर किया उस time कि जो लड़की थी वो दूसरे दिन लड़की की death हो गए और जो बेटा था उन्होंने बोला कि आपका बेटा ठीक है अगर 72 hours आपका बेटा निकाल जाएगा तो आपका बच्चा बिल्कुल ठीक है जैसे जैसे time निकलता गया 72 hours बच्चे की निकल गए तो डॉक्टर से हम लोग जाते थे हजबन तो पूछते थे आपका बेटा हमारा बेटा ठीक है डॉक्टर बोलते कि नहीं आपका बेटा बिल्कुल ठीक है इसको डेड मन्त तक हमें यहां पे निक वाड में रखना पड़ेगा उसके बाद आपका बच्चा बिल्कुल उन्हें रात को कॉल किया कि आपके बच्चे की ना ठीकनेस की बहुत क्रिटिकल कंडिशन है हम उसी टाइम भागे जब देखा तो मैंने तो दूर से बच्चे को देखा और मेने उस टेम उन्होंने ऐसा था मेरे लिए तो बहुत मुश्कील था कि मेरा मेरी बेटी भी चले ग मेरे बेटे की डेथ होगी है और मेरे लिए तो मैं बता नहीं सकती हूँ क्या सुचेशन थी उस टाइम बहुत मुश्कल से मैंने मेरी हस्बन ने मेरी फैमिली ने हम लोगों को स्पोर्ट किया और मुझे संबाला मैं इस चीज़ को भूल तो नहीं सकती लेकिन मैंने बहुत मुश्कल से अपने आपको संबाला फिर 2021 में मैं तीसरी बार प्रेगनेंट हुई और वो मेरा प्रसीजर वैसे फर्स मन से किन वो साथे पांच मन तक मेरा गया और वो भी मेरा गर पर ऐसे बेड डेस्ट पे और मुझे बता है नहीं चला मेरे यूटर्स ओपर हो गया और बेबी का हैट बार अगया उसन टेम मेरी हज़़ए जल्दी प्राइवट हास्पिटल जहां मेरा ठीट्मेंट चलगा था वहां मुझे लेकर चले गगे वहां मेरा मत कायस मेरा खराब हो गया जब मेरे बाई क के तीन केस खराब हुए तो डॉक्टर को मैंने पूचा कि मैंने इतना पैसा खच किया मैंने हमने इतनी परशानी मुला की मैंटली फीजिकली और मुला की हर तरीके से हमने मुला की फिनांशली भी बले इतने मुला परशानी हमने देखी तो क्या मुला क्या जीजन है हमारे वे तो एक मुझे बोला की इसका थोड़ा भी यूट्रैस हा वो जया काफी बीक हो गए है तो मिजे लगता कि इसके लिए मलजे प्रेकर शीकिल कर सकती है तो आप एक काम करो इसमय मुझे करने के लिए तो उनने फिर मैंने पूछा कि यह है क्या मुझे क्या मुझे करना वड़ेगा तो उन्होंने बोला कि आपको कुछ नहीं है इसमें जे होता कि आपका मुझे आपके वाड़ी का वी स्पर्म होता है वो मुझे दूसरी लेडी के अगर वो मुझे उसके आपको कि अवलग की कोई दूसरी लेडी तो अवलग उससे प्रेगंड, आप मुलग आप बच्चा ले सकते हो तो मेरे लिए ये ये शौक था कि मुलग एक दिल में होती है कि बच्चा जो भी है हास्पिर्ट वाइप का ही हो हमारे शादी को मुलग साथ साल हो गया थे तो ये कंडि कि आप उस जगह पर जाओ आपको बच्चा हो जाएगा तो जैसे से बोलते हम लोग ने किया इतने साथ साल तक हमें जहां किसी ने बोला हम लोग वहां गे लेकिन मुझे हर किसी भी अन्ने जगह से मुझे कुछ भी हासिल नहीं हुआ एक दिन क्या हुआ मेरे हजबन को एक बार मेरे साथ अंकर नूरा मिनिस्टी में चल थर्टीफर्स डिस्टंबर तो थो थो तो मेरे हजबन उनके फ्रेंड उनके पूरी फैमिली के साथ हम लोग फर्स टाइम यहां कामरा चर्च में आये जो कि क्रॉस ओवर नाइट मीटिंग थी और जब मेने यहां के देख तो मुझे बहुत अच्छा फील हुआ जब वर्शिक हो रही थी हम लोगों नहीं आपे देखा कि लोग इतने खुश थे और लोग आत्मा से बर रहे हैं और लोग जिंदगी में अद्बुत गवाहीं दे रहे हैं लोग अपनी उनकी लाइफ में इतनी बड़ बड़ी टेस हुआ आज के बाद जब तुम यहां से जाओगे तो यह जिम्मेवारी के साथ जाओगे कि मेरी टेस्टमनी की जिम्मेवारी भी मेरी है वो कहता मैं उन चीजों के नाम ऐसे लेता हूँ जैसे की जो नहीं है मैं उनके नाम ऐसे लेता हूँ जैसे की वो हैं वो हैं अगले सा मैंने का अगले साल आपका बेबी आपके पास होगा जो कभी नहीं आया था आमेनों चाहिए भरकत तुमारी है चर्च उस रात हम लोगों ने जब मीटिंग एटेंड की हम लोग घर गे और मुझे वन मन्त के बाद मुझे बेबी कंसी हो गया और मैं बहुत खुश थी इस इसको लेके और प्रभू ने मुझे नाइन मन्त तक मुझे और मेरे बेबी को संबाले रखा और नाइन मन्त में 21st October 2023 को प्रभू ने मुझे एक हैल्थी बेबी बॉय से ब्लेस किया कि जिन बहनों के पास बच्चा नहीं है मैं उन बहनों को यही होंगी डॉक्टर जहां हाथ खड़े कर देते हैं जवाब देते हैं महां मेरा परमेश्वर कारे करता है तो उन बहन को कभी भी हार नहीं मानने चाहिए क्योंकि परमेशन का वचन कहता है बजन सहीता में कि लड़की जो वागे दिये हुए बाग है गरव कफल उसकी और से प्रतिफल है अब ही हम अपने बच्चे के साथ बहुत खुश हैं और हमें लगता है कि हमारी भी एक फैमिली है परिवार है जो चीज़ हमें पहले फिल होती थी वो जिस फरमेशन ने हमारी लाइफ से टोटली खतम कर दी है आज फरमेशन ने हमें वो फादर मदर वनने का मोका दी हमें फरमेशन का जितना थैंक्सफिल को हूँ उतना कम है इस बड़ी आशिश के लिए हम परमेशन का दन्यवाद करते हैं और परमेशन का दन्यवाद करते हैं सब को जै मसीगी सब करते हैं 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 कर दो कर दो कर दो कर दर्द मसीदा बयान के में हद हो वे जे हद दी गल्द करा मेरे वास्ते शकलों बेशकल हो या ता जो विग्डे हलातनू वलकरण जिन्द वे अचिके मिल जे प्यारदा ते सोदन फेदा देर न पल करा ये जो कवाली हम आज गाने जा रहे हैं ये सिर्फ एक कवाली नहीं है ये उस जीवित परमेश्वर जिसने सारे संसार को बनाया उसकी वो दर्द की दास्ता है जो उसने हमारे लिए मेरे लिए आप के लिए उस सलीप पर अपने लहू को बहाया कितने ही लोग आए इस धर्दी पर लेकिन कभी किसी ने किसी का पाप माफ नहीं किया किसी का उधार नहीं किया सिवा एक ऐसी हस्ती के जिसका नाम ये शुमसी है ये शुमसी में ही ताकत है खूबत है कि हमें हमारे श्रापों से हमें हमारे गुनाहों से अजाद करने की इस कवाली को जब हम काएंगे तो हम जानेंगे कि खुदावन ने किस दर्द के साथ उस सलीप को उठाया वो परमेश्वर का बेटा होते हुए भी इंसान बनकर इस जर्दी पर आया इंसान बनकर उसने आपके लिए मेरे लिए हर एक वो दुख सहलिया ताकि हम हर एक दुख से आजाद हो जाएं हर एक दर्द से आजाद हो जाएं वो मेरी पीडा थी, वो आपकी पीडा थी, जो उसने अपने उपर सहली थी वो मेरे बाप, आपके बाप, उसने अपने उपर ले लिये थे आज जब आप इस कवाली को सुनेंगे, गाएंगे तो आप परमेशर के उस जीवित बलिदान की कीमत को पहचानेंगे उसके लहू की किमत को पैचानेंगे कि उसके लहू में कितनी ताकत है कितनी कुवत है आज सुली उते एबने खुदा वेख के मेरे उच्छले नैना दे दरी आवेख के मेरे उछले नैना दे जड़ी आवेख के आज सुली उते इबने खुदा वेख के मेरे उछले नैना दे जड़ी आवेख के मेरे उछले नैना दे जड़ी आवेख के मेरे हिसे थी ओ मौत मर गया मेरे लई मेरे हिसे थी ओ मौत मर गया मेरे लई मेरे हिसे थी ओ मर गया मेरे लई मेरे हिसे थी ओ मौत मर गया मेरे लई मेरे हिसे थी ओ मौत मर गया मेरे लई जो कुछ तू कीता मेरे लई कि में लफजां विच बयान करा जो कुछ तू कीता मेरे लई कि में लफजां विच बयान करा ए जिस महमान ते यसू दी मैं यसू दे कुरवान करा मेरे हिसे थी ओ मौत मर गया मेरे लई ओ दे जिसम तो मास चड़ गया मेरे लई ओ दे जिसम तो मास चड़ गया मेरे लई ओ नुहुंता शर्मिंदा ओ नुहुंता शर्मिंदा बेवजा वेख के मेरे उचले नैरा दे दरिया वेख के आज सूली उते एसे सूली उते अज सूली उते अबने खुदा वेख के मेरे उठले नैना दे, दरिया बेख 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 के पर फिर भी तु अपना ना मूँ खोले आ एनी जान दे, ए लोग थी कर दे पहने पिता माफ करिये ना दू शुली नै ये शु बोले आ ओदे जखमी बदल में चोला हूँ चोले आए ओदे जखमी बदल में चोला हूँ चोले आए ओदे जखमी बदल में चोला हूँ चोले आए मैं विच गुनाहा बदुआसी आजाद कराया ये सुने मैं विच गुनाहा अदुआसी में अजाद कराया ये सुने मेरा जीवन भी आबान गया आबाद कराया ये सुने ओदे जखमी बदल में चोला हूँ चोले आए मेरे जखमी बदल में चोला हूँ तोले आए मेरी चदर देवांग सदेवांग सदेवांग तोले आए मेरे पापादी ये सुनो होई सजावेथ के मेरे उचले नैना दे दरिया बेख दे आज सुनी उते आज सुनी उते हाँ एस सुनी उते उते आज सुनी उते मेरे उचले नैना दे दरिया बेख दे मेरे उचले नैना दे दरिया बेख के मेरे उचले नैना दे दरिया मेरे उचले नैना दे दरिया बेख के मेरे उचले नैना दे दरिया बेख के मेरे नैना दे दरिया बेख के मेरे उचले नैना दे दरिया बेख के मेरे उचले नैना दे दरिया बेख के मेरे उचले नैना दे दरिया बेख के तरी आवे थिके ओनु ठथे ते मखालाची उडाया जारेया ओने अपने अने अनु मार दिता ते दाडियो दीनो चिये ओने अपने अने अनु मार दिता ते दाडियो दीनो चिये ओनु सुनी उत्ते चार दिता ते दर्थ नगा दे लोखी ओनु ठथे ते मखालाची उडाया जारेया ओनु ठथे ते मखालाची उडाया जारेया होके तर्थी भी परे तेरी पीड देखे के होके तर्थी भी परे तेरी पीड वेके नड्यका परी कराया से मान वेके जेड़े तेरे उत्ते आयाये ने तसी गया भी हाद इकी में करा दे आलाव से दि ओनु ठथे ते मखालाची उडाया जारेया ओनु ठथे ते मखालाची उडाया जारेया उन्नों ठटेते मां गोलाची उटाया जा रहा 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 उनू ठक्ते ते मकालाची उडाया जारिया उनू ठक्ते ते मकालाची उडाया जारिया बेरे मीनाली यसुनू सदाया जारिया बेरे मीनाली यसुनू सदाया जारिया उदे अपने ने किता जो दगावे थके मेरे उचले नैना दे तदिया वे थके मेरे उचले नैना दे तदिया वे थके मेरे उचले नैना दे तदिया वे थके मेरे उचले नैना दे दरिया वे थके मेरे उचले नैना दे दरिया वे थके मेरे रिचले नैना दे यचले नैना दे र not मेरे नैना दे दिया वे थके मेरे उचले नैना दे दरिया में थिके अज सुली उचले अज सुली उचले मेरे उचले नैना दे दरिया में थिके मेरे उचले नैना दे दरिया में थिके मेरे हिसे दियो मात मर गया मेरे नहीं वो मर गया मेरे नहीं सुली ते चड़ गया मेरे नहीं मेरे हिसे दियो मात मर गया मेरे नहीं जिसम तो मास चड़ गया मेरे नहीं वो ते जिसम तो मास चड़ गया मेरे नहीं वो नहुंता शर्मिंदा वो नहुंता शर्मिंदा वे वजा गया मेरे उचले नहीं नहीं दे दड़ी आवेक के तेरे उचले नहीं नहीं दे दड़ी आवेक के आज सुली उते एस सुली उते आज सुली उते इवने खुदा बेख के मेरे उचले नैना दे दरिया बेख के आज सुली उते आज से नैना दाने उन क filter उन आज सतरी उते कि आज सब्सक्राइब इया मैंके सिल्डिय उते एlook हाँ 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 अच्छे सूली उंते आज सुली उते अज सुली उते इबने खुदा बेख के मेरे उचले नैना दे जरीया बेख के मेरे उचले नैना दे जरीया बेख के मेरे उचले नैना दे जरीया बेख के आज सुली उते अज सुली उते मेरे उचले नैना दे जरीया बेख के मेरे उचले नैना दे जरीया बेख के होके दर्टी भी परे तेरी पीड वेख के नाल यखा परी खड़ा आसमान नासरी चेड़े तेरे उते आये ले तसी ही आदी हद कि वे लबजादे विच में आकर आ रासरी आज सुली उते आज सुली उते आज सुली उते आज सुली उते इबने खुना बेख के मेरे उचले नैना दे दरी आवे खिके मेरे उचले नैना दे दरी आवे खिके ओदे सक्मी बदन विचो लगू चोरे आये में विच गुनाहां बदन विचो लगू चोरे आये में विच गुनाहां बद्वासी आजाद कराया यसुने मेरा जीवन भी आवार गया आवाद कराया यसुने ओदे जख्मी बदन विचो लगू चोरे आये मेरे जख्मी बदन विचो लगू चोरे आये मेरे जख्मी बदन विच गू चोरे आये मेरे पापादी मेरे पापादी सडे पापादी सडे पापादी मेरे पापादी यसुनू होई सजा वेख के मेरे उचले दैना दे दरिया वेख के मेरे उचले दैना दे दरिया वेख के मेरे हिसे दियो मौत मर गया मेरे नहीं ओने जिसम तो मास चड़ी गया मेरे नहीं ओनू हुंता शर्मिंदा ओनू हुंता शर्मिंदा मेरे उचले नहना दे दरिया वेख के मेरे उचले नहना दे दरिया वेख के आज सुली उते अज सुली उते मेरे उचले नहना दे दरिया वेख के मेरे उचले नहना दे दरिया वेख के ओनू ठक्थे ते मखोलाची उडाया जा रिया ओनू ठक्थे दे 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 मखोलाची उडाया जा रिया उड़ाया जा रिया, उनु ठर्ते देवा बलाच उड़ाया जा रिया बेरे मिनाल ये सुनू सताया जा रिया बेरे मिनाल ये सुनू सताया जा रिया ओदे अपने ने, ओदे अपने ने सची अपने ने, सची अपने ने ओदे अपने ने, किसा जो जगावे ठिके मेरे उचले नैना दे, नरी आवे ठिके आज सुनी उते, आज सुनी उते, आज सुनी उते आज सुनी उते, इबने खुदा वे ठिके मेरे उचले नैना दे, रदी आवे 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 ठिके आज सुली उते एबने खुदा वेख ले मेरे उचले नहना दे तरी आवेख के आज सुली उते, आज सुली उते आज सुली उते, आज सुली उते यह सुली उते, आज सुली उते आज दुली उन्दे बने खुदा बेख गे मेरे उचले जैना दे दरिया बेख गे मेरे उचले जैना दे दरिया बेख गे हाँ मेरे उचले नैना दे दरिया मेरे उचले नेला दे दरिया वेक के मेरे उचले नेला दे दरिया वेक के होके दर्ती वी परे तेरी पीड वेक के नाले अखा परी खड़ा असमान नासरी तेरे जेहा जेले तेरे उते आये तसी ही आवी हब दिवे लबजाच करा बयान नासरी ओदे जख मी बदन विचो लभू जोरे आये मैं बिच गुनाहा बंदुआ सी आजाद कराया यसुने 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 दे सक्मी बदन विचो लभू जोरे आये मैं बिच गुनाहा बंदुआ सी आजाद कराया यसुने मैं बिच गुने मैं बिच गुनाहा बंदुआ सी आजाद कराया मैं बिच गुने मेरे उठले नैना दे दलिया वेठते मेरे उठले नैना दे दलिया वेठते अज सुली उते अज सुली उते इवने खुदा वेठते मेरे उठले नैना दे दलिया वेठते नेजे आदे नाल ये सु तू कोया गया मेरे उठले नाल ये सु तू कोया गया मेरी मौत दा पैला ये सु तू कोया गया मेरी मौत दा पैला ये सु तू कोया गया मेरी मौत दा पैला ये सु तू कोया गया मेरे उठले नैना दे दरिया वेठते अज सुली उते अज सुली उते दा पैला ये सु तू कोया गया मेरे उठले नैना दे मेरे उठले नैना दे मेरे उठले नैना दे गरिया वेखिगे, फेरे उचले नैना दे, गरिया वेखिगे अजसुली आजसुली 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 आजसु अब निहाथ से को हीलाएं सुरे की और उची अवास पर ऑलेलूईया एक और चोर से तालियों के साथ उस kPHis की परमेश्र के नाम को मेमा दे जो आज भी हमारे वीद में है उस परमेशे का ठेंक्स करें तालियों के साथ पूरे अनन के साथ साथ पार उची वाज पे हालेलुया चिलाते हुए उची उची वाज पे हालेलुया तारीफ करें उचीवीद पर मिश्रगी आज के दिन के लिए कितने जन अनंदित हैं खुश हैं आज आप जानते कि आज गुड़ फ्राइडे जो हमारे लिए बैड फ्राइडे नहीं गुड फ्राइडे है क्यों? क्योंकि प्रभी इश्यमसी हमारे पापों के लिए वो कुर्बान हुए, वो क्रूस पे चड़ाए गए, वो मारे गए, वो काडे गए और आज आप बिलीव करें जिसना बाइबल में लिख्या कि उसके कोडे खाने से हम चंगे हो चुके हैं आज आपकी चंग्याई का दिन है इश्यमसी के सामर्दी नाम में कि उसके बांदे जाने से हम चुटकारा पाच चुके हैं, आज आपके चुटकारे का आजब आपोजा कि शूटने के लिए अज़ाद के लिए अज़ागी एनी सामर्दी नाम epilepsi को संजेगे उसके बाद यह का तो दtez कौक क्यों को आपने ध्यान से सुνने हैं बहुत सरे लोग है जो ज़ोग में आते हैं जब वो गवाही देते हैं वह हमेश्ग अकसर यह बात बता देंकिरयां पहली तारियों के साथ परमेशिकित तारीज गने आज के दिन के लिए तो आइए टेस्मनीज को हम सुनते हैं पहली गवाही जो अमरीसर ब्रांच से हैं सिस्टर बंदना इनका नाम है दो जर सतारा में इनकी मेरीज हुई थी तो उसके बाद इनके उपर दुश्टा आत्मा के अट मेरी तो बाद में दुश्टा आत्मा दे टैक होने शुरू हो गए जिसरा मिनू लगदा से मेरी छाती दे कोई पार पार रहा और मिनू सपने तरी रोंगे हुए बच्चे दिखाई दे थी उस तो बाद मैं जनरी दो हजार ठाट प्रेगनेट थी तो मीने बाद में इस तर प्रेट दे दुरान सानु ट्यूब मेनू रिमूब करवानी पई साठे तेन साथ तक ही मेडिसंस में खांदी रही और मेनू बेबी कंसीव नहीं होया रिष्टेदार कई लोग इस तरह आंक वानते लोग सी कि मेनू अपने बच्चे उठानी दे सी मेर को अपने बच्चे में बड़ा दूख लगदा सी असी अन्य जगामाते कि भी गए पर कोई फायदा नहीं होया पर उस तो बाद सानु साठे रेल्टिवस ने दस्या कि तुसी अंकुर ररूला मुझस्ट्री दे विश चाओ जिते परमेशवर बच्चिया दिना बलेस करता है एं विश्वास क मैं अपना लेहेंड फॉर्म पर आया 29 स्टंबर 2000 बाई देविच आप उस्टर रंकुन रूला जी वहलो मेरी लेहेंड किता गया मेरा तो मेरे हस्बंडों ना लेहेंड किता गया उसको बाद डेड में ने बाद मैं प्रेगनेंट हुई प्रेगनेंसी में तवीचे मैंनो में ने तक परमेश्वर में संभाली रखिया और मेनू 11 अगस्त दो हजार देविचे हेल्थी बेबी गर्र देनाल और नॉर्मन ड्रीवरी देनाल परमेश्वर ने ब्लेस किता तारीष करें जोर से तालियों के साथ सब परमेश्वर का थैंक्स करें इस गवाही के लिए क् जब इनकी लाही में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी उसके बाद जब अंकुनुला मिनिस्टिस के बारे में पता चला तो 29 सेप्टेंबर 2022 को पर मिश्वर के दास ने इनके उपर लेहन प्रेयर करें थी उस प्रेयर को भी हम देख सकते हैं और जब इनके उपर लेहन प्रेयर होई पर मेश्र के आत्मा ने इनको चुआ इनकी संदिगी में काम गए और डेर महीने के बाद जब चेक किया तो इनका प्रेकरेंसी टेस्ट पॉजिटिव आया और पर मेश्र ने मेरीज के पांच साल के बाद इनको अब आपके साथ ब्रदर आपका नाम क्या है और मैं कान पर उत्रप्रदेश रहने बाला हूं पिछले दस साल से आपके उपर लगादार दुष्ट अत्मा के टेक हो रहे थे जी ब्रदर आपकी लाइफ कैसी ती क्या होता था आपके साथ ब्रदर 2010 में मैं अपने जो लोकल चर्श थी जो महां पर मैं गया तो महां पर जो गवाईयां सुनी और ब्रभू के बचन सुने तो मेरा फेत बड़ा तो महां मैंने और जब ये अटेक आपके पर होने शुरूए थे तो आपको दुष्ट आत्मा नजर आती थी आवाजे जो आपके साथ उस्तों में होती थी ब्रदर मेरे सपने में बहुत सी दूस्टातमा जैसे की गंदा पानी नजर आता था और इसके बाद साफ दिखाई देदेदे कि कोई मेरे पीछे आरा तो मैं आंके भाग रहा हूं ब्रदर इसके बाद मैं कोई उंचे पहाल है जिसमें मैं खाई मिगरा जा रहा हूं नीचे तो इससे में बहुत चौक जाता था इसके चलते मैं बहुत डर जाता था और आपका जीवन जो था पूरी देशे अवर्प अवितरताइमें था आप चोरी करते थे वेबिचार में थे और इसी वजह से आपको जॉब से भी निकाल दे जी बर्दर में जो मेनेजर था तो उसने जान लिया कि यह चोरी करता तो उसने मेरी जॉब से निकाल दिया इसके बंद भाइच गया घर बैट गया तो इसके पैसों की बहुत तंगी आने की चकर में मैं जॉब डूंता रहा जो नहीं मिली तो कुछ दिन बाद मुझे जॉ लिवर जोदा खराब होना शुरू हो चुका था इसके चलते मैं पर और बीमारिया बढ़ती वे श्टॉन हो गया दस श्टॉन हो गया अप डॉक्टर के पास गए दवाईयां लेने के लिए जी ब्रदर कितने डॉक्टर चेंज की है मैंने 6-7 डॉक्टर चेंज के ब्रदर लेकिन कोई फाइदा नहीं होता था और यह जब पेट का आपको रोग हुआ तो टॉयलेट के साथ ब्लड आता था आपको कुछ भी खाते थे तो एक-दो मिनिट के बाद ही वामिटिंग जुल्टियों के तरिए बहार आ जाता था और आप सारा दिन बैट पे लेटे रहते काम पे नहीं जा पाते थे इनको जब अंकुनोला मनिस्टिस के बारे में पता चला तो लगादार चर्श में आना शुरू किया है फिर इन्होंने 5 नुवेंबर 2023 को संडे मिटिंग में वाइट काट बनवाया और परमेशो के दासी हमारे स्पिर्चल मदर ने इनके उबर ल जो पल्ला उस दाफड़ने ने जो जगिडे ने पीबाद ने जो जगिडे ने जो जगिडे ने जो जगिडे ने आप दाए जब आपके बड़ लेहंड प्रेयर हुई तो आपकी बॉडी में क्या मैसूस करबा रहे थे उसमयाब अब दर ऐसा लगा कोई चीज मुर से कितने महीने से बिल्कुल ठीक हैं मुझे पांच मैनोय के बर्दर बहुत कोई टॉलेट के सरी प्लड़ दिया था कोई पेट का रोग नहीं है तारिश करें परमिशर के इस बड़े चुटकारे के लिए इस तेंग्याई के लिए सब तेंक्यू चीज़ बोलते हुए इस ची कि रहने वाले हैं मैं यूपी के रहने वाली हूं आपने अपनी गवाही में बताया कि 12 साल पहले आप पर किसी ने जादू टोना कर दिया था जिसकी वज़ा से आपके उपर दुष्टात्मा के अटैक होते थे तो आप अपने गवाही को खुल के बताएं कि जब वो और आपने बताया कि इस दुष्टात्मा के कारण आपको दबाव भी पढ़ते थे दुष्टात्मा आपके साथ गलत संबंद बनाता था जी ब्रदर और आपने इस दुष्टात्मा के कारण चार बार सुसाइड करने की कोशिश की तो जब ये दुष्टात्मा आपकी कि मेरे घरवाने भी उसे बोल दे कि मैं तुम से परसान हो चुकी हूं तुम मर जाओ तो ही अच्छा है और आपने बताया आप बहुत सारी अन्य जगाओं पर भी गये पर पर कोई फर्क नहीं पढ़ रहा था पर आपको इस जीवी चर्च के बारे में अंकुर नरूला मनिस्टी के बारे में कैसे पता चला जब मैंने यूटूब पर देखा तो मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा था कि ऐसा भी लोगों की जिन्दगी में होता है लोग चंगाई पाते हैं पर जब मैंने यहां पर आया जब परमिश्वर के दास ने इस खास प्रात्न को किया अब टेर करेंगे परमिश्वर हर एक आत्मा जादू की, टोनों की, बिमारियों की, कन्फ्यूजन की, सेट बैक की, फेलियर की, निराशा की, आउट हो जाए कमांड करेंगे सिसर, जैसे ही आपने इन पावरफुल वर्ड्स को, इस पावरफुल प्रेयर को अपनी लाइफ में रिसीव किया, तो क्या चेंज आया आपकी लाइफ में? ब्रदर, जब मैं इस प्रेयर को रिसी भी की अपने लिए, तो मुझे एक हलका सा महसूस वा, जिसके वज़न से मैं चंगा हो चुकी हूँ, और अब आप ये उपर कोई दुष्ठात्मा का अटैक नहीं है, कोई जादू टोना नहीं है, आप पूरी तरह से अजाद हो चु अब दैबेहन, आपका नाम कहा है? मेरा नाम लीना है, कहां के रहने वाली है? मैं राजिस्तान अजमेर से रहने वाली हूँ, पिछले दो साल से आपके लगादार दुष्ठातमा के टैक हो रहे थे, कैसी कंडिशन थी आपके उसके बार में बताएं आप, मुझे सपनों मे मांस के टुकड़े और ब्लड दिखाई देता था, और मैं जब सोती थी, तो मेरा कोई गला दबाता था, और मेरी आवाज नहीं निकल पाती थी, तो फिर मैं डर जाती थी, और फिर उसके बाद में सुब उठी थी, तो मेरी बॉड़ी यहना मतलब बहुत ज्यादा पेन मे कांका बन कर दिया था, मुझ्सेर भाद बाद में बिल्कुल भी काम नहीं होता था, फिर उसके बाद में डॉक्तर की गई, और मुझे यह का कि यदा सर्वाइकल हो सकता है, या ब्लॉक हो सकती है. पिर दोतिन किया दोक्टर और ready CRE Vault specificitar sensor Cabinet Under the Neftaur team data Ok कोई परकनी पड़ा फिर कैसे परमेशने आपके जिंदगी में काम आप घर पे जब रहती थी क्या प्रॉब्लम रहती कौन सी चीजे कौन से काम नहीं कर पाते थे आप मैं भारी सामान कुछ भी नहीं उठा पाती थी जो भी काम करती थी थक जाती थी हाथ में बहुत पेन होत था और मुझे बहुत दर्द होता था और फिर जब इन्होंने एन्म हॉस्पिटल प्रेयर लाइन के ओपर अपनी प्रेयरोकेस को सेंड करा तो 31 जुलाई 2023 की मिटिंग के तरान प्रेयर मांटन पे जूम एप के जरिये इनके उपर लेहंड प्रेयर हुई थी उस प्रेयर को आपको ओके आपकी आवाज क्लियर नहीं है जब आपके उपर लेहंड प्रेयर हुई जूम एप के मातिम से उसमें क्या बॉड़ी में महसूस कर पा रहते है आप मुझे गर्माट मैसूस हुई थी और फिर मैं अपने आपने हाथ को उठा के देखा तो मेरा हाथ उठने लगा और उसके बाद कोई दुष्टा आत्मा के अटैक निया कोई बीमारी नहीं है और मैं बिल्कुल चंगी हो चुकी हूँ और मैं अपने सारे काम करती हूँ और मैं साथ मैंने से बिल्कुल ठीक हूँ इस तरह नेक्स गवही हम वैसर बहुट चर्च प्रांस सुनते हैं इस बादे का नाम संतनू मंडल इनकी की सोला साल की उमर में इस भाई ने नशा करना शुरू करता यह बाई शराब बीडी सिग्रेट का नशा करते थे और यह नशा जैसे जैसे इनकी उम्र बढ़ रही थी यह नशा इनकी लाइफ में बढ़ता जा रहा था और आज यह वेस्ट बंगोल चर्च से हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं सबसे पहले हमें इनकी गवाही को सुनते कि क्या बता रही हैं अपनी गवाही में सब्सक्राइब को जैसे कि यह भाई का नाम है शांतनु मोंडोल है और यह वेस्ट बंगल पाट्वली ब्रांस से अपना गवाई को दे रहे हैं जब यह भाई का उम्र 16 साल के थे तब यह भाई ने गलत शंगति के दुआरा नशा में रूप गया था और नशा एक एक दिन मे बीडी सिगरेट और दारू का नशा करता था और यह भाई ने बहुत उदास हो गये थे क्योंकि नशा धिरे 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 बाढ़ता चला गया और इसके बजाए से यह अपना फैमिली के साथ बहुत लड़ाई जगड़ा करते थे और इसका मन में कोई शांति नहीं था तो यह नशा करने के दोवारा यह बहुत सरे वेवारी में पढ़ गया था और यह दॉक्टर के पास गया लेकिन बोला जब तक यह धारू नहीं चोड़ेगा यह नशा नहीं चोड़ेगा तो इसका जान बहुत खत्रा में है तो यह भाई ने बहुत डिप्रेशन में चले गा से आजा थे आभी तक कोई नशा नहीं कर रहा है यह फूरी तरह से पूरा हेल्ड है तारीफ करें सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब प्रमेश्य करें पर मिशका फिर 17 दिसंबर 2023 को प्रमिश्य के दास ने प्रात्ना किया और जैसे ही इस बाई ने वेस्ट पेंगोल चर्च ब्रांच में उस प्रात्ना को रसीव किया उसी समय वो नशे का दुष्ट आत्मा वो बिमारिया इस बाई को छोड़ के गई और उस दिन से ये बाई पूरी तरह से डिलिवर है एक भी बार इनोंने नशा ने किया वो बिमारिया ने छोड़ के गी प्रमिश्य ने अजाद किया सब दिन इस गवाही के लिए थैंक्स करे पर प्रमिशा कि जैसे प्रमिशन यहां प्लोग वहेल कर रहे से वेसे कि खर लोगों को प्रमिशार करें तद्н इस गवाही के लिए ठीक्स करें पर आ पर सब्राइस में क्या नाम है आपका और आप कहां के रहने वाले हैं जिलंदर यह वाही आपके बेटे की है जिसकी उ और बहुत ही प्रेशान रहता था ये खेलते कूते इसको सांस चड़ता था और एडमेट भी करना पड़ता था इसको और खाने पीने में कुछ भी खाता पीता तो इसको खासी होने लगती थी बहुत प्रेशान रहता था ये मेरा बेटा और दो बार एडमिट किया इसको और डॉक्टरों ने ये पंप लगाए दो टेम इसको मैं पंप दे दी थी मतलब आपकी बेटे की कंडिशन इतनी जादा खराब हो चुकी थी और आपने बताया है कि मतलब कि इसे सांस लेने में इतनी जादा तकलीफ होती थी किसे उसी टाइम हॉस्पिटल लेके जाना पड़ता था फिर आपको इस खांबरा चर्च के बारे में अंकुर नरूला मनिस्ट्री के बारे में कैसे पता चला मैं चार साल से जुड़ी हो थी पहले से और आपने बताया 23 नमंबर 2023 को जब परमेश्वर के दास ने खास इस प्रात्न को किया क्योंकि आज स्पेशल थर्ष्ट्रे है तो मुझे जरूरत नहीं है मैं आप ले हैंड करूँ क्योंकि यह पेर शॉल जब आप पे आने वाला है आप पिलकुल टलिवर होगे आनन्द के साथ वापिस जाएंगे आप आप बताएं कि जैसे ही परमेश्वर के दास ने इन वर्ड्स को रिलीस किया और आपके बेटे के उपर वो अनॉइंटिड शॉल टच किया गया तो इसकी कंडिशन में क्या सुधार आया इसको उस टेम ठंदक महसूस होई और उसी टेम इसने मुझे बताया और मैं गवाई देने के लिए आई और अब आपका बेटा उस अस्तमा के रोग से पूरी तरह से अजाद हो चुका है कितना समय हो चुका है आपके बेटा पूरी तरह से अजाद है चार महीने एक हफता चार महीने से आपका बेटा उस अस्तमा के रोग से पूरी तरह से अजाद है तारीफ करेंगे सब जन इस बड़ी टेस्टमनी के लिए जोर से तारीफ करेंगे जीवित परमेशर की बेटा आप ने बहन आपका नाम क्या है? जी मेरा नाम संगीता केशरवानी है कहां के रहने वाले आप? मैं एमपी जबलपूर से हूँ ये गवाही आपकी सिस्टर की इनकी है? जी मेरी बेटी है ये क्या नाम है इनका? रिशिका केशरवानी और इनकी बहुत भी बड़ी टैस्मोनी आप कहां के रहने वाले हैं? हम एमपी जबलपूर से हैं क्या गवाही आपकी बेटी की बताएं इसके बारे में? बेटी को अचानक फीवर हुआ था तेरा तारीक को और बस फीवर बढ़ता जा रहा था दवाई ली उसने कोई आराम नहीं हुआ फिर दूसरे दिन वो हॉस्पिटल गई मेरी बेटी MBBS भोपाल में पढ़ती है तो दिखाने गई दॉक्टर को तो वहां की स्टुडेंट है तो उन्होंने एडमिट कर लिया इसको फिर वो उन्हों बोला टेस्ट करवा लेते हैं आपका फिवर उतर नहीं रहा दवाई खाने से भी फिवर नहीं उतर रहा है तो टेस्ट बगएरा करा लेते हैं और उस समय हॉस्टल के पानी से बच्चों को इंफेक्शन भी हो रहा था तो इनको liver infection हुआ, test हुआ, liver infection आ गया, तो उसमें बेटी को fever बहुत तेज हो रहा था, दवाई खाने के बाद भी fever को कुछ, मतलब fever उतारी नहीं रहा था, तो उसके बाद फिर डॉक्टर ने बोला कि liver infection आया है और fever बहुत बढ़ता जा रहा है, फिर मैं पहुंची मेरे 16 ता और उसके बाद आपकी बेटी को फिट्स दौरे पटने शिरुए थे, दूसरे दिन उसको दौरा आया, 108 fever हो गया था, उसका असर ब्रेन पर हुआ, तो मेरी बेटी unconscious हो गई और एकदम से, मतलब कुछ भी हो उस नहीं था, उसने बैट पर ही, टॉलेट, पोट्टी सब, मतल इसकार बर्फ की सिकाई करते रहे हैं, और जब आइसीजु में आपकी बिटी को रखा गया, ऑक्सिजन मेशीन पर रखा गया है, इनके जब ब्रेन की MRI होई तो डॉक्टर ने क्या बताया उसमें, पहले MRI होई तो थोड़ा सा आया था प्रॉबलम, फिर मतलब उन्हें चुका था और बेटी का जो मिट ब्रेन वो थोड़ा सा सिफ्ट हो गया था साइड में, तो बहुत ज़्यादा हम लोग घबडा गए और फिर डॉक्टर ने बोला कि आप यहां से ले जाए इसको दिली एम्स के लिए रिफर किया, तो हम लिए दिली एम्स में नहीं गए, वहां के प्राइबेट सबसे बड़ी हॉस्पटिल दिली में सर गंगाराम हॉस्पटिल गए, तो वहां पर उसके स्विर से सिटी स्केन वहां पर हुआ, तो वहां के डॉक्टर ने तुरंत बोला कि आप इसका ओपरेशन कराई है, क्योंकि कंडिशन बहुत सीरियास है, यह एकदम से ब्रेइन या तो पूरा चला जाएगा, या फिर बेटी की हालत एकदम मतलब डैट भी हो सकती, कुछ भी हो सकता है, तो हम लोग ने मतलब ब्रेइन के ओपरेशन के लिए तो तुरंत बना कर दिया, मतलब हम नहीं चाहते थे कि मेरी बेटी का ब्रेइन का की भी नहीं है प्रभू पर मेरे माय की में सब लोग प्रेयर कर रहे थे फास्टिंग प्रेयर में थी मेरी बहुत कोसिस की कि आहां पर ले हैंड तुरंट होने के लिए और जब उसके बाद आपको यहां का पहले से आप जानते थे तें चाहर सालों से हम लोग अंगो नरूला प्रेयर करी उस प्रेयर को हम देखते हैं है हर तरह की पिमारी यह पिमारी की तुष्ट आत्मा हो लिगास फार से आउट हो जाए आउट हो जाए अभी अब आउट हो जाए कंदी आत्मा यह पिमारी की तुष्ट आत्मा यह लिवर इंफेक्शन्स यह एक्सेंट्स पिरट प्राइन को चुए लंग्स प्राब्लम हाट प्राब्लम्स ओ हैं आउ ठोड़े दुष्टाग्मा प्रेमारी की और आप देखन जब प्रेयर हो रहे थी आप आइस यू में थे उस समय और प्रेयर हुई क्या हुआ उसी टाइम बॉडी में क्या महसूस कर बारे थे मुझे बॉडी में एकदम से बहुत गर्म-गर्म सा लगने लगा मैं तब आई सीव में थी मुझे ज्यादा कुछ याद नहीं पर इतना याद है कि बहुत गरम लगने लगा और उस टाइम मतलब इकदम सब कि मम्मी ऐसा बता दिये कि तब बहुत गरम हो गया था इतना मुझे याद है और फिर कुछ टाइम बाद सब ठीक हो गया आप अपने बेटी के साथ थे उसमें अपने अपने दिखा ओको समें इसकी ऑनलाइन मैं वहीं पे साथ में थी बलकि आई सुए में हम लोगों को जाने प्रेयर हो जाएगी प्रभू तुमारी बीटी को बिना ओपरेशन के ठीक करेंगा इससे कोई हम लोगों को दिकत नहीं है और जब प्रेयर हुई तो मेरी बेटी को एकदम चैस्ट में जलन हुई दस मिनिट तक उसको जलन हो रही थी बलकि मैं और घबड़ा गई क्या लिए उसने बोला मद्मी मोशन आया है तो पॉटी करना है तो उधर ने को करवाया फिर उसके बास अफिक हो गया मतलब जलन ठीक हो गई ठीक हो गई बेटी मतलब और उसके बाद हॉस्टील से डिसचार्ज मुल्या वश्चार्ज निबाद दीरे दीरे पूरा रिकवर प्रॉब्लम नहीं उसके बाद कोई प्रॉब्लम नहीं रहा है आप चले बहन चले के देखे सोड़ा सा यह पूरी तरह से जो टेथ बैटके उपर दी पर में आपने चुआ यह जो ही रूए पूरी तरह पर में चुछा थेंक्स करें अपने हाथ को ठाए एकलीशिया खड़े परमेश की तारीश की तारीश दरे अपने साम पे खड़े हो जाए और उस सीवीद परमेश जे न्याम को महिं बादे तारीश करें इस बड़ी गवाही के लिए परमेश का थेंक्स करें आज भी जो लोग डेथ बैट के ऊपर हैं अगर आप बीमार रहें आप वील्चेर के ऊपर हैं आप शिकंजों के सारे चलते हैं तो डोंट वरी आज आप तयार हो जाए आज आपकी बीमारी का आखरी दिन है और आज आप अपने मिरेकल को लेकर के वापीस जाओके श्यमस आप बेहन आपका नाम क्या है मंजू कहां के रहने वाले आप बार्गो केंप से यह आपकी बेटी की कवाही है हाजी ग्याराब फरब्री दोजर चौबीस को इनकी बेटी को अपने फादर को डेट साल की जो बहांजी तो उसको लेकर यह एक्टिवाग उपर जा रहे थे ह हुआ क्या था उस समय वह एक्सेंट जो हुआ था इनके साथ हुआ और क्या प्राब्लम होई थे आपकी बेटी को इस कुट्री पर जा रहे थी सारे आतिकर के तो पीछे से ट्राली मार दिया तद दो इधर गिर गे दो इधर तो इसकी पैर पर वो चक्के चार गिया था ता एक डेट हो गई डेट साल के मेरी दोतरी थी और उसके बाद जब एम्बॉलेंस बुलाई गई तो आपकी बेटी को हॉस्पिटल में लेके गए हॉस्पिटल में जब पहुंचे ही है तो डॉक्टर ने जब एडमिट किया तो क्या बताया देखके और डॉक्टर बोला कि एक सारे हुआ ओक रवाद चूला के हड़ी टूट गई है लेफ्ट साइड चूले की हड़ी क्रैक हो चुकी है और लगातार डॉक्टर ने मेडिसिन दी हॉस्पिटल में इनकी बेटी को एडमिट रखा गया और उसके बाद जब यह घर आई तो खरे नहीं पासा भी नहीं लेपाते थी सारे एदम सीधा रखती थी और इसकी पढ़ाई के उपर क्या असर पढ़ा इसका पढ़ाई एक महीन पुरा बंध था पर लेके जाते थे तदी वाकर लेके पेपर खाली आए हैं और आपकी बेटी यह ऐसा बोलती थी कि पता नहीं ममा मैं बचूंगी के नहीं बचूंगी यह भी दर जाते थे कि एक तो पहले ऐसे हो गया यह यह भी करें कि मम्मी अब नहीं बचूंगी और उसके बाद 3 मार्च 2024 को वीलचेर के उपर ये बहन अपनी बेटी को लेके चर्च में आये मैं देख रहां बिमारों को आजाद होते हुए मैं देख रहां रोगियों को आजाद होते हुए रोकों से फ्री होते हुए और उस समय जब आप अपनी बेटी को चर्च में लेके आये तो आप अपनी बेटी को पिठाया तो वीलचेर के सहारे से चर्च में लेके आये थे पूरी तरह से ये वीलचेर के ओपर थी खड़े भी होना बहुत जादा मुश्किल था और बहुत जादा प्रॉब्लम में थे और जब उस दिन चर्च में लाया गया तो जब जो आपने प्रेयर अभी अभी सुनी परमिश्व के दासने हीलिंग के लिए अमरजंसी जो पेशेंट से उनके लिए प्रेयर करी तो पूरे विश्वास के साथ प्रेयर को रेसीब किया इनकी बेटी को पूरी बॉड़ी में गरमाहट मैसूस हुई और उससी टाइम इनकी बेटी ने खड़ियो के अपने आपको चेक करके देखा आज ए आज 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 आपका दिन है आज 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 आपका दिन है है आपकी गवाही का दिन है तो तयार हो जें उस बड़े पिरिकल को रेसीब करने के लिए उच्छी आवाज से बोले थैंक्यू चीजस तो क्या हुआ था आपके साथ कैसा हाथसा हुआ उसमें बस चला रहा था लेकिन शड़ी तीन बजे रात को नाइट में पता नी एक्सिडेंट हुआ ट्रक से और ट्रक से बस टक रही तो कंडिक्टर वहीं खतम हो गया और मझे परफिस ने बचा लेकिन में वहां पर बेहोस हो गया था में भी और वहां पर मेरे बता रहे थे जब होस में आया साथ आठ गंटे के बाद में तो बता रहे थे कि मेरे सीर में लगी और हाथ में थोड़ी सी लगी दी और पेर की डे क्रेक हो गई थी फिर वहां से होस्पिटल में रा में दो महिने और डॉक्टर नहीं जब आपके सिर्की जब स्कैन की हाथों बैरों के एक्सरे किये उन्हें बोला कि सिर्की हड़ी जो है वो आगे से तूट चुकी है लेफ्ट टांग की हड़ी दो जगा से लेफ्ट हाथ हाथ की हड़ी भी तूट गई है और आपका मझा डॉक्टर ने बोला था कि आपको लॉंग टाइम के लिए हॉस्पिल में एड्मिट रहना पड़ेगा तो क्या होगा फिर उसके बाद जब ट्रीटमेंट चला आपका प्रेर कर वी थी और उसके बाद यह हाथ ठीक हो गया और सीर में लगी थी यह भी सई ठीक हो गया जात में सब सबसेया और पाउं में इंफेक्शन हो गया था और जब आपका अपर टांग पर जो लोहे का स्पेशल तरह का एक शिकंजा होता है वो आपकी टांग के उपर लगा दिया गया था और उसके बाद आप टॉयलेट बा के बिल्कुल भी खड़े नहीं हुआ जाता था और जब दवाइनों से फारक नहीं पड़ रहा था तो मन में क्या चलता था कि क्या होगा मन में कुछ नहीं चलता है मैं प्रेयर कराओंग और ठीक हो जाओंगा फिर में हैं आपने आया 22 سितंबर 22 सितंबर को में मर्जैंसी स वहां से मुझे मिली पर्वेसर मुझे चुआ एकदम मुझे गर्माट मेसूस हुई तो उसी दिन आपने बिना किसी चीज का शिकन्जे का सहरा लेके इसके बिना आपने चल के चेक करके देखा तो आप चल पारे थे हमें चल पारा था और दर्द भी खतम हो गया तो यहां के इसके का वई भी दीधी मिनए तो अभी कितने दिन हो चुकूँए कितने महीने उचुकह बिल्कूल ठीके आप बिल्कूल ठीक है चार पांज मेने हो गए उसके बाद कभी कभी MP3 को कोईकट नहीं कोई दिक्कत ने और कोई ऑप्रेशन की बढ़ की जुद्ए ने कि ती उस पेर को भी देखते हैं मैं देख रहा हूं आपको healing हुई है बहुत से लोगों वीलचेर से मैंने फ्री होते देखा है शिकंजों से फ्री होते हुए देखा है कि तारीफ करें परमेश्र की और उसके बाद साथ महीने से यह जो हैं पूरी तरह से हील है बिना शिकंजी के सारे चल पा रहे हैं कोई operation की दो ने पड़ी तालियों के साथ उस जीवित परमेश्र के दाम को महीं बाद भी देखे लिए जोड़ से सब परमेश्र करें तारीफ क हुए हैं सबसे पहले में की गवाही को संते कि क्या बता रहे हैं अपने गवाही में जब भी डॉक्टर के परस गई तो डॉक्टर नी बहुत बताया कि इनके प्राइवट पार्ट में जत्म बन चुका है जब भी वाश्रूम जाती थी तो उनको बहुत ज्यादा जलन और आसन्य दर देदा था डॉक्टर ने उनको मेडिशन खाने को दिया और डॉक्टर का क प्रमिशो की दासी ने इनके ओपर लेख हैंड प्रातना की प्रातना को देखते हैं जैसे प्रमिशो की दासी का हाथ इस बहन के उपर आया प्रमिशो की सामत ने उसी समय इस बहन को छुआ टैच किया उसी समय ने गर्माहट में सुसुई वो रोग इन्हें उसी समय इस से टाइम छोड़ के गया और उस दिन से यह पूरी तरह से खील है सब इस गवाही के लिए थैंक्स करें प्रमिशो का आप अपका नाम क्या है सिमर जीद कहां के रहने वाले आप यूपी मेरड से यह वही आपकी बेटी की एक कितनी उमर आपकी बेटी के अभी बारा सार एक साल पहले किसी ने इनकी बेटी के उपर जादू टोना कर दिया था इसके बाल काट ले गया थे कुछ ऐसा इनके पानी फेपर में पड़ गया था और इसकी इनकी जो बएedar बीमार है हो कि बहुत से पर छयात Colombia पर अपनी जरुप है अपने पहने में बहुत आपने पाव को फार देती हैं दी और के मदर के पर आपनी आपनी घंटे ये सह लेकर इने जहां ने बगे तनी ज्हां होने ये ज बहुत ज़्यादा डर जाती थी और एक दिन में कम से कम 6-7 बार इतकी बेटी को खेल आती थी आदा-दा गंडा एक गंडा के लिए और उसको बहुत ज़्यादा जो प्रॉब्लम हो रही थी उसके बाद पूरी तरह से यह बैट पे जा चुकी थी और इनकी बेटी जो थी कई इनका स्कूल भी छूट किया था और पढ़ाई में बिल्कुल ध्यान नहीं था डॉक्टर ने बताया कि लिवर में इंफेक्शन है डॉक्टर ने बताया अलग-अलग दवाईयां खाने को बोली पांच डॉक्टर कम से कम चेंज करके देखे जब कोई फरक नहीं पड़ा फ बामा बड़ा एयसुनास नीते दुख कोई सेर नहीं देदा बामिच नीक हो जाते छेडे विश्मास कर देदे बामिच नीक हो जाते जब आपकी बेटी के ओपर लेहंड प्रेर हो इसके बाद आपकी बिटी बिल्कुल ठीक है इसको कोई दोरे नहीं पढ़ते नहीं कोई ऐसे अटेक नहीं है कि इतने महीने से जब इस तिन होग है तारीश करें परमिष्र के इस बड़े छुटकारे के लिए एस दिलिवरें साथ较तला UK सभ्लीये नाम है आपका परमिला और आप कहां के रहने वाले हैं ठीज एपके रहने वाले आपसे उपिकि रहने वाले अपने अपने गवाही में कि पिछले 20 साल से आपको लीवर का Letta पेट पर्फेट का रुग था जी मुझे यह 20 साल से पहले से काफी टेम पहले की मुझे प्रोब्लम थी मैंने बहुत जंगा दिखा डोक्टरों के गई जिसे देशी दवाय खाई बहुत जारे इतने डोक्टर जिसे मेरे गाउं मुझे फननागर हो गया सारनपूर हो गया बहुत बड़े-बड़े होस्पि इस रोक के करण आपने कितने डॉक्टर्स चेंज कर दिये थे बस जी पूछो ना है तो मैंने बहुत कर देए 20 से 25 तक पतने कितने कर दिया और आपने लगातार 20 साल तक लगातार आपने दवायां खाई जी पर आपको कोई भी फर्क नहीं पढ़ रहा था जिसकी वजह से आपकी लाइब बहुत जादा परेशान हो चुकी थी फिर आपको इस चर्च के बारे में खांबरा चर्च के बारे में अंकुर नरूला मनिस्ट्री के बारे में कैसे पता चला जिमेल ओनलाइन देखे तो यूटूब पर तब से मुझे भेथ हुआ और बहुत बड़ी गव लोगियों को पुलपट पे आगे बुला के प्रातना की थी उस प्रातना को रिसीव करने के बाद यह सिस्टर पूरी तरह से हील हो चुकी है आज कोई पेट का रोग नहीं है कोई लीवर का रोग नहीं है यह पूरी तरह से हील है इस बड़ी टेस्टमनी के लिए परमेशर में हैं आप ब्रांचीज में मौझूद हैं अगर आप रोगी हैं आज आपकी हीलिंग का दिन है आज आप परमेशर से जंग्याई को लेकर जाएंगे जोर से तारीफ करेंगे जीवीत परमेशर की इस बड़ी टेस्टमनी के लिए आप दय बहन आपका नाम क्या है बेबी पाटिल और आप महाराश्ट्रा के रहने वाले हैं पैंतीस साल से आपको आँखो का रोग था जी क्या क्या प्राब्लम थी आपको में मेरे को बारिक अक्षरी दिखते नहीं थे चास्मा चास्मा लगा और कलर की पहचान नहीं कर पात करने लगा तो जब कलर की पहचान ना होने के वज़ा से इनको हर एक चीज जो थी वो ब्लेक और वाइट ही नजर आती थी और बहुत जादा ये डॉक्टर के पास जब जाना शुरू किया तो इन्होंने डॉक्टर ने जब इनको चश्मा लगा दिया दवाईया दी लेकिन उसके पावजुद भी कोई जो नजर में कोई भी फरक नजर नहीं आता था और बहुत ज़ादा इन्होंने इलाज करवाया डॉक्टर के पास जाके देखा फरक जब नहीं पड़ा फिर अंको लुला मनिस्टिस की मिटिंग को जब इनको बताया गया उसे देखकर इनका वि मिश्वास के साथ रिसीब किया आखों पे हाथ रखे गर्माहट को महसूस किया और उसके बाद जब इन्होंने अपने आपको चेक करके देखा तो ये उसके बाद एक साल तीन महिने के करीब हो चुका है ये बैन उस आखों के रोग से उस कलर ब्लाइंडनेस के रोग से आए हम अगली गवाही को सुनेंगे ये गवाही बिहार चर से है और इस बैन का नाम बबीता है और इस बैन की गवाही के तीन साल पहले इस बैन को किड्नी का रोग हो गया था जिसकार इनकी पूरी बाड़ी में स्वैलिंग हो चुकी थी और आसन ये दर्द रहता था और कि युरेर करने में भी इनने मुश्किल आती थी और इनने युरेर रुख रुख करा था और इस वज़ा से बहुत ज़ा परिशान थे ये डॉक्टर के पास गए रुझा बाटर से ने olur चेक करवाया तो डॉक्टर lowers चे जोंके युरेर में प्रोटीन वह वो बढ़ा हु और फिर चार मईए 2023 को धरस्डे मिटिंग में अपॉसल जी के द्वारा इनके उपर सामर्थी लेहन प्रात्ना हुई थी और उस लेहन प्रात्ना को उन्हेंने पूरे फेद के साथ अपने लिए रसीव किया तो परमिशे की सामर्थ निने चुआ इन्हें हलका मैसूस हुआ और उस दिन के पास से इन्हें कोई किड्नी का रोख नी है पूरी तरह से परमिशे ने अज़ाद किया है अपने हाथों को उटाएं जोर से परमिशे की तारीफ करें इस गवाही के लिए इस गवाही वेस्टर में गौल चर्चपरांस एक हमारे पास आई है इस इसने का नाम सोमवरी है और यह हमारे साथ लाइव जुड़े हुए है सबसे पहले हम इनकी गवाही को सुनते है इनकी गवाही की चार साल पहले इस बहन को टीबी का रोग हुए था सांस लेने में इन्हें बहुत ज़्यादा मुश्किल होती थी यहां तक भी यह चल फिर भी नहीं सकते थे इन्हें बूख बिल्कुल भी नहीं लगती थी और ना खाने के कारण इनकी बोटी डे बाई डे वीक होती जा रही थी और आज यह सिस्ट्रक हमारे साथ लाइव जुड़े हुए है सबसे पहले में इनकी गवाही को सुनते की क्या बता रही हैं अपनी गवाही में बाई चेंज किया और दो बार होस्पिटल लाइश्ट भी हुआ इनका सरीर में ब्लाट भी कमते रहा चार प्राम ब्लाट हो चुका था और इनका वोट भी कमते रहा 34 केजिस हो चुका था और एवहन टोटल इक बेट पे जा चुका था डोक्टर ने इनको बोलते थे आपको सेपरेट रहना पड़ेगा और इनका वो सुनके बहुत दूख भी महिसूस किया जो भी सुनते थे मैं बच्चों के छोड के कैसे एक्टेला रहूंगी वो सुनके यह हर दीन रोते थे इनका यह बहन कुछ भी खाना नहीं खा पाते थे इनका ओजन इतना काम गया था ठीक से नहीं खारा हो पाते थे और इनका हस्बेन ने पहले से अंको नूर्ला मिल्स्ट्री को फॉलो करते थे और वो देखके यह बहन लगातार ओर्लाइन मीटिंग जूदे गया अपस्ट्रोल जी ने प्रेयार किया यह बहन उप्रेयार पूरी फेट के साथ रिसीब किया जैसे रिसीब किया इनका सरी मेरी कोफारी स्टार्ट हो गया और यह बहन सारे तीन साल से यह बहन पूरी फ्री है आजाद थे इस वड़ी गवाई के लिए पंशो का धन्यवाद तारीफ करें सब्चन इस गवाई के लिए सब्चन थैंक्स करें परमिशे का फिर साथ अगस्त दो हजार बीस को यह बहन ऑनलाइन जुड़े हुए थे और जैसे ही परमिशे के दास के द्वरा की हुई प्रात्ना को इस बहन ने अपने लिए पूरे फेट के साथ रसीव कि इनने उसी समय लगा कि मेरी बॉटी में से कुछ निकल के गया उसी समय हलकापन महसूस हुआ और उस दिन के बाद इनकी लाइफ में इनकी बॉटी में हीलिंग होनी स्टार्ड हुई और यह अब बहन पूरी तरह से की लें सब्चन इस बड़ी गवाही के लिए थैंक्स करे अब इनका वेट भी बड़ा प्रमेशें ने ब्लेस के सबसे इस बड़ी गवाही के लिए थैंक्स करें पर मिश्यका इस भाई का नाम पंजाब सिंग है और यह जमुनागर के रहने वाले हैं तेई साल पहले इनके उपर किसी ने जादू टोना किया था उसके बाद में ही दुष्टात्मा के अटेक इनके पर होने शुरू है थे आप बताएं आपकी लाइफ कैसी थी क्या क्या चीज़े होती था और पूरी तरहा से डिपरेशन में जा चुके थे मैं पूरी तरहगा रिटिस्भापीं तप्रेशन में था और घर में तकरार होना जगडा होना इह एहम बात होसट थी और जब डिप्रेशन के टैक ह大ग हो ते था तो आपको कोई फोड़ फोड़ देते थे और आपके अपनी बॉड़ी को पर कोई कंट्रोल नहीं रहता था था और मन में हमेशा सुसाइडल थौट्स मरने के ख्याला चलते रहते थे बुरा हाल रहता था बन्रें कि स्वोस्तों था घर में कलेश रहता था जगडा रहता था और जब इनको पूरे विश्वास के साथ इन्होंने उस प्रात्मा को रिसीव किया परमिश्र के आत्मन इनकी जिंदगी में काम किया उसके बाद से यह भाई डिप्रेशन से पूरी तरह से अजाद है आज आठ महीने बारा दिन के इस करीब हो चुका है यह भाई पूरी तरह से चलिवर हो की तारी है इस नाम को मेंगबादे आई यह नेक्स टेस्टमनी को सुनते हैं यह राची ब्राच की टेस्टमनी एगए सिस्टर का नाम इलिजाबेट तिर्के है इनकी गवाही है कि 2020 में इनकी शादी हुई और उसके बाद यह बेबी को गंसीव नहीं कर पारे थे पर 2021 में जब ये pregnant हुए तो third month इनकी bleeding होई जिसकी वज़ा से इनका miscarriage हो गया, उसके बाद ये कभी भी baby को conceive नहीं कर पा रहे थे, जब ये doctor के पास गये, तो doctor ने बताया कि आपका uterus बहुत जादा weak है, जिसकी वज़ा से आप baby को conceive नहीं कर पा रहे हैं, ना ही आपके act बनते हैं, जि जिसकी वज़ा से ये दिक्कत लगातार आपकी body में है, और इन्होंने लगातार medicine खाई, लगातार treatment करवाया, पर इन्हें कोई भी फर्क नहीं पढ़ रहा था, और इस baby ना होने के कारण, इनकी married life पूरी तरह से disturbed हो चुकी थी, लोग इने ताने देते थे, कि तेरे कभी भ बच्चा नहीं हो सकता, और इनके husband की जो बात थी, वो divorce तक पहुंच जाते थी, जिसकी वज़ा से ये बहन बहुत जादा depression में रहते थे, फिर किसी ने इनको इस GV Church के बारे में बताया, अंकुर नरूला मनिस्टी के बारे में बताया, और लगातार इन्होंने रांची ब् मिटिंग्स को अटेंड करना शुरू किया, और 24 अपरेल 2022 को जब परमेश्वर के दास ने प्रातना की, बेबी के लिए कि नेक्स मन्त आप प्रेगननसी के साथ वापिस आएंगे, परमेश्वर आपको बेबी के साथ ब्लेस करेगा, तो इन्होंने उस प्रातना को अपने के लिए रिसीव किया, और जब इन्होंने नेक्स मन्त चेक किया, तो इनका टेस्ट पॉजिटिव आया, और परमेश्वर ने इन्हें हेल्दी बेबी बॉई के साथ ब्लेस किया है, इस बड़ी टेस्टमनी के लिए परमेश्वर का थेंक्स कते हैं, तारीफ करेंगे परमे का नशा करते थे, भाई अपने नहीं नशे से बिलकुल शूट नहीं पर रहे थे, तो आज ये पाई हमारे साथ लाइव जड़ होएं, आई हम पहले सुनते हैं कि ब्रदे क्या क्या रहे अपने गवाही में? सभी को जैंसी की, हम फाजिल का प्रांच से इस भाई की कवाही देने जा रहे हैं, इस भाई का नाम दलीव सिंग है, ताली साल से गलित संग्ती में होने के कारणी ये भाई ने नशा शुरू किया, ये भाई शराब कुटका और सिक्रेट का नशा करते थे, जब ये नशा क करते थे, अपने बच्चों को, अपनी पतली को मारते थे, ये भाई नशा को ओवर डोस लेने के कारण, ये भाई साथ दिन होस्पिटल में एडमिट रहे और डॉक्टर ने बोला, जे आप दुबारा नशा करोगे, आप आपकी टैथ भी हो सकती है, फिर ये भाई कई अन् आपने लिए रसीव करते रहे, फर इकत्ति समबर दोसर्टेश को सवह माइट में परमेश्वर के दास ने खास नशा के लिए प्राथना को इस भाई मैसूस किया, मिश्वस करने के बाद इस भाई को थंड़क मैसूस उई उसके बाद इनों ने अपने आपको चेक किया, इ इस गवाही के लिए परमेश्वर और परमेश्वर के दास का हम धन्य वाद करते हैं जाएंट फिर 21 दिसम्बर देखोई जो परमेशे के दास ने उस्सामर्त परात्मा को गया और उस्ट आत्मा को डांटा नशे को डांटा उसी समय परमिश्य की जीविस सामत और इस भाइ को छुआ इनने एकों से खंडग मैसूल से अ ही वो नशे का तुस्ताथ्मा उसी समय बाइक इस भाइक को छोड़ के किया उससे इनके बाहत इस भाइक ने कोई नशाय नहीं किया अबेबाई दो महीने से पूरी तरा सुसुन नशे से अजाद है सब्जन अपने हाथ लोगों ठाए इस बड़ी गवाही के लिए परमिशर का ठेक्स चरे सब्जन तारीफ करेंगे परमिशर की जोर से तारीफ करेंगे इन टेस्टमनी इसके लिए परमिशर किस तरह से लोगों को ब्लेस कर रहा है इस चर्च के द्वारा परमिशर के दास उसकी दासी के द्वारा परमिशर किस तरह लोगों को चूर है जोर से तारीफ करेंगे जीवित परमिशर की प्रदर क्या नाम है आपका मेरा नामर जिंदर रही और आप कहां के रहने वाले हैं लुदियाना का तो आपकी गवाही क्या है 2018 में जब आपने प्लस टू कंप्लीट की उसके बाद आप फॉरण जाना चाहते थे आप उनी गवाही को बताएं यस प्रदर जैसे मैंने 2018 में अ कर पाता था तो ऐसी 2021 में जैसे मैं इस मुनिस्ट्री के साथ जुड़ा तो ऐसी मैं जब चर्च में आता था तो इसे बीज बोने के लिए बताते थे तो ऐसे मैं भीज बोता रहता था तो ऐसे ही बीज बोते-बोते परमेश्यों के दौरा तो मेरे रास्ते ओपन होई और इसके बार ड्वाइन हैल्पर मेरे जीवन में आरेंज होई और प्रभू ने मुझे उन ड्वाइन हैलपर के दौरा परमेश्यों ने मुझे कैनाड़ा के वीज़े के साथ मुझे ब्लैस किया तारीफ करेंगे जोर से तारीफ करेंगे इस गवाही के लिए तो आप अपनी विक्टोरिया है आपने अपनी गवाही में बताया कि चार साल से आप भी फॉरन जाने का ट्राइ करते थे पर हमेशा आपको रिफ्यूजल का सामना करना पड़ता था तो आप अपनी गवाही को बताए किस तरह परमेश्वर ने आपकी लाइफ में काम किया मैं चार साल से फॉरन जाना जाते थी लेकिन मेरी फाइल जो है वो सक्सेस्वल नहीं हो पारी थी एक बार रिफ्यूजल भी आई थी और जब भी ममा जी बताते थे कि सीड बोने के लिए तो मैं सीड भी बोती थी और फिर अक्टूबर के मन्त में लेहेंड प्रेयर हुई थी फास्टर सोनिया युसफन्र price ने मेरी उपर रिह biggest प्रेयर किया उसके टू मंत के बाद ही मेरा स्टडी वीजा जो है वो आ गया था कौन सी कंट्री का आपको स्टरी वीजा आ चुका है? ए, कैनेड़ा के लिए कैनेड़ा का आपका वीजा लग चुका है तारीफ करेंगे पर अचाभ की जोड से तारीफ करेंगे जीमीद परमेश्वर लोगों की live में काम कर रहा है जब वो परमेशोर के घर में बोते हैं, बीच को बोते हैं, special seed को लिखते आते हैं, तो परमेशोर उनके waste को open करता है, उनकी refusal को cancel करता है, तारीफ करेंगे जोर से परमेशोर की. ब्रदर क्या नाम है आपका? सोरभ. आपने बताया कि आप कई समय से अपना business करने की कोशिश कर रहे थे, पर आप कर ने पा रहे थे, तो किस तरह परमेशोर ने आपको bless किया? बीच बोने से परमेशोर. आप खुलके अपनी testimony को बताएं. जब मैंने बीच बोना शोरू किया तो उसके बाद परमेशोर ने मुझे अपनी शौप के साथ bless किया है. अब परमेशोर ने आपको खुद की मुबाइल शौप के साथ bless किया है. तारीफ करेंगे, जोर से तारीफ करेंगे परमेशोर की. प्रदर क्या नाम है आपका? मेर नाम हर्पिस हैंगा जी और आप कहां के रहने वाले हैं? क्या गवाही आपकी? तोटली आप गर्से से असाथ हैं आपने लोन फ्री कार को लिया है तोटली के साथ ट्रॉंटो प्रांच से ब्रदर जॉन मसीग की गवाही हमारे पास आई है कि इस ब्रदर की टेस्मन ये कि 2020 में इनकी हाट डिजायर थी कि अपनी हायर स्टडिस के लिए कैनेडा जाना चाहते थे और 2020 में जब इन्होंने फाइल लगाई इन्हें रिफ्यूज का सामना करना पड़ा और 2022 में दुबारा फाइल लगाई दुबारा इन्हें रिफ्यूजल का सामना करना पड़ा जिसकी वज़ा से ये बहुत जादा परेशान हो चुके थे फिर किसी ने इनको खामरा चर्च के बारे में बताया लगातार जब ये सीड की गवाहियों को जब वो बोते हैं परमेशुर के राज्य के लिए तो इन्होंने लगातार परमेशुर की दासी के वचन को फॉलो करना शुरू किया पीज के महतब को जाना और पीज को बोना शुरू किया उसके बाद परमेशुर ने ने कैनड़ा के वीजा के साथ ब्लेस किया है इस गवा से यह बहुत ज़ादा परिशान रहते थे क्योंकि इन्हें वो जॉब मिल नहीं पा रही थी पर जब भी हमारे spiritual mother beach बोने के महतब को बताते थे यह लगातार अपने सीड को बोते थे और परमेश्वर ने इन्हें इनकी heart desire को पूरा किया और इन्हें इनकी heart desire की job के साथ bless किया है इस बड़ी testimony के लिए परमेश्वर का थेंक्स करते हैं तारीफ करेंगे परमेश्वर की और इसी रिति के साथ अब और ब्रांस से सिस्टर बलजीत को और के गवाही है कि 2016 में इन्होंने एन्म नर्सिंग की study complete की और यह job करना चाते थे पर हर बार इन्हें rejection का सामना करना पड़ता था और यह बहुत जादा निराश थे इनकी mother-in-law ने इनको खामरा चर्च के बारे में इस जीवी चर्च के बारे में बताया लगातार यह चर्च में बने रहे पेत में बने रहे और जब भी इन्हें बीज बोने के महत्तव के बारे में बताया जाता था लगातार अपने सीड को बोते थे और परमेशों ने इनकी जॉब के रस्तों को खोला और इन्हें ब्लेस किया है इस गवाही के लिए परमेशों का थैंक्स करते हैं तारीफ करेंगे परमेशों के इस गवाही के लिए और अमरीस्तर ब्लांच से सिस्टर तरुना की गवाही है कि 2019 में इन्होंने बिजनस को चलाने के लिए बैंक से कर्जा लिया था लाखों में वो कर्जा था पर कोवीड आने की वज़ा से इनकी फिनेशल कंडिशन बहुत जादा खराब हो चुकी थी और बैंक का जो लोन था वो और जादा बढ़ता गया वो पांच लाख से बढ़कर आठ लाख हो चुका था जिसकी वज़ा से बैंक वालों ने इनके उपर अरेस्ट के वारंट तक निकाल दिये थे पुलीस केस इनके उपर हो चुका था और ये बहन बहुत जादा रोते थे इनके मन में हमेशा सु विर्चल मदर बीज बोने की टीचिंग को बताते थे उसके महतब को बताते थे ये लगातार अपने सीड को बोते रहे और परमेशों ने इनके करजे को खतम किया है उस सुसाइडल स्पिरेट को खतम किया है इस गवाही के लिए परमेशर का थैंक्स करते हैं तारीफ परमेशर की इस वड़ी टेस्पनी के लिए लगातार ताइब करते जाएंगे परमेशर की इस तरह नेक्स गवाही लुदयाना चर्च ब्रांज से सुनते हैं इससे का नाम मंजीत को रहा है इनकी गवाही है कि एक साल पहले बारी समान उठाने के कान इनकी रीड की हट्डी नसें जो रीड की हट्डी की नसें थे पूरी तरह से ब्लॉक हो चुकी थी बिलकूल भी चल फिर नहीं पाते थे उठ बैट नहीं पाते थे और आज यह सिस्ट्रक हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं सबसे पहले हम इनकी गवाही को सुनते कि क्या बतारेंगी अपनी गवाही में कि बहुत अक्लीव सी मैंनु ते जरू मैं डाक्टर दे गोल गी ते डाक्टर ने मिन्हों कि हांके तुसी उकार देविच कोई हैबी बाल की जावा पार आकाम किता है जेदे करके तो अनुहीं प्रबलम आ रही है में बीटिति इन्हाने में प्टे भी लगाइं थी उन्हाने क्याकर तुसीी कोई घाम कमनी कहरना है गार ते उस्तोबाद में औरल में भी हटिंगा टेश से जेशना होति दो अनुहाइच जिन तो अनुह बहां सो अंदावीं चिकर में शबाद गार कूर में देमाश में परमेश की तिस्तिया सब्सक्रणाइब बड़किकार्णाइब विक रम नहीं पिल्कुल सही है उस पिल्कुल तक जाया किई उस देन तो आज तक नहीं है तारीफ करें सब्सक्राइब इस गवाही के लिए सब्सक्राइब करें परमिशह का फिर 11 फेबरेरी 2024 को परमिश्च ने प्रातना किया और जैसे इस बहने उस सामर्थी प्रातना को अपने लिए रिसीव किया वो रोग उसी समय इने छोड़ के गया और उस दिन से ये बहन और अपने अपनी गवाही में बताया कि 2020 में आपकी मैरीज हुई और मैरीज के बाद आप बेबी को चाहते थे आपकी हाँ डिजायर थी तो आप बताएं कि जब आपके बेबी नहीं हो रहा था तो आपको किन-किन दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था आपने अपने कवाही में बताया कि शादी के बाद जब आपके आपने बेबी के लिए सोचा तो 2021 में जब आप फर्स टाइम प्रेगनेंट हुए तो थर्ड मन्त में अचानक से आपके ब्लीडिंग हुई और आपका मिस्केरिज हो गया था उसके बाद क्या हुआ आपके साथ? उसके बाद मैंने फिर रिसीव किया और फिर बाद में फिर मलब जनवरी 2023 में आपने सेकेंड टाइम बेबी को कंसीव तो किया पर थर्ड मन्त फिर से आपकी ब्लीडिंग हुई जिसकी वज़ा से दुबारा आपका मिस्केरिज हो गया था तो दॉक्तर क्या बोलते थे आपके सिचुएशन के बारे में ब्रदर आप बताएं अपनी को डॉक्टर क्या बोलते थे जब आपकी वाईब बेबी को कंसीव नहीऄ कर पा रही थे इूटरे से कमझ और और आपने अपनी कभाही में बताया कि डॉप्टर ने बताया था कि आपके जो स्फर्म का लेवल था वह भी बहुत जादा कम आया था जिसकी वजह से डॉप्ट ने बोला था कि अगर आप बेबी को कंसीव भी करोगे पर वो बेबी की ग्रोथ नहीं हो पाएगी तो फिर उसके बाद क्या हुआ उसके बाद मैं चर्च जानदा थी गरदास पो बराज थे वेचा जो पापा जी प्रेयर कर दे सी आपने लगातार चर्च में आना शुरू किया अंकुर नरूला मनिस्ट्री के साथ जुड़े तो आपने प्रातना को रिसीव किया और 9 अप्रेयल 2023 को जब परमेशुर के दास ने इस सामर्ती प्रातना को किया आज के दिन इस्ट के दिन लेजुरक्षन के दिन आत्मा पहनों को छूर है बेबीस के लिए बेबीस देख रहा हूं मैं के बेटियों को देख रहा हूं बेटियों को देख रहा हूं बेबीस को देख रहा हूं परमेशुर का आत्मा आपको देते हुए दो दो बेबीज, तीन तीन बेबीज भी देख रहाओं को देते हुए आपके गरब को खुलते हुए Blessings को आपकी लाइफ के पर रिलीस करत में देखता होते हुए In the name of Jesus, आमेनों चादर बरकत को पाजाओ आमेनों चादर बरकत को टेस्टमणी इसके साथ वापिस आने के लिए तैयार हो जा ब्रदर आप बताएं इनकी टेस्टमणी को कि जैसे ही इनोंने इस प्रात्ना को Receive कै Receive करने के कितने दिन बाद आपकी वाइफ प्रेगनेंट थी दस तिन बाद आपकी वाइप प्रेगनेंट थी और अब परमेशन ने आपको हेल्थी बेबी बॉय के साथ ब्लेस किया है मैरिज के कितने साल बाद परमेशन ने आपको बेबी दिया है तीन साल बाद परमेशन ने आपको बेबी के साथ ब्लेस किया है जोर से तारीफ करेंगे लगातार तारीफ करते जाएंगे इन टेस्टमनी के लिए ब्रदर क्या नाम है आपका नगेंदर और आप कहां के रहने वाले हैं मैं जारखंड के रहने वाले हैं आपने बताया कि पिछले एक साल से आप पर दुष्टा आत्मा के अटैक होते थे तो आप अपने गवाही को बताएं कि जब वो अटैक आपके उपर होते थे तो क्या-क्या दिक्कतों को आपको सामना करना पड़ता था आपने अपनी गवाही में बताया कि इस दुष्टा आत्मा के कारण आपको सपने में मुर्धा लोग पानी दिखाई देता था और इसके कारण आप गलत संक्ती में गए आपने वैपी चार करना शुरू किया और उसके बाद आपको किसी ने इस खामरा चर्च के बारे में बताया और फिर आपने लगातार चर्च में आना शुरू किया और 14 जनवरी 2024 को जब हमारे स्पिर्चल मदर ने इस लेहेंड प्रात्ना को इनके उपर किया प्रदर आप बताएं कि जैसे ही ये सामर्ती हाथ आपके सिर्के उपर आया आपकी लाइफ में क्या चेंजिस आए अब आपके कोई दुष्णात्म का अटैक नहीं है कोई नशा नहीं है लाइफ में कोई वैभी चार नहीं है आप पूरी तरह से अजाद हो चुके हैं करेंगे परमेशर की इस गवाही के लिए जोर से तारीफ करेंगे जीवित परमेशर की इन बड़ी टेस्टमनी के लिए प्रदर क्या नाम है आपका चन्नो नाम है और आप कहां के रहने वाले हैं आप गोरगपुर के रहने वाले हैं आपने अपनी गवाही में बताए पिछले 25 साल से आप नशे की दुष्टात्मा ने आपको खेरा हुआ था आप नशा करते थे तो आप बताएं कि आप कौन कि इतनी मात्रा में उस नशे को लेते थे और आप डेली मतलब दो बोतल आप शराब की पीजाते थे और दस पैकेट आप गुटके के पीते थे और आपने अपनी गवाही में बताया इस नशे के कारण ये दुष्टात्मा ने आपके उपर अटेक करने शुरू किये और कर shoots लेते ते या और आपकी लाइफ चाहिए गतां ट्राइब से तोटली पाफ में जा आचुकी थी आपने आपने है किस ने इस जीबिट चर्च के мb बारे में बताया में बताया में लिए तो उसने बताए थे कि वहाँ खामरा चर्च में आपको ले चलेंगे बहुत हमारी तभीयत सीडिया सो चुकी थी हम रोते थे हम कहते थे प्रभू हमें बचाए हम कहां जाए हम किस जगे हम को कोई दिखाई नहीं देता था और आपने लगातार इस चर्च में आना शुरू किया जासर और 31 अक कि यसे कि हम बाइबल में देखते हैं कि परमेश्वर ने अपनी सामर्थ के द्वारा बहतों को चंगा किया वैसे ही परमेश्वर की वही सामर्थ आज भी अपने लोगों में काम करती है और उसी रीती से परमेश्वर ने इस भाई को टीबी के रोग से चंगा किया तो आईए सुनते हैं इनकी अद्बुत गवाही को कि सारे आप जैंप सी दी मेरा रोहीत कमार है मेरी वाइफा ना सुपरिया नहीं जिलंदर दे रहें लाले हैं मैं अपने जीवन ती पोपर डिकवाई दें जा रहे हैं स्थम्बर दो यह अर्तेईदी का ला एक चानक मेंनों फीवर रहना शुरू हुआ हो ज़्यादा हो गया मेरे हैस्बंदी इननी हालत खराब होगी सी गी नई तए इननने जिदा रोटी भी नी खापांदे सी चक्कर आंदे सी उठ्थयानी जान्दा सी गाईना कोल ते जी फाड़के जिदा लेके जान्दे होंदे सी बाथम भी होंदा सी जिदा कुछ भी खाना पेना उठा के मेरे हैस्बंदी ते घाबड्सी जात खoster करते मेरह सी नहीं किन लागे टेस्ट टाक्त करवांदी ते चलंदी धे सी बसका देंगे लेके सी यहनोंधी टेलंड ते ईचार कित्व करके देंगे ऑन नों ते जल सम्साइया थे तख़।ब अखार दी चलंदे यहनोंधी ते उ की α gece θα निखा पाच चांपा नीनाHa Nuna नुख दाक्टर ने जिदा इना बल्गन के सरड़ा टास्ट कीताही तो अग देख्या लेधर था स्टैस्ट Mensch चांपा स्ट्घ कृएअ पांटेवी वक्करे रखनें ना दे जिदा पांटेवी अशी वक्करा रखनें ना दे डॉक्तर ने क्या के दवाथ खाने प् kijkenते पेनी में नूंप शेमीन बाल काट देते फेर मोड़के जिदा पाणी थल्ले बैगे फटाफाट टूटी चलाई ते पाणी थल्ले बैगे असी वी कवर आगे की जाल होगी एजदा चानक क्यों हो एजदा ते एक कोने दे विच जाके बैगे जिदा टीवी दे रोग दे करके इना दी हालत बोग आए ना थे जदा खांसी आनदी सी फेर भी देखना आए ना थे बुखार जोद चटा सी अबराट भुण दी बोग गुरी हालत हुंदी सी अच वी ओठ टके देखना आ ना फेर एक बख्रे कम्रे दी वेच जिदा एरेंड शी रख्या इना ना फेर असी भी मेरी इन्हदी मांम्मा ऊवी रोंदे होंदे हैं वी ठाठाने और में शाली को पर आणे खानी मैं सब्सक्राणी तरइब। कि दा हो गया ते फिर जिदा बस इंदे आसी कार दे रहे हैं जिदा बच्चे नों भी कह देना के नहीं पापा तो नहीं जाना ए बीमारी आहले डाक्टराने मना किता या इस बिमारी दागा के ज़िए तो मिनु लाग द्रहना पेंता ही जा मिनु रुका आद्याने लाग का आता एक कमरे दे वेचे तो मिनु लाग दा ही कि मैं बचना ही निगा फेर कि मैं अपने मंचेते लिमाब्या ही सुदा होना ही कि मेरा की वहूगा मैं सही होंगा कि नहीं होंगा मैं कदम भी तो नहीं साकता मेरे का दे मिनु लेया टे इंबात रो में जांके दे जदा मिना पड़के ले आगे जना कोठे दे फड़के जड़ा हम जा उते ड़ागे तुमिन फड़के ले आगे जना कोठे दे चाटके होना की ब्याजा मैं दवाई खा रहा हैं देक्टर दे कहांते में कुई फरक नहीं लाग दा जोदो मेरे हैस्पन इस टीवी दी बिमारी दे रोग देवरे शेंगे प्रोसा मेरे परमेशव दे ऊत्ते सिगा मैं खांबडा चरक्षा ना जूड़ी होई सिगी तै जब बत्त हु आसी आधि कि चर्च दे वेच्टर दी कुकला कि देखना की लोगफी चंग χंगे पाटीं नों वी चंगा करूंग मैं अपने फिर हस्बन्नू चर्च दे विच लेऊना शुरू किता। 15 कुतुबर 2 या 3 दे विच मैं थे चर्च दे विच अपने हस्बन्नू लेकी आई। ओ देन खास प्राथना वाले तेल देनाल प्राथना किती गई। जब तुम पे ओयल के साथ प्रेयर हो। जब तुम ओयल के साथ टच हो। तो याद रखो। तुम्हारा शरीर मसा किया जा रहा है। प्रेयर करने वाला भी याद रखे। प्रेयर करवाने वाला भी याद रखे। कि आज आपके शरीर को healing के लिए unwind किया जा रहा है, health के लिए unwind किया जा रहा है, आपका शरीर healthy रहे, हर भीमारी, हर आत्मा जो खुदा की और से नहीं जाए. उस दिन मेरे ते भी ओइलना प्रेयर होई, प्याशल प्रभू दे दास ने एक अलगई कि जेड़े जेड़े भी ओइलना टाच हो रहा हो रहा हो दा सरीर मसा हो रहा हो चंग्याई ली, जो तो मैं प्रभू दे शब्दान रसीव किता, ते मिन्नों प्रतरा आत्मा ने शोया, मिन्नों जदा गर्मी मसूस होई, ते मिन्नों अपना सरीर बहुं हलका मसूस होया, प्रेयर तो बहुत ज़द मैं करें गया, तो मेरे डेवाइडे र कवरी शुरूँ होगी, मिन्नों जाने कि मैं हर कोई चीज खानता ही तो मिन्नों पांच जानती है, उस समर्थी प्रेयर मैं बिल्कुल चंंगा मा मैं सि टी जिए रोग तो बिरी ये तरह आधा मैं उन्य कामते भी जाना मा मैं अपने नहांगें आपनेका अधय बिद आ अपने का दाकिया विद्ना अपने मिननों कुब बिल्कुल जनी की मा चंगा मा सब्सक्राइश चेड़ लोग की आज भी आर ह मैं बिल्कुल खोशां कि मैं अपने बच्चे आज अपने टबदे वेच सारे ना बैड़ता खाना भी ना मैं बिल्कुल चंगा हूं मैं प्रवुदा वोता नवाद कादा प्रवुदे दास्दा वोता नवाद कादा सारे ना जैमसी सब को जैमसी की जैसा कि हम परमेश्वर के वचन में पढ़ते हैं परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रीम किया कि उसने अपना एक लोता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई उस पे विश्वास करे वो नाश ना हो बलकि अनन्द चीवन पाए आज हम इस प्ले के द्वारा प्रभियेश्व मसी की उस जीवित कुर्बानी को देखेंगे कि किस तरह उसने इस संसार के पापों को अपने उपर ले लिया क्योंकि उसने हमारी पीड़ा को हम से ले लिया और हम यही सोचते रहें कि परमेश्वर उससे डंड दे रहा है हमने सोचा परमेश्वर उस पर उसके कर्मों के लिए मार लगा रहा है किन्तु वह तो उन बुरे कामों के लिए बेधा जा रहा था जो हमने किये थे वह हमारे अप्राधों के लिए गुचला जा रहा था जो कर्ज हमें चुकाना था यानि हमारा डंड था उसे वह चुका रहा था उसकी आतनाओं के बदले में हम चंगे किये गए थे कितु उसके इतना करने के बाद भी हम सब भेडों की तरह इधर उधर भटक गए हम में से हर एक अपनी अपनी राच चला गया यहवा द्वारा हमें हमारे अप्राधों से मुक्त कर दिये जाने के बाद और हमारे अप्राध को अपने सेवक से चोड़ देने पर भी हमने ऐसा किया उसे सताया गया और डंडित किया गया किन्तो उसने उसके विरोध में अपना मूँ नहीं खोला वह वद के लिए ले जाई जाती हुई वह उस मेमने के समान चुप रहा जिसका उन उतारा जा रहा हो अपना बचाव करने के लिए उसने कभी अपना मून नहीं खोला तो आए हम देखते हैं प्रभुयेश्य मसी की ओचीवित कुर्वानी पर आधारित duh haleluyah जोर से बोलेंगे haleluyah क्या आप तैयारे इस play को देखने के लिए जोर से फिर से बोलेंगे haleluyah हमारा यह विश्वास है कि जब आज आप इस play को देखेंगे आप देखेंगे कि कैसे permission हमारे लिए सूली के उपर वो कुर्बान हुआ उसने अपनी जान को दिया, वाइबल में लिखा कि उसके कोड़े पड़े, ताकि हम चंगे हो जाएं, उसके सर के उपर कांटों का ताज रखा गया, ताकि हमारे डिप्रेशन, हमारी कमज़ोर यां, हमारी सारे परिशानियां वो दूर हो सकें, हालेलुया, वाइबल में आज हमारा जो विश्वास है कि जब आप इस play को देखेंगे तो आप परमिशे की जीवी साम मर्थ को अपने जीवन में देखेंगे और परमिशे आपको छुएगा आपको चंगा करेगा, आज परमिशे की healing साम मर्थ आपको छुएगी और आपको सेम नहीं रहने देगी हालेलुया इस प्ले में आप देखेंगे कि ये शुमसी का उस टाइम पे फेस कैसा था उसने कैसे हमारे लिए मार खाई कैसे वो टाकूओं से पकड़वाया गया और कैसे उस सलीब के उपर कुर्बान हुआ हालेलुया तो आज आपने इस प्ले को पूरे मन के साथ अपने हिर्दों को अपने खोलना है पूरे मन के साथ इस प्ले को अपने रसीव करना है हमारा जो विश्वास के आप बड़ी कवाहियों के साथ वापिस आएंगे इस प्ले को सुनने के बाद हालेलुया अपने हाथ को उठाएं अ आग में तम कर रखा है क्या करें इस येशु का बिल्कुल सही कह रहे हैं आप महाजार जी इस येशु को काबू करने के लिए हमें कोई ना कोई शर्यांतर तो रचना ही पड़ेगा क्यों भाईयो आहां हमें कोई ऐसा व्यक्ति चाहिए जो उसके विशे में हमें अच्छे से जानकारी दे सके और वो व्यक्ति बड़ा ही चतुर और थोड़ा सा लाल्ची किसम का होना चाहिए ताकि हम उसे पकड़ सके वो देखो उसके चेलों में से एक इदर आ रहा है ये तो मुझे शकल से भी लाल्ची लग रहा है अरे कैसे आया तू और कौन है तू मैं जानता हूँ तुम येशु मसी को पकड़ना चाते हो हाँ हाँ हम येशु को पकड़ना चाते हैं मैं उसको पकड़वा सकता हूँ क्या ये सच बोल रहा है हाँ ये उसे पकड़वा सकता है क्या तू येशु को पकडवा सकता है? हाँ हाँ मैं येशु को पकडवा सकता हूँ लेकिन इसका मुझे क्या फाइदा होगा? या ना! ये चांदी के पूरे तीस सिक्के हैं और बास सुन अरे येशु के साथ तो बहुत बड़ी बीड होती है हमें कैसे मालुम होगा कि येशु कौन है? आओ मेरे साथ मैं जिसको चूमूंगा वही येशु होगा चलो आओ मेरे साथ और बास सुन ये काम बाखूबी से हो जाना चाहिए आओ मेरे साथ मैं उसे पकडवाता हूँ चलो शिपाया! चलो! चलो! आज उसे नहीं छोड़ेंगे आज उसे पकड़ के दम लेंगे और इस तरह से यहुदा ने तीस चांदी के सिकों में येशु को बेज दिया और जब एक दिन येशु मसी गत्समनी बाग में चलो के साथ प्रात्ना करने गए थे तब यहुदा वहाँ येशु को पकड़वाने के लिए सिपाहियों के साथ पहुचे! और जे के साथ खाहिए में पूझे लिए पाने के साथ पहुदा भार जूचों piss कि उरॐ हिएए आज राट तु मेरे विशे में ठोग कर खाोगे बढ़ को में प्रबु कोई तेरे विशे में ठोकर खाए तो क्वाए प्रंतु मैं प्रंतु मैं तेरे विशे में कभी धो करना खाऊंगा यदि मुझे तेरे साथ की सूली पर चड़ना पड़े तो मैं चड़ जाऊंगा प्रभू पत्रस मैं तुमसे कहता हूँ कि मुर्गे के बांग देने से पहले तू तीन बार मेरा इंकार कर चुका होगा प्रभू ये आप क्या कह रहे हो प्रभू ऐसा की बोल रहे हैं प्रभू तो बोलते थे कि मैं इस पत्थर पर अपनी कलिस्या बना होगा लेकिन आज प्रभू ऐसा क्यों बोले क्या सच में पत्थर ठोकर खाएगा क्या सच में ऐसा होगा चलो आओ मेरे साथ तुम सब गजसमनी बाद में प्रात्ना के लिए चलो हाँ हाँ चलो हम प्रभू के साथ प्रात्ना के ओर चलते हैं ये देखो गजसमनी का ये मार्ग चहां प्रात्ना के लिए हम जा रहे हैं आज प्रभू के साथ हम प्रात्ना करेंगे और प्रभू हमारे साथ आज रात तुम सब मेरे साथ इस गजसमनी बाद में प्रात्ना करोगे और हम सब मिलके प्रात्ना करेंगे तो आओ हम चलते हैं इस ओर तुम सब यहें ठहरो और मेरे साथ प्रार्थना करो पत्रस यकूब और यहुना मेरा जी बहुत उधास है यहां तक के मेरा प्राण निकला जाता है मेरे साथ ठहरो और प्रात्ना करो यह मेरे पिता मैं तेरा धन्यावाद करता हूँ यदि हो सके तो ये कटोरा मुझसे दल जाए तो अभी जैसा मैं चाहता हूँ वैसा नहीं बलके जैसा आप चाहते हैं वैसा ही हो क्या तुम एक घड़ी भी मेरे साथ जाग ना सके जागते रहो और प्रार्थ ना करो हात्मा तो तैयार है पर शरी दुर्बल है हे मेरे स्वर्गिय पिता यदि ये प्याला मेरे पिये बिना नहीं हट सकता तु इसमें भी सिर्फ तेरी मरजी पूरी हो मैं तेरा धन्यवाद करता क्यूंके तु मुझ से बहुत प्रेम करता है धन्यवाद मेरे पिता उठो और प्राहत ना करो पत्रस याकू यूह न जागते रहो और मेरे साथ रात ना करो तन्यवाद करता है मैं चांता हूँ कि आप मुझ से बहुत प्रेम करते हैं और ये घड़ी जो आज मुझ पे है इसमें तु मेरे साथ है मेरी नहीं पिता से तेरी चांपूरी हो अब सोते रहो और विश्राम करो क्योंकि देखो मेरा पकडवाने वाला निकट आप पहुंचा है और वो घड़ी आप पहुंची है कर दो देखो कर दो कर Windows कर दो सवाने ज्रो को कि यहूदा है यह सानिकों के साथ क्या कर रहा है यहूदा तू जिस काम के लिए आया है उसे जल्बी कर यह प्रभू यहूदा से क्या कह रहे हैं लगता है फसा का परव नजदी का रहा है प्रभू उसकी त्यारी के लिए उसे बोल रहे हैं तुम किसको ढूंडते हो तुम में से येशु नासरी कौन है मैं हूँ येशु नासरी मैं तुम से फिर पूछता हूँ तुम में से येशु नासरी कौन है मैं तो तुम से कह चुका हूँ के मैं हूँ येशु नासरी और यदि तुम मुझे ढूंडते हो तो ने मेरे चेलों को जाने दो पकड़ा इसे मैं पकड़ कर लाता हूँ पत्रस पत्रस ने क्या कर दिया पत्रस अपनी तलवार को मयान में रख जो तलवार चलाते हैं वो तलवार ही से नाश किये जाएंगे क्या तू नहीं जानता कि यदि मैं अपने पिता से विनती करूँ तो वो बारा बल्डन से अधिक स्वरक दूद अभी यहां उपस्तित कर देगा पर जो बातें पवित्र शास्तर में लिखी हैं वो सब पूरी हो इसलिए ये सब चीजें हो रही है अरे ये क्या इस्ता कान तो अच्छा हो गया मेरा कान चंगा हो गया अरे तो चंगा हो गया क्या चंजकार देखा दोने जूट चंजकार है दबाऊ हो जे हमारे बीच में से तुम तो मुझे लाठियां लेकर तलवारें लेकर पकड़ने के लिए निकले हो पर मैं तो हर दिन तुमारे ही बीच में उपदेश दिया करता था तब तो तुमने मुझे नहीं पकड़ा पर हाँ यह सब इसलिए हुआ है तांके भविश्यतकताओं के लेकर हुए वयवचन पूरे हो सके खुद को परमेश्वर का बेटा कहता था बड़े बड़े काम करता था लोगों के बीच में पीड को पीछे लगा रखा था इसके लोगों को जूठी शिक्षा देता था ये रुको इसे मारो लोगों को बहकाता था इसे पिला दूसके पांज देगा जलो राजा की कादर दरिंकरो राजा तब येशु को मारते पीटते हुए माहयजग के पास ले गए और वहां से पिलातुस के सामने उसे ले जाया गए जहां पिलातुस ने उसे निर्दोश पाया लेकिन फिर येशु को हैरोदेस के हाथ सौफ दिया जब येशु को हैरोदेस के पास ले गए तो उसने येशु में कोई दोश नहीं पाया फिर लोगों के चिलाने के कारण और बहुत दबाब डालने के कारण पिलातुस ने येशु को कोड़े लगवाने का हुकम दिया लेकिन लोग फिर भी ना माने और येशु को सलीप पर चढ़ाने की मांग करने लगे तब बिलातुस ने लोगों की सुनकर येशु को भीड के हवाले कर दिया तब सिपाही येशु को पकड़ कर कलवरी पहाड की उर ले गए जो शहर से बाहर था बढ़ाने की मार्वासा करो फ्टार वेशु के बाहर से ले शाहर से ले येशु की मांग कर दोथा है तो गलीली नहीं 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 मैं गलील का नहीं हूँ तो भी तो येशु के चेलों में से एक है येशु वो कौन है मैं किसी येशु को नहीं जानता इसमें कोई शक नहीं कि तो येशु के चेलों में से एक है हां ये वो ही है ये उसी में से एक है हां इसका नाम पत्रस तो नह निश्य के चेलों में से एक है ना? हाँ हाँ ये वो ही है ये नहीं नहीं मैंने बोल दिया ना? कि मैं येश्य को नहीं जानता? ये येश्य है कौन? निश्य मैंने तुझे उसके चेलों में देखा है अरे नहीं नहीं तुमें गलती लग रही है तु येश्यू को जानता हूँ, मैं येश्यू नहीं जानता प्राभू ये मैंने क्या कर दिया प्राभू प्राभू मैंने प्राइट कर दिया प्राभू ए इसके हाथ पंदो पंदो इसके हाथ पिज़े लेके चलो तो इस तरह पत्रस ने प्रभू येश्य मसी के कहे अनुसार उसका तीन बार इंकार किया फिर सिपाही प्रभू येश्य मसी को कलवरी पाहाड के उड़ ले गए जो येरुशलम शहर से बाहर था और ये वही पाहाड था जहां हमारे प्रभू येश्य मसी को सलीप पर चड़ाया गया और ये बाहाड के प्रभू येश्य मसी को प्रिभू येश्य मसी प्लाईशु था ये प्रभू ये येश्य मसी को से ये वही पाहाद जाद है आपने पन्हों से करते हैं कि लूद प्रेंट को कि यो वह एक ऊतर बाराइश से आपे को व्राइश प्राइश सोते आट युद्ध जैए न्मी कर्ण सुधू तर्टां प्रिए शुध बार अबलुद्ध जय करेंट आट यूद यू से इसका बादन चलने चलने कर दो कर दोते सिपाईयों राजा की खातरदारी में कोई कमी नहीं रहने चाहिए कहता था मैं मंदिर को ठादूँगा और तेन दिल में खड़ा कर दूगा अनाव श्राप होता है यह हमारे मंदिर के विशे में यह देखो तुम्हारा राजा जो तुमको नि बचा सकता वोख कुदको क्या बचाएगा वो खुदको नि बचाएगा यह तुमको क्या बचाएगा मरो इसे इसे मत मरो यह निर्दोश है इसने कोई भाप में किया कि मैं भावन को तीसरे दिन फिर क्रावा कर दूँगा ने अरी भावना को ठेख में चाहिए मर इसे खुद को यहूदियों का राजा कहता था राजा को परनाम करो यहूदियों का राजा मारो इसे मत मरो यह निर्दोश है इसे मत मरो इसने कोई पाप नहीं किया राजा की खातिरदारी में कोई कम ही नहीं होनी चाहिए राजा के लिए इसका सम्माल ने कराओ यहा नहीं कराओ राजा का सम्मान करो इसके कमी नहीं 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 चाहिए इसके यहा इसके यहा इसका जाज परनाओ तो पहना आव यहुदियों के राजे को ताज, यह निर्धोश है जोड़तो और हला है नार्चान मेरे यहुदियों के है यह का का ने की यहुदियों के राजे को परनाम करो ये निर्दोश है इसे चोड़ दो इसने कोई गुदा ने किया इसने कोई पाप ने किया इसे चोड़ दो लोगों को बोलता था अपना बोज उठाकर अपना कुरूस उठाकर मेरे पीछे हो और आज देको इससे अपना बोज ने उठाया जाता है अटाओ इस ओरत को मारो इसे और ले चलो यहां से येशु का कोई गुना ने इसे चोड़ दो ले चलो इसे कलवरी पहार की जोड़ दो इसे चोड़ दो इसे कोई गुना ने किया बड़े बड़े काम करता था चंतकार करता था जूटे चमकार दो इसने कोई खुना ने किया येशु का कोई खुना ने इसे चोड़ दो लोगों को मैं तुम्हारा बोज उठाऊंगा खुद का बोज तो उठाऊंगा नहीं सकता लोगों का बोज कैसे उठाएगा तु इसे शोड़ तो इसने कोई गुना ने गिया लोगों सहरा देने वाला आज पर सहरा हो रहा है कोई नहीं बचाएगा तुम्हें यहाँ पर लोगों को कहता था मेरा बोज घाऊंगा है अंदों को आखे देता था और कोणियों को शूत करता था बविश्यवानी करता था अब कर बविश्यवानी कि कि किसना मारा दुगे ने चोड़ना इसे वारे से वारो थे दो सपाहियों इसकी तरह पीड को दो लेको लो कलवरी की ओर इसे कलवरी पहाड की ओर ले चलो कि अपना बोज मुझे दो, क्या कुआ तेरे को, क्यू रहा रही है तू, यह कहता था, कि अपना बोज मुझे दो, इससे अपना बोज नहीं उठाया जा रहा, देखो शोड़ दो जूटा बविश्वक्ता जूटा नभी है ये लोगों का मसीहा खुद को लोगों का मसीहा बताता था मसीहा कौन बचाएगा तुम्हें अब और मरो इसे फुद्व पर्मेशन का पुत्र कहता था अब मारो इसे इसका मारो इसे लोगों का कहता था मार्क जीवन और सफ्या मैं हूँ कि अब अब मंगरों को चलाता था खुद किड़ा पर आए देखो और पिशेड़ अब चाहिषा। येशु को छोड़ थो यहुद्यों का राजे का हाल होता है ताउड जया ओ किक से देखो लंगड़ों को छलाता था पुद चलनी हो रहा, देखो, हाँ जे, रुख क्यों गए, बारो, अरे, जल्दी कराओ, जल्दी कराओ, जल्दी कराओ, जल्दी कराओ, जल्दी कराओ, इसे कलवरी पहाड की और ले चलो, जल्दी कराओ, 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 ज पुद्र को मस्या बोलता था परमेश्वर का पुत्र बोलता था जूथा भविश्वक्ता अब कर भविश्वानी बचकीर भी डिशनेर के अब भुवी शालनी, आप भुवील शोरह कर सकते हमा ऊडर्ल colocaई अल्यक डेपा अफ, इसदेद अमड़ा किस में इसंदें भार्फ, किस में रिखं़ कुछ OFFIC ऑसंद्ट इस कोई दोस्ता कर सेड़ीश एंग ऩधिकरे, अन्यक्योंद अटरब करे अद कर दो कि जल्दी करो क्या कर रहे हो जालिमों इसका गुना तो बताओ क्यों बार तो इसे अरे ये तो मुर्दों को जिन्दा करता था आज देखो कैसे पड़ा है कि आज तेरा चमत कार कहां गया विड़े गरो एफ तरीम लाओ तरीम लाओ अरे पिछे करो इस वीड़ को सिपाहियो चड़ा दो इसे क्रूस के ऊपर पिछे करो इस लोगो को तो इसको शलीब पे गिराओ तरीम पे इसे श्रीब दो जल्दी से टाको श्रीब करो यहूदियों का राजा अपने आपको यहूदियों का राजा बताता था यहूदियों का राजा और करो चमत का जूठी पमिश्वानिया करने माला इसके हार शिंगार का समांग तो लेकर आओ नाओ इसके हार शिंगार का समांग तो लेकर आओ इसके बारो यह कहां देख रहा है इदर आओ इदर से आओ रुको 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 राजे का ताज सेट कर राजा है राजे का ताज सेट कर बाल अराम से कर राजे का ताज सेट कर अरे राजा के स्वागत में कोई कमी तो नहीं रहे गही चोड़ दो इसको अरे मारो इसे अरे चल्दी से बांदो देखो कील जो इसके हाथ पे लगेगा और लकड़ी को चीरता हुआ नीचे जला जाएगा ए उचा दोड़ा लगा इसके कील लगा इसके हाथ हो में कील लगाओ इसे मत मारो इसे मत मारो कोई नहीं बचाएगा तुझे इसे मत मारो इसका कोई फूर नहीं है इसके दूसरे हाथ पे विकील लगाओ इसके दूसरे हाथ पे विकील लगाओ इसे मत मारो इसे बड़ा इसके दूसरे हाथ प्याद रहे हो इझा लड़के दूसरे हाथ पकड़ा कील लगाओ अच्छे दूसरे लगाओ उसके हाथ हो में कील चोटे वाला नहीं, चोटे वाला कील नहीं, बड़ा कील दो, क्योंकि जे तो बड़ा चमतकारी है इसे मत मारो, ये बेक सूर है अथाड़ा दो उसे ये मत मारो, जोड़ोर इसे ये शूकरि लोज लोगे होगे जोड़े इसे मतमारो इसका कोई दोशी है इसने परमेश्वर के विरोध में पाप किया है इसने हैकल के विचे में अनाफ शिनाफ बोला है यह मार देने जाने के लाइक है तुछ परमेश्वर का बेगा बोलता है यह चूटा है चूटा नभी है जूटी शिक्षाइं पहलाता था लोगों में जूटा बग बांदो इसे इसे हाथ बांदो इसे और इसे सलीब पर लटकाओ चलो तुम गर बुडिया शिपाहियों अच अच्छे से बांदो इसके हाथों को कि अरे जल्दी करो भाव इसको जल्दी करो और मारो इसे अच्छे से बांदो इसे मत मारो इसे निर्दोश है इसे छोड़ दो इसका समान पत्र दोलो कहां है इसका समान पत्र कहा है एक खुद को यहूदियों का राजा बताता था देखो समान पत्र यहूदियों का राजा देखो देखो इसका समान पत्र यहूदियों का राजा इसकी सलीव उठाओ सिपाहियों इसका समान चिंतो लगा दे तांकि जब भी लोग इसे देखे उन्हें पता चले कि देखो यहूदियों का राजा यो बेक सूर हा आबने टांक दिया यहूदियों का राजा येशू को छोड़ दो ये निर्दोश ये भला मनुश्य है ये पापी नहीं है निर्दोश है येशु को छोड़ दो, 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 छोड अजसनए कि पाप ने किया मुने दोश है हैँ में शो में kul Till अच्छा दो इसे सूली पे सिपाहियों इतना समय को लगा रहे हो और उचा उठाओ इसे और उठाओ हिस्तस्क्ंवास कर सू यह उठाओ제로ह मुणर श्युक्वास कर दो अधिन लrióस के साथ की तुबिओ जाओ उठाओ इसे और इताओ इसे बुआण चयों को।D को को के गदा टुआज जिर फिसे को।D ये निर्दोश है, ये निर्दोश, उतार के दिखाव अपने आपको इस्कुरूश से, येशु ने कोई गुदा नहीं किया, बड़े-बड़े चमतकार करता था, अपने आपको यहुदियों का राजा बताता था, कर कोई चमतकार, पहले तो चमतकार करता था, अब क्या हुआ, अब भी कोई चमतकार दिखा, लोगों का मसीह, बड़े-बड़े काम करने वाला, बोलता था, मारक, जीवन और सचाई, मैं ही हूँ, अरे, चलो सब लोग, यहुदियों के राजा को पढ़ाम करो, पढ़ाम करो, यहुदियों के राजा को पढ़ाम करो, कहता था मैं तुम्हें जीवन का जल दूँगा अब तुम्हें कौन पानी बिलाएगा इश्य को छोड़ दो मेरी इश्य को छोड़ दो इश्य को छोड़ दो इश्य थेरे पिता इने मां कर क्यों के ये नहीं जानते क्ये ये क्या कर रहे है हुआ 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 हु ये मेरे पिता तुने मुझे क्यों छोड़ दिया क्या हो ये जाए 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 ये नारी, ये तेरा थेटा है, और ये यूण, ये तेरी माता है. मैं प्यासा हूँ, देखो, केता मैं प्यासा हूँ, जीवन जल का सोता, दया का सागर, आज खुद प्यासा है. आज जिर गेते अंज भूण है, तुम स्कॉत है, तुम सेवेदों क्उते नि में जीवन जया हूँ... आज तुप्टोण थे अंभागा, तुम मुझे सर्का विलारे हो श्यूर् थे नहीं। एपिता मैं अपनी आद्वाग को तेरे हाथों में सम्धाम सब पूरा हुआ एपिता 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 एपित और इस तरह से प्रभी शुमसी ने अपनी जान सलीप पर दे दी वो उस सलीप पर कुर्बान हुआ हमारे ही बापों के कारण उस पर ताड़ना पड़ी और हमारे अधरम के कारण वो कुछला गया वो जो हमारी खातिर इशुमसी ने इतनी मार खाई कि अपने प्राण को तयाग दिया ताकि मैं और हम सब अपने पापों से बिमारियों से आजाद हो सको श्रापों से आजाद हो सको इसलिए प्रभी शुमसी ने अपनी जान उस कुरूस पर दे दी और अपने पराण को ये कहते हुए के पूरा हुआ तयाग दिया वेखो कि भी चापों से बिमारियों ये प्राण को वे अजाद मैं आ वेखो थिया दितितितित्त परहत कि आजाद हो त्राण को ये रिमार फ्राण को ये लिए एजविआ और आप जानते हैं कि जिस तरह प्रभीश्य मसी ने सलीब के उपर अपने प्राण को तयाग दिया अपनी जान को उस सलीब पे दे दिया और उसके बाद जो शैतान था से जी उठे थे तमाशा बना कि वो फिर कभी भी अपने चेहरे को उपर ना उठा सका हालेलूईया एक माँदा उसनो जमाले वेट गे एक माँदा उसनो जमाले वेट गे तसकी कमाया मेरा लाले वेट गे एक माँदा उसनो जमाले वेट गे एक माँदा उसनो जमाले वेट गे एक माँदा उसनो जमाले वेट गे तसकी कमाया मेरा लाले वेट के तसकी कमाया मेरा लाले वेट के ते तोबारी हर एक चीज उसने ते तोबारी हर एक चीज उसने ते तोबारी हर एक चीज उसने गिन्ना तेनू रखिया अजीज उसने ते तोबारी हर एक चीज उसने एक मादा हुसनो जमाल लेच के दसकी कमाया मेरा लाद लेच के तोबारी हर एक चीज उसने आसुप जान नयो एक बार लब दे खुस जान नयो एक बार लब दे खुस जान नयो एक बार लब दे दोलताना ये सुझे नयार लब दे दोलताना ये सुझे नयार लब दे कीता कीया उसनो कमाल लेच के कीता कीया उसनो कमाल लेच के दसकी कमाया मेरा लाद लेच के दसकी कमाया मेरा लेच के एक मादा उसनो कमाल लेच के दसकी कमाया मेरा लाद लेच के साड़ी दाए पच्छ तावा छानी नब दी साड़ी दाए पच्छ तावा छानी नब दी साड़ी दाए पच्छ तावा छानी नब दी लुक जान वास ते कोई थानी नब दी लुक जान वास ते कोई थानी नब दी लुक जान वास ते कोई थानी नब दी इस मादा वोया बुरा लाद देखे उस मादा वोया बुरा लाद देखे डास तास की कोई मेरा लाद देखे इस मादा वसनो जन्माल देखे तास की कमादा वसनो जन्माल देखे एक वोदानियर के ले आप सब्सक्राइब जाहने भातरों चोनक निया कि आप्लबे हुसनों जवाल मेचके कमादा हुसनों जवाल मेचके दस की कवाया मेरा दाव मेचके दस की कवाया मेरा दाव मेचके एक मादा हुसनों जवाल मेचके दस की कवाया मेरा दाव मेचके दस की कवाया मेरा दाव मेचके ते थोवारी हर इक चीज उसने दे थोवारी हर इक चीज उसने दे थोवारी हर इक चीज उसने दे थोवारी हर इक चीज उसने दिना तेनु रखिया अजीज आसने दिना तेनु रखिया अजीज उसने यार दावे खाबते खयाल मेचके यार दावे खाबते खयाल मेचके यार दासकी कमाया मेरा लाहर वे खिके लोगत दासकी कमाया मेरा लाहर वे खिके इक माना उसनो जमाल मेचके इक माना उसनो जमाल मेचके इतना उस दोजमार वेच के दसकी गमाया मेरा लाद वेच के दसकी गमाया मेरा लाद वेच के खुश जान नियों एद्बार लब दे खुश जान नियों एद्बार लब दे खुश जान नियों एद्बार लब दे दॉलता न ये सूझे नियार लब दे दॉलता न ये सूझे नियार लब दे घीता कीया उसनु कमाल मेचके घीता कीया उसनु कमाल मेचके दस्ती कमाया मेरा लब दे दस्ती कमाया मेरा लब दे इक मादा उसनु जमाल मेचके इक मादा उसनु जमाल मेचके दस्ती कमाया मेरा लब दे अप्रश्ती कमाया मेरा लब दे दस्ती कमाया मेरा लब दे के लिए अपने मूँ से अंगिकार करते हुए अपने स्वर्ग की और अपने हाथों को फैलाए हुए धन्यवाद करते हैं परमीश्वर तेरे अनुग्रह के लिए परमीश्वर तेरे कुरूस के लिए तेरे बलिदान के लिए हम तेरे धन्यवाद करते हैं परमीश्वर जो त तुने जो इतना दुख सहा खुदावन इतने कश्ट सहे इतनी पीडाएं सही प्रभू तुने हमारे लिए दुख सहा तू हमारे लिए शापित हुआ परमेश्वर तुकाट पर लटकाया गया खुदावन ये परमेश्वर तुरह धन्यवाद करते हैं परमेश्वर तरह अद सिर्फाइज के लिए तरि कुर्बानी के लिएे अप्रमीश्र्व थन्य बाद करते हैं प्रमीश्र्न दे जो तुने हमारी लिए किया कोई नहीं कर सकता खुदावंद तु सच में हमारा स्वर किया प्रमेश्वर हमारा जीवित प्रमेश्वर हमारा एक मात्र उथार करता हमारा मुक्तित आता हमारा जीवित है खुदावंद तु हमारी लिए मारा गया तिरह धन्यवाद करते तरह ल लेकं किस तरह मनुष्य ने पापकर कि अपने रूप को आपने सब रूप को और दो ने कर दिया था, देरा थंदे बाद करते हैं पर्मीश्वर। थेरा धन्य बाद करते हैं पार मीश्वर। आज के पुवित्र, आज के महत्वपून, आज के स्पेशल, सरफ श्रेष्ट दिन के लिए तरह धन्यबाद परमेश्वत, आज के पुवित्र दिन के ऊपर खुदावंध हम तरह धन्यबाद करते हैं अपने पीजों के साथ, और मांगते हैं प्रवीशु मसीर के सामर्थी न रहेंगे, हम लोगों ने प्रवु के वजन को जो है, उस क्रूसिफकेशन को आज हमने बलिदान को जो प्रवु ने अमारे लिए दिया, हमने देखा उसे अपनी आखों से देखा, और जो हमने देखा वो एक परसंट भी नहीं, जो उस समय प्रवु के उपर घटा था, ले रहें गई थी, प्रवु सबसे सुन्दर, सबसे अधिक प्रस्नालिटी रखने वाले हमारे प्रमेश्वर, लेकिन कहते हैं कि प्रवु ने इतना दुख सहा, इतनी पीडा सही, इतने कोडे खाए, इतना लहू कहते पानी बन गया, लेकिन प्रमेश्वर ने अद्बुत कार किया हमारे लिए, और यही कारण है कि आज हम सभी जन प्रवु की प्रैजन्स में, उसकी उपस्तती में हैं, हम एक मन हैं, हमारा अधार करता हमारा जीवित प्रमेश्वर, प्रवु येश्व मसी हैं, उसने हमें चुन लिया है, और प्रमेश्वर ने जो कोडे खाए, जो लहू बहाया, वो हमारे पापों की माफी के लिए, हमारे पापों की क्षमा के लिए, प्राप्चित के नमित, जो प्रमेश्व ने लहू बहाया है, प्रवु ने हमें माफ किया है, हमें साफ किया, हमें शुद किया, और सबसे बड़ा बलिदान प्रमेश्वर ने हमारे लि लेकिन प्रमेश्वर हमारे लिए शापित बना, उस क्रूस पर लटकाया गया प्रभू, और जो समय के उपर जो क्रूस एक अभिशाक था, प्रवेश्व मसी के क्रूस पर चड़ाय जाने के कारण, वो क्रूस हमारे लिए अनुगरह का कारण बना, वो हमारे लिए घमंड का क कारण बना वो कुरूस हमारे लिए पुवित्र बना पाक बना कि जब आज हम उस कुरूस को देखते हैं तो हम अपनी प्राब्लम से अपने बंदनों से हम शुटकारा पाते हैं हमें प्रमेश्वर फ्री करता है वो हमारी लेक चिन बना है हालिलुया यह सुरिति के साथ जैसे प्रभु के दासके द्वारा स्पेशली बोला गया था कल कि आज का दिन जो है गूड फ्राइडेका हीलिंग का समय है हीलिंग मीटिंग है प्रभु के कोडे खाने से हम चंगे हुए जो परमेश्वर ने आज के दिन जो कोडे खाये थें और के शूटने का अपनी चंगाई को ग्रहन करने का आज आपके लिए दिन है क्लिस्या पूरी आत्मा में रहना है आप सभी ने प्रात्नों में रहना अपने बैस्ट सीट को मैं भी लेकर आई हूं अपने प्रत्थम को अपने बैस्ट को परमेश्वर के लिए देना उस परमेश के लिए आज हमें अपने सबसे बेस्ट को अपने सबसे उत्तम को सबसे खास बीज को पूरे साल के सबसे स्पेशल सीड को हमें प्रभू के कामों के लिए बोना है यदि आज आज आपके पास नहीं है बीज तो अपने मन में प्रभू के साथ वाइदा करें और जब भी आप जाएं अपने घरों में आप उस बीच को बोएं आप चर्च में आकर उन बीचों को बोएं आप ब्रांचिस में अपने आज बैस्ट बीच को बोएं और प्रबू आपको छुएगा हालिलुया तो कितने जनते याराज के पुवित्र दिन के उपर अपने बैस्ट बीच को देने के लिए जब हम परमेश्वर के वचन में पढ़ते हैं पहला पत्रस और एक उसकी 18 में लिखा क्योंकि तुम जानते हो कि तुम्हारा निकम्मा चाल चलन जो बाप दादों से चला आता है उससे तुम्हारा शुटकारा चांदी सोने अर्थात नाश्वान वस्तुओं के द्वारा नहीं हुआ है परमेश्वर का वचन कहता है कि तुम्हारा शुटकारा तुम्हारा उधार सोने और चांदी के साथ नहीं पर निर्दोश और निश्कलंक मेमने अर्थात मसी के बहु मुल्य लहू के द्वारा हुआ है आज जो हम छुड़ाये गए हम फ्री हैं डिलीवर हैं हमारा उधार हुआ है हमारे पापों से परमेश्वने हमें जो है क्षामा दान दिया प्राष्शित किया है हमारे पास्ट एक्स्पीरियंस को सभी मिस्टेक्स को परमेश्वने पूरी तरह से अपने लहू के साथ धो दि बलके वचन कहता है कि उस मेमने के लहू के द्वारा उस पर्म पुवित्र प्रभुई शुमसी के लहू के द्वारा हमें वो उधार हमें वो मुक्ति वो डिलिवरंस हमें मिली वो नई लाइफ हमें मिली है परमेश्वर के अत्पुवित्र और सामर्थी लहू के द्वारा हाल लेलुया तो परमेश्वर ने जो हमसे इतना प्रेम किया कि अपना आप दे दियां आपने बैस्ट को दें और अपने ऑफरिंग को सबसे पहले अपने स्पेशल सीट को आज आप उचा उठाएंगे परमेश्वर चाहते हैं कि सबसे पहले हम आज अपने स्पेशल सीट को उच हुए परमेश्वर आज के पुवित्र दिन खुदावन गुट फ्राइडे यदि हम वैसे सोचें खुदावन तो जब किसी व्यक्ति की मृत्यू होती तो उस दिन को हमेशा दुख के रूप में पेंज में पीडा में और एक निराशा के रूप में उदासी के रूप में उस जिन को स्टेट को जाना जाता हैं लेकन खुदावन सामर्थी परमेश्वर जो तू हमारे लिए मारा गया गाड़ा गया और ये दुख का और उदासी का दिन ना रहा बलके परमेश्वर एक गुट एक अच्छा और सबसे पाक और पुवित्र शुकरवार बन गया खुदा आत्मा जे कि जन को चुएगा परमेश्वर प्रवेश्व मसी तेरे विश्य में परमेश्वर सेंकडो साल पहले ये शायाने खुदावन कहा था कि निश्चे उसने हमारे रोकों को सहलिया हमारे ही दुखों को उठा लिया तो भी हमने उसे परमेश्वर का मारा कुटा और दुर्दश्या में पड़ा हुआ समझा प्रंटु वे हमारे ही अपरादों के कारण खायल किया गया वे हमारे धरम के कामों के कारण कुछला गया हमारी ही शांती के लिए उस पर ताणना पड़ी कि उसके कोड़े खाने से हम लोग चंगे हो जाएं सो खुदावन आज जितने भी जन अपने स्पेशल सीट को बोएंगे तेरी यहावा राफा तेरी हीलिंग पावर तेरी चंगा करने की सामर्थ है परमेश्वर आज इन लोगों के उपर उन धेला जाए परमेश्वर और खुदावन ये लोग आज हील हो जाए आज चंगे हो जाए जितने बिमार शरीर है ये शरीर आज चंगे हो जाए प्रविश्व मसी के लहू के त्वारा एक खुदावन जितने भी स्पेशल सीट को बोर है तरहात्मा चुए परमेश्वर सच में तू इनके इनके फाइनेंशल वेस को तू ओपन करेगा इने ब्लेस करेगा परम इनके लाइफ में किसी भी तरह का बैड डे नहीं रहेगा बलके गुड फ्राइडे की तरह ये विजय पाएंगे अपने लॉस के उपर अपनी कम्यों के उपर खुदावन अपने नुकसान के उपर अपनी खटियों के उपर अपनी कम्यों के उपर ये फत्य पाएंगे प् प्रबु का धन्यवाद करें, धन्यवाद लगातार करते रहें, आज का जो पुवित्र दिन है, इस दिन के उपर तो जितना प्रबु का धन्यवाद, जितनी थैंक्स की गिविंग की जाए, वो कम ही है, हालेलुया, जो प्रबु ने हमारे लिए करती है, तो हमारे बोलने के द्वारा वो possible नहीं है कि हम उसकी भरपाई कर सकें तो इसलिए जितना हो सके एक विश्वासी को प्रभु के लिए अपने प्रेम को दिखाना होगा तो मेरा ये मानना है कि जैसे prayer के द्वारा जैसे evangelism के द्वारा हम और testimony share करने के द्वारा हम अपने प्रेम को दिखाते हैं तो उसी तरह से सेम रिती के साथ हम जब बोते हैं तो हम प्रमेश्वार के प्रति अपने प्रेम को दिखाते हैं तो प्रमेश्वा तरह धन्यवाद करते हैं सबी टाइथर्स के लिए जितने भी टाइथर्स हैं परमेश्वर आज तरे पुवित्र दिन पर खास स्पेशल मौके के उपर अपने टाइथ को बोते हैं परमेश्वर तरात्मा कहता है सारे दश्माज भंडार में ले आओ कि मेरे भवन में भोचन वस्तु रहे सनाओं का यहावव यह कहता है कि ऐसा करके मुझे पर्खो के मैं काश के जरों के खोल कर तुमारे लिए अप्रम्पार आशिशों की वर्षा करता हूँ के नहीं ये परमेश्वर तरह धन्यवाद करते हैं सभी टाइथर्स के लिए टाइथर्स कभी भी टाइट ना रहें परमेश्वर टाइथर्स ने अपने विश्वास को दिखाया, अपने विश्वास योग्यता को दिखाया, आग्यकारिता को दिखाया, तेरे वच्छन को पूरा किया, खुदावन, तु भी अपने वच्छन को परमेश्वर, जो इनके को टोरे को मरता हुआ बनाएगा, परमेश्वर ओवर खी तेज रिति के साथ लगातार हो रहा है सुसमाचार, पूरे इंडिया में इस चर्च के द्वारे से वीजन के द्वारा जो एवेंजलिजम इन दिनों में हुआ है, आज तक कभी किसी ने इतना एवेंजलिजम इंडिया में नहीं किया होगा, धन्यवाद करते हैं प्रभू के लिए प्रभू के राज्य के विस्तार के लिए तेरा धन्यवाद करते हैं इनकलीसियों के लिए परमेश्वर आज जितने भी जन भोते हैं, आज तो एक स्पेशल डे हैं परमेश्वर, क्रूसिफिकेशन का दिन है, तुने हमारे लिए सब कुछ दे दिया, अपनी जान दे दिक, परमेश्वर तो हमारे लिए मारा गया, तो जितने भी जन भोते हैं, परमेश्वर धन्यवाद के सब रूप, तेरा पुवित्रात्मा इन लोगों को छुए, ये धन्यवाद करते हैं तेरा परमेश्वर, जो तू हमारे लिए मारा गया, गाडा गया है, ये तेरा धन्यवाद करते हैं परमेश्वर और इस धन्यवाद सब रूप ये अपने बीजों को अपने हदियों को अपने ओफरिंग्स को बोते हैं परमेश्वर इनके ओफरिंग्स को सभिकार करें इनके खुले हुए दिल को आत्मा में भरे हुए आंसों से भरे हुए इनके आखों को देखे पर मेश्व तू हमारी ओर देखता हैं इनके भरे हुए हाथों को देखे इनके मुँंग को जिसमें से धन्यवाद निकल रहा है तो इनके देख खुदावन और तू इनके लाइफ में अपने favor को दे पर मेश्वर खुदावन देक एक जनकों में तेरी सामर्थ में तेरे हाथों में तेरे बलड के नीचे शुपाती है परमेश्वर आज तेरी परमेश्वर Hungarian Healing Power तेरे शुटकारा देने की बंदन तोड़ने की जंचीरों को खोल देने की ताकत प्रमेश्वर आज एक चन की लाइफ में कारे करे प्रमेश्वर तरह पोत्र सामर्थ के रहे लहू के लिए हम तेरा धन्यवाद करते है इस गुट फ्राइडे के लिए तेरा धन्यवाद करते है प्रमेश्वर, आज ही कितिन के द्वारा, प्रमेश्वर, आज हम बचाएगे हैं, सभी जन बचाएगे हैं, और तेरे नाम में हम उचे हुए हैं, और तेरे नाम में आज हम शिफा पाएंगे, प्रवेश्व मसी के सामर्थी नाम में हम मांगते हैं, आमें, आमें, सभी जन आ को खोल कर रखे प्रबु आज आपको हील करेगा यहाव राफ आज आपको चंगा करेगा जिपने बिमार हैं पूरे आत्मा में रहें तर्फ आपका दिनías को जो लाल रंग की बालिय बाल्टियों में डालते जाएं और जो वाइट रंग की बगट्स हैं उसमें आपने चर्च भवन के लिए जो रेगुलर संदे थस्ट आप सीड को डालते हैं उन बगट्स में डालते जाएं और वोलिंटियर्स आपके पास आ रहे हैं तो सब अपने-पने सांट के पर ही इवेंजिलिजम पार्टनर्शिप में अपने सीड को बोना चाहते हैं तो आप पुल्पिट के राइट एंड साइड भाईयों के सक्षन के बिल्कुल आगे जो टेबल लगा है टीम बैठी है आगे आकर अपने सीड को अपने बीच को परमेशर के कामों के लिए अपने जमा क यह तो आगे आकर अपने बीच को जमा करवाते जाना है तो यह महिने ही आपने सीड को जमा करवाएंगे लगातार बारा महीनों के लिए तो जुरूर्वी आगे आगे आकर अपने नामों को note करिवाएं अपने बीजों को परमिश्व के कामों के लिए जिमा और निकालते जाना और जिनके आथों में आपनेे cahな के बैठे ही अपने एक हाथ को हिलाते जाएं ताकि आप पुरे भारे से, पुरे इंडिया से, आल्लाइन तरीके से, जैसे के UPI एप्लिकेशन्स, उनके QR कोड को स्कैन करके हैं, जैसे के जीप पे, गुगल पे, इस QR कोड को स्कैन करें, और आल्लाइन तरीके से अपनी आफरिंग को आप पुरे भारे से, पुरे इंडिया से परमेशर के कामों के लिए भेज सकते हैं, ICICI Bank, HDFC Bank, इनकी अकाउंट डिटेल आपकी TV स्कीन के उपर हैं, तो आप इन बैंक अकाउंट्स में RTGS करके, नेफ्ट करके, IMPAS के जरिए, अपने सीड को, आप चर्च में परमेशर के कामों के लिए अपने स्पेशल सीड को आभेस सकते हैं, आज Good Friday है तो आज, आपने परमेशर के कामों के लिए अपने best सीड को, अपने बड़े बीच को निकालना है, चर्च ब्रांचेस में भी, में ह चर्च में भी तो जरूर आगे आए और अपने स्पेशल सीड को परमिश्र के कामों के लिए जमा करवाते जाएं पार्टनर्शिप लें तांके सुसमाचार का जो काम है वो और भी तेजी के साथ स्पीड के साथ बढ़ता जाएं और जो लोग के समय आप फॉरां से विदेश से हैं आप जुड़े हैं और आप मिटिंग को अटेंट कर रहें तो जो तीन इंड़ स्कीन के उपर हैं यह नंबर 24 आर्स आं रहते हैं तो आप इन अपर पर कॉल करके वर्टसेप करके आप इंफमिशन को ले सकते हैं कि कैसे आपने अपने आफरिंग को बेजना है तो टी तो आप अपने एक हाथ को उंचा करके हिलाते जाएं ताकि वोलेंटियर्स आपके हाथ को देखें आफरिंग टाइट को लेक्ट करने के लिए आप तक पहुंच सकें और सभी वोलेंटियर्स जो आफरिंग टाइट को लेक्ट कर रहे हैं आपने जुरूर अपने चारों तरफ ध्यान देना है जहां पर लोग हातों को हिला रहे हैं आपने जल्दी जल्दी उन तक पहुंच रहे हैं तुना मरता मेरी खाते मैंने जीना ताना अभी भी जिनके पास वोलेंटियर्स नहीं पहुंचें जिनके आफरिंग एटाइट हैं अपने एक हाथ को हिलाते जाएं और ताकि वोलेंटियर्स वोया है वो आपके हाथों को देखके आफरिंग टाइट कॉलेक्ट करने के लिए आप तक पहुंच सके चर्च ब्रांचस में भी इसी तरह से और आज जुरूर अपने बेस्ट सीड को पोएं परमिश्र के कामों के लिए TV Ministry, Evangelism Partnership, TV Channel के लिए My TVN Partnership को लेने के लिए जुरूर पुल्पिट के राइट हैं आगे आकर अपने सीड को अपने बीज को अपने परमिश्र के कामों के लिए चमा करवाते जाना हैं जिनके आथों में ओफरिंग है टाइथ हैं अपने एक हाथ को अपने उंचा करके हिलाते तो मेरे दिल आए मसीहा तेरा चेहरा कभी ऐसा तो न था आए मसीहा तेरा चेहरा कभी ऐसा तो न था प्रूना मर्था मेरी खाज़ा जिनके पास वोलेंटियस नहीं पहुंचे हैं आपके हाथों में अभी भी ऑफरिंग है टाइथ हैं अपने एक हाथ को उंचा करके हिलाते जाएं ताके वोलेंटियस आपके हाथों को देखके आप तक पहुंच सकें सभी वोलेंटियस जरूर चारों तरफ ध्यान दें जो लोग हाथों को इला रहे हैं आपने जल्दी जल्दी उन तक पहुंचना हैं अगर आपने ओफरिंग नहीं डाली हैं तो अपने एक हाथ को हिलाते जाएं सिर्फ वही लोग जिनकों हाथों में ओफरिंग हैं केबल वही लोग अपने एक हाथ को हिलाते जाएं ताके वोलेंटियस आपके हाथों को देखके आप तक पहुंच सकें जिन्दिगानी काई रसता कभी कुल ना ताना था कि अगर आपको अनोंटिंग ओट के अगर एक हाथ को देखके आप तक पहुं 참 के तूना मरता मेरी घाथ पुत्र खुदा दावे को हो या बलिदाने पुत्र खुदा जिनके आप्टों में ओफरिंगे टाइथ हैं अपने एक हाथ को हिराते जाएं ताकि वोलेंटियर्स ओफरिंग टाइथ क्लेक्ट करने के लिए आप तक महुंच सकें अगर वोलेंटियर्स अब तक नहीं पहुंचें अपने एक हाथ को हिराते जाएं जिनके पास वोलेंटियर्स नहीं पहुंचें जिनके आप्टों में ओफरिंगे टाइथ हैं अपने एक हाथ को उच्छा करके हिलाते जाएं जिनके पास वोलेंटियर्स ओफरिंग टाइथ को लेक्ट करने के लिए नहीं पहुंचें तो अपने एक हाथ को हिलाते जाएं तांके बोलेटियस आपके हाथों को देखके आप तक पाउन सकें किरते जल्दा जीबसी मार मार कोडे पाते पिंडे ते शाने पुतर कुदादा वेको हो या बलीदाने पुतर कुदादा हो या बलीदाने पुतर कुदादा हो या बलीदाने पतर स्युहना दे कुर्बन नियों पुल दे सुन के कहानी रोने अखिया जोड दे सुन के कहानी रोने अखिया जोड दे पुतर कुदादा के कुद्धर देन अखिये जोड ग्रफ़ै जोड दे साठे पपल या बलीदाने किन्ना परशाने पुतर खुदादा हो या बलीदाने पुत्र खुदादा वेको होया बलिदाने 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 सुने के कहाणी रोड़े अखिया चोड़ू दे सुने के कहाणी रोड़े अखिया चोड़ू दे सुने के कहाणी रोड़े अखिया चोड़ू दे सुनिके कहाणी ओए तकियां चोड़े दे साथे पापा लई होया कितना परिश्वाने पुतिरे कुदा लावे को दोया बजिवाने पुतिरे कुदा लावे को दोया बजिवाने पुतिरे कुदा लावे को दोया बजिवाने तुर्प्या बसिहां मोटे चुक के सलीब सी पुर प्याद सी हावदे चुके के सदीब सी दुखे ओ शरीर ते चल दा अजीब सी मार मार कोड़े बाते सिंडे ते निशाने पुत्र कुणा लावे को खोया बनिगाने पुत्र कुणा लावे को खोया बनिगाने तुर प्या मसीहा मोटे आद तुको उठा के चाम दुखे ओ सरीर ते चल दा अजीब सी दुखे ओ शरीर ते चल दा अजीब सी मार मार कोड़े पाते पिंडे ते निशाने पुत्र कुणा लावे को होया बनिगाने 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 पुत्र स्यlav लावे को होया बनिगाने पत्रस यों घwnा रावी उर्यादी न और यों मुलिए सुर के कहाणीं योडे थकियाँ चोदू ले सुर के कहाणीं योडे थकियाँ चोदू ले साथे पापा नही होया मलाई होया, किन्न परेशाने पुत्र खुडानावे को, होया बनिलाने पुत्र खुडाना, होया बनिलाने हो या पुत्र खुरावे को, हो या बलिदाने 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 पुत्री खुदारा में को होया बनिनाने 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 मारे मारे कोडे पाते पिंडेते निशाने पुत्री खुदारा होया बनिनाने पुत्री खुदारा बनिनाने होया बनिनाने मारे मारे कोडे पाते पिंडेते निशाने पुत्री खुदारा बेको होया बनिनाने अपनी हदों को उठाओ जीजस ने कहा परकात्षित्वा के एक उसकी अठारा आयत में मैं मर गया था अब देख मैं युगान युग जीवता हूं और मृत्यू और अधो लोग की कुंजियां मेरे ही पास हैं पहला कुरंतिया पंद्रा उसकी चोवन से लेके छपन आयत तक लिखा है और जब ये नाश्वान अविनाश को पहन लेगा और ये मरन हार अमरता को पहन लेगा तो वो वचन जो लिखा है पूरा हो जाएगा जये ने मृत्यू को निगल लिया हे मृत्यू तरी जये कहा रही हे मृत्यू तेरा डंक कहा रहा अपने हादों को उठाओ उसने कहा हे मृत्यू तरी जये कहा रही जब आपको ये बोला जाता है कि प्रभी यिशुम उसी कहता है कि मैं मार्ग हूँ, जीवन हूँ और सच्चाई हूँ तो लोग कुछते हैं कि जिनके पास यिशु नहीं है, क्या उनके पास जीवन नहीं है वो भी जीते हैं, वो भी खाते और पीते हैं लेकिन वो परमेश्वर उस जीवन की बात कर रहा है, जो यहां का भी है और उपर का भी है. अपने हाथों को उठाओ, सुनो मेरी बात. जब कोई व्यक्ति, आपको यह कहता है. शांती, सुनो वचन को. क्योंकि उस प्ले के बाद, मुझे वचन देने का बिलुकुल मन नहीं होता. आप इनफ देख चुके होते हैं. लेकिन एक मेसेज जो परमेश्वर ने मुझे दिया, मैं आपको देना चाहता हूँ. कोई व्यक्ति ये पूशता है आपसे कि कौन सा जीवन, क्या हम जी नहीं रहें? लेकिन वचन ये कहता है, कि जब आप जीजस क्राइस के इस क्रूस के उपर विश्वास करते हैं, ये क्रूस शर्मिंदगी का प्रतीक होता था. रेपिस्ट को, वलादकारियों को, डाकों को इस से सजा दी जाती थी. लेकिन वाइबल कहती है, बिना कसूर के परमेश्वर ने ये क्रूस उठाया. पता है क्यों? ताकि जो कोई इस क्रूस के उपर विश्वास करेगा कि प्रभी यूश्वम उसे ने मेरे लिए क्रूस उठाया है, उसकी आज की शर्मिंदगी जाती रहेगी. आज की बिमारियां जाती रहें. जब परमेश्वर आपसे ये कहता है कि मैं तुम्हें अनंद जीवन दूँगा, यानि मैं तुम्हें एक स्वरक का राज्य दूँगा, स्वरक का वारिज बनाऊँगा, तू स्वरक में जाएगा. तो लोग बोलते हैं स्वरक किसने देखा है? लेकिन मैं आपको ये बात बताता हूँ, वो स्वरक परमेश्वर जो कहता है कि तुम्हारा होगा जब तुम मुझ पर विश्वास कर लोगे, वो जीवन तुम्हारा होगा, और मैं आपको खुश खबरी देना चाहता हूँ, वो जीवन मरने के बाद शुरू नहीं होता, उ वो जीवन आपके शरीर में जाता है, जब आपको बिमारियों से मुक्ति मिलती है, वो जीवन फिर आपके हर एक शेतर में जाता है, जहां आप फेल थे, जहां मृत्यू थी, जहां पर पाप ने मृत्यू को जब लेके आया, वाइबल कहती है, जब प्रभी उश्व मसी के क क्रूसिफिकेशन को देखा कहीं भी आपने ये डायलोग नहीं सुनागा प्रभी युश्यमसे ने कहा हो जाओ अब मेरे धरम के लिए लड़ो जाओ और अब मेरे धरम को फैला दो युश्यमसी चाहते तो बोल सकते थे क्योंकि वो इस दुनिया का मालिक है कोई उसे रोक नह मृत्यू जो आज हस्बन वाइफ के रिलेशनशिप्स में हैं वो मृत्यू जो आपके कैरियर में हैं बाइबल कहती प्रभी युश्यमसी ने क्रूस पर जान देकर उस मृत्यू को पाउं के नीचे रौंद दिया है इसलिए पॉलूस ने टॉंट लगाई पॉलूस ने मृ दंक मारा जीजस क्राइस्ट को जीजस क्राइस्ट ने वो डंक आपके लिए और मेरे लिए सहा है अब मदुमक्खी जीवी तो है लेकिन बिना डंक के अब शैतान है तो लेकिन बिना डंक के तो कि वो डंक परमेश्वर ने आपके लिए ले लिया है आज जो कोई प्रभी तो वचन कहता है कि वो अभी से अनंद जीवन को पाता है वो जीवन उसके परिवार में वो जीवन उसके फाइनेंस में वो जीवन उसके शरीर में वो जीवन उसके बच्चों की लाइफ में उसके परिवारिक जीवन में उसके समाजिक जीवन में हर तरफ वो जीवन काम करना शुरू करता है हर तरफ से आप मौत से छुटकारा पाते हैं हर तरफ से आप मृत्यू से छुटकारा पाते हैं इसलिए जीजस क्राइस ने कहा अदो लोग की और मृत्यू की कुंजियां उसकी चाबियां मेरे पास है किसी ने नहीं कहा जीजस ने कहा कि मृत्यू की चाबियां मेरे पास है जो उसने लॉक लगाया है ना उसकी चाबियां मेरे पास है आपके पिता के पास सारी चाबियां है जो उसने आपको दे दी हैं अगर आप विश्वास करें और उसके नाम के उपर विश्वास करके बब्तिस्मा लें पापों से मन फिराएं, तो उसने कहा, मृत्यू की चाबियां मैं तुझे देता हूं, हालेलुया, आप उस मृत्यू को अपने घरों से, अपने जीवनों से, अपनी सेहत से, अपने मन से, अपने मानसिक जीवन से, आप उस मृत्यू को खतम कर सकते हैं, हालेलुया, उंची व अपनी जय को खो दिया है, जीजस क्राइस के क्रूस को आप देखते हैं जब ये शुमसी को क्रूस के उपर चढ़ाया गया, तो बचन कहता है कि आज जो कोई जन उस क्रूस के उपर विश्वास करेगा, वो अपनी शर्मिंदगी से आजाद होगा, आज अब घरों में परोशन नहीं कर पाता, वो शर्मिंदगी महसوس करता है, एक जवान जब अपनी फैमली को सपोर्ट करने के बज़ाए नश्व में लग जाता है, बिमार हो जाता है, वो शर्मिंदगी है, जो शैतान देता है, जीसस ने कहाँ, शैतान तो हैas मारने के लिए, घात करने के लि जब आप वर्शिप करेंगे मेरे साथ, जो ओयल आपके हाथों में है, ईशुमसी के नाम में वो मसा हो चुका है, आज जब ओयल आपके शरीरों के उपर आएगा, जो फाइल्स आप लेके आए हो, जो चीजें आप लेके आए हो, जब वो उनके उपर जाएगा, आज आप हुआ है, तो कि आज अनकिनत लोगों को मैंने हील होते हुए, चंगा होते हुए, और आजाद होते हुए देखा है, ये मृत्यों की जो डंक था, ये मृत्यों की जो पावर थी, परमेशों ने वो खतम कर दी है, आज मैं आपके लाइफ के उपर घोशना करता हूँ, एनमी जो मृत्यों को लेकि आना चाहता है आपके लाइफ और विजन के उपर, चीजस आज आज आपको लाइफ देते हैं, जीजस ने, आमेन मेरे को हुझे वाला और खड़गने वाला चाहिए, शैطान ने जो सोचा है आपको मृत्यों देने का आपके लाइफ में, सेहत में, मै आपके हाथों में उसे आप लगाएंगे जब अपने सिरु पे उंडे लेंगे, उसे लगाएंगे, मैं भविश्यवानी करता हूँ, शैतान जो आपको मृत्यू देना चाहता है, जो आपके बिजनस को, सेहत को, डाउन करना चाहता है, आज मैं येशु मसी के नाम में इस लोगों को चलते हुए, वील जेर से लोगों को आदाध होते हुए, फुल वेहरी कैसी बिमारियों से आदाध होते हुए, आज मैं देख रहा हूँ, आज हजारों हजारों की ताधान ने आज बेवी ब्लेस्ञ जी साथ यहां से जा रही है और वापिस हा रही हैं देने के ये उसको आज यस्व cheating नाम में अंत्रे देखेंगे आज ये श्मसी के नाम में बहले सुनेंगे आज ये श्व satisfactory शुब जाती रहेंगी आज ये श्वард्व मेरे सॉलिया और सब तरह गिल्दियार अन्प्रिया कैसे हो जाएगी जैशन काहई docs giving the mighty name of Jesus Christ आज गूड़ फ्राइडे की इस सामर्त से ऐसा कोई दिन नहीं ऐसा कोई जन नहीं जिसके तीन दिन मनाए जाते हो सब आये और मर गए लेकिद जीजस क्राइच आये और मर गए और जी उठे ऐसा कोई नहीं आज उसकी उठने की सामर्त तुम्हें छुए और चंगा करे युशु मसी के नान में। आप जानते हैं, मौत पर रोया जाता है, लेकिन शहीदियों पर रोया नहीं जाता, शहीदियों पर मातम नहीं मनाई जाते ने, तो वो शहीदिया नहीं हैं। इस्तिहास की सबसे बड़ी शहीदि जीजस क्राइस की है। परमेश और राजाओं का राजा है, तो इस दुनिया के मुकद्मों की फिकर नहीं हैं, युकि मेरा परमेश और राजाओं का राजा मुझे विप्टरी और जीत देने वाला है। उसने हाथों और पाउं के बरकीलों को टुकवाया ताकि तुम्हारे हाथों और पाउं के गुनाहों को खतम कर सके उसने सिर्फे कांटों का दाज डाल कर शरीर पर कोडे खाए 49 कोडे एक एक कोडे से कितना कितना गराम मास बाहर आता था 40 गराम, 50 गराम उसने किलो के हिसाब से मास को खोया वाइबल कहती उसकी सुन्दरता आद्मियों के जैसी नहीं रह गई थी ताकि तुम सुन्दर हो सको तुम आत्मा में परमेशों के सामने सुन्दर बन सको ताकि तुम चंके हो सको उसके कोड़े खाने से वाइबल कहते तुम चंके हो चुके हो बचल कहता है उसने अपने लहू को बहा दिया ताकि तुम्हारे पापों से तुम्हें मुक्ती मिल जाए येश्य मसी की कुरवानी में इसलिए हम रोते नहीं है इसलिए हम उसे मेरी smaller service की तरह नहीं मनाते है कि जीजस अच्छा था हम मर गया वो अच्छा था हम मर गया लेगर अगला सीन ये है कि वो जी उठा येश्य के नाव में वो जी उठा मैं निका वो जी उठा ऐसा कोई नहीं है तुम भी जी उथो येश्यू के ना में भविश्य वानी करता हूँ यहाज केल को खुजा ने का भविश्य वानी कर ये हटियां जी उठे आज येश्यू मसी के सामर से में भविश्य वानी करता हूँ तुमारे मरे हुए पिसनच जी उठे मरे हुई हटियां जी उठे मरे हुई शादियां जी उठे मरे हुए कांज जी उठे मरे हुटांगे जी उठे मरे हुटांगे जी उठे जी उठे, जी उठे, जी उठे ये शुमसी के सामर्थी नाम में जो टांगे चलती नहीं वीलचेर पे जी उठे येश्यु मसी के नाम में जो कान चलते नहीं जी उठे येश्यु मसी के नाम में जो आँखे देखती नहीं जी उठे और देखने लगे येश्यु के नाम में परमेशो का आत्मा कह रहा है इस प्रार्थना को शब्दों के तरफ से मत लेना अगर परमेशो का आत्मा कह रहा है तुम्हारे कान जी उठें बहरे अपने आपको चेक करें अंधे अपने आपको चेक करें रसॉलियों के रोगी चेक करें बीमारियों के रोगी चेक करें कैंसर के रोगी चेक करें येश्यू मसीके सामर्ती नाम में चंगे हो जाओ खुदावन का आत्मा चेह रहा है समय आजुका है समय आजुका है तुम्हारे छुटकारे का याद रखो येश्यू मसीक ने कहा मैं कुरूस पर बांधा गया हूं ताकि तुम्हें शेटान के बंधनों से आजाद कर सकों। आज आपके लिए बेस्ट डे है। क्योंकि आज मैं आपको शेटान से मुक्ति पाता हुआ, छुटकारा पाता हुआ देख रहा हूँ। लेकिन परमेशों का आत्म मुझसे एक बात कह रहा है। शर्माना मत, जिजकना मत, अगर तुम्हें लग रहा है, तुम्हें लग रहा है, तुम्हें लग रहा है, शरीर हिल रहा है, शेतान जा रहा है, तो घबराना मत, कंट्रोल मत करना। वो लंडियर जिनके अंदर दूश्टात में होंगी आपको उन्हें आगे लेके आना है पुलपट के पास क्योंकि परमेश्व का आत्मा मुझे कह रहा है आज के दिन वो आपको छुटकारा देकर आपको फ्री करके वापिस भेज रहा है पहुंसी पहनों को मैं छुटकारा पाते हुए देख रहा हो जितनों के अंदर दूश्टात में होंगी तुम्हारे पास पांच मिनिट होगे वुलंडियर्स सब काम छोड़के भाग जाओ और उनको लेके आना है जहां जहां भी वो लोग खेल रहे हैं भाईयो शर्माना नह उसकी सामर से साहिर होगा और निकल जाए येश्यू के नाम में होली गोस आज येश्यू की आग येश्यू की आग येश्यू की आग येश्यू की आग यहां मौदूद है और तुम पे उतर रही है होली गोस जब तुम होली गोस फायर को रिलीज करोगे अपनी फैमिली प लोगों को लगता है कि जो लोग खेलते हैं सिर्फ उनी में दुष्टात्मा है तुमारे बिस्नस में हो सकता है दुष्टात्मा का परभाब हो तुमारे कैरियर पर हो तुमारे स्टडी के उपर हो आज जब तुम फाइर को रिलीस करोगे ये शुका आत्मा मुझसे कर रहा वो तुम्हें छुडा रहा है Holy Ghost Holy Ghost Holy Ghost Holy Ghost निकला, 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 निकला मैं अपनी spiritual authority को अपनी staff को अपनी rod को exercise करता हूँ शैतान तुझे अरेस्ट करता हूँ सरग तुझे आगे खीच के लेके आए तो अपने आपको रोक ना पाएगा मेरे भाई मेरी पहनव सरग तुझे आगे लेके आ रहे हैं खुद वुलंडियर से भी ज़्यादा सरग तुझे लेके आ रहे हैं येश्यू मसी के नाम में येश्यू मसी के नाम में catch fire येश्यू के नाम में catch fire येश्यू के नाम में catch fire येश्यू के नाम में catch fire ओलिकोस आज की मीटिंग में मैं देख रहा हूँ जो भाई जो बहने अपने बिजनस करते हैं और वो सामर्द को रिलीज कर रहे हैं फायर को रिलीज कर रहे हैं मैं देख रहा हूँ याद रखो दुनिया में ऐसे इंसान भी है जो मंदी आने पर भी गरीब नहीं होते जिनके बिजनस कभी डाउन नहीं होते को बहुत तंग करती है परमेशुक आत्मा गैरा फायर को रिलीज कर ये एक शैतानी बंदन है मैं एक आरत को देख रहा हूं कोई सोच भी ने सकता कि इस आरत को दिमाग में ये खयाल आचकते हैं ये आरत साथ साल से उपर गी है लेकिन दिमागी तोर पे बिल्कुल डिस्टर कर रहा है रहा है राइट आओं इन जीजस ने मैं दो बेहनों को देख रहा हूं यहां के दो बेहनों को तुम दोनों गो फ्राबलम् शुरु anal हुई पीच में यूरिन करने की बीच में बाथ्रूम करने की पहले नहीं थी परमेशुक तुम जवानों दोनों 20 से उपर हो प कर दो आख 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 कर दो आ गडिक, टिक, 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 में मैं देख रहां online वहीं से वहीं से खड़ा हो जा मैं देख रहां खुदावन की आत्मा को आपको छूते हुए खुदावन की स्पिरिट को आपको छूते हुए in the name of Jesus आप जहां भी हैं ब्रांचिस में आप जहां भी हैं online right now Jesus आपको free कर रहे हैं wheelchair से free हो जाओ शिकंजों से free हो जाओ तमे से free हो जाओ तमे के रोगियो मेरी आवाज को सुनो भागो यहवा का spirit कहता है भागो भागो चलो नहीं भागो तमे के रोगियो भागो ये शुद में छेंगा करता है आज कैंसर के रोगियो येश्यू तुम्हें चेंगा करता है आज सरवाइकल के रोगियो येश्यू तुम्हें चेंगा करता है आज येश्यू मसी के ना के चेंगे हो जाओ मैं तुम्हें देख रहा हूँ हील होते हुए एक यंग लड़के को मैंने कानों को हील होते हुए देखा है तुम्हारा कान अजीब रियक्ट करता है कभी बंदो जाता है कभी एक दम से तुम्हें अजीब सा फील होता है कभी कुछ होता है पर मेश्यो का आत्मतरिक कान को छूर है अभी राइट ना मैं बढ़ाई के उपर से शैतान के बतों को खतम होता हुआ देख रहा इस चर्च की लड़कियां जो बच्चियां है येश्यो के सामर्थी नाम में एक्सिलेंट रिजल्ट के साथ वापिस आएगे येश्यो मसी के सामर्थी नाम में एक्सिलेंट रिजल्ट के साथ वापिस आएगे आज येश्य मसी तुमारे जीवन के सब श्रापों को खतम करते हैं आज येश्य मसी तुमारे बांचपन की बिमारी के श्राप को खतम करते हैं आज प्रभी येश्य मसी तुमारे जीवन के सब श्रापों को खतम करते हैं तुम्हें चंगा करते तुम्हें उठा रहे हैं तुम्हारे आंस्वों को पोंच रहे हैं आमेन मेरे का उंचे बला चाहिए मैने का आमेन उंचे बला चाहिए मेरे का आमेन उंचे बला चाहिए हालेलुया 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 खुदावद का आत्मा तुमें छुए तुम जहां भी हो उसका आत्मा तुमें टच करे तुम जहां भी हो उसका आटमा तुमें रिलीस करें शैटान के पंफनों से तुम जहां भी हो in the mighty name of Jesus be free be free आमेनों जाब बरकत तुमारी है साथ बार आमेन बोलो ओची अवास में एक सेगेंड के लिए आया था यह रोखोलो रोखोसो रोखो यह देखो क्या हो रहा है स्केट के पर दिख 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 दि को इन छीजस ने ये ये मसी के सामर्ती नाम में अपने हादों को उठा लो ऑन लाइन ना ये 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 नाम में जादू और तोने को अपने पाओ किने चे ख़ड़ दो तुमारे लाइब से ख़ड़ दो दो बढ़ लाइब से पिर से बोलो फिर से मैं आजाद हूँ येश्यू के लहू से मैं आजाद हूँ फिर से बोलो येश्यू के कोड़े खाने से मैं चंगी हो चुकी हूँ फिर से बोलो येश्यू के कोड़े खाने से मैं चंगी हो चुकी हूँ पिट से बला हुची आवाज बही जितनों के खरों में, जिंदगियों में, जादू ओटो ना है मैं कमांड करता हूँ राइट ना हूँ इन जीजस नेम, जादू ओठने की आत्मा हूँ निखल दा हूँ आर्ड, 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 आर्ड तुम जादू और तोनों से आजाद हो रहे हो आज की मीटिंग प्रैक्टिकल मीटिंग है शब्दों की मीटिंग नहीं है प्रैक्टिकल मीटिंग है प्रैक्टिकल हो रहा है येशु को पेचारा मत समझना वो जी उठा है बाप के दाईने हाथ बैठा है वो बैचारा परमेश्वर नहीं है उसकी शहीदी का मादब बनाने के लिए उन्हें गठा नहीं हुए है वो अपने पाप के इस ताईने हाथ बैठा है राइट नाओ तुम्हें और मुझे देख रहा है येश्य मसी के नाम में चंगे हो जाओ सिर के रोगों से हिर्दे के रोगों से, हाट रोगों से किट्नी के रोगों से चंगे हो जाओ पेट के रोगों से चंगे हो जाओ हटियों के रोगों से चंगे हो जाओ हार्मोनल रोगों से, भलड के रोगों से चंगे हो जाओ येश्यू के नामे सबतरा के जर्दों से चंगे हो जाओ कठिये से चंगे हो जाओ स्किन की बिमारियों से चंगे हो जाओ सिर के रोगों से चंगे हो जाओ आग के रोगों से कानों के गले के रोगों से चंगे हो जाओ चाती के दोबंकों से रस्टालियों से चंगे होजा पथ्रियों से चंगे चंगे होजा कमजोरियों से चंगे होजा कमजोरी का तुछ चातपर तुमे छोड़के चला जै right now in Jesus ने कमजोरी आ व तिंचीजवस ने तुमारे शरीर चंगे हो जाएं इश्रमसी के सामध्ती नाम बे हत्रा का रोक तुम्हें छोड़के चला जाए right now in Jesus name आमेन उचे वाला चाहिए उचे वाला चाहिए हालेलुया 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 अबस ही ये भाई जो है एक्सेंट हुआ था और फ्रेक्चर था राइट चूला और चलने पा रहा था आज प्रभू ने चुआ कैते और अभी चलने लगा जैसे अपने बोला के परमेशन के आग जो है लहू की सामध्त आज आज आप लोगों को चुएगी ये भाई पूरी पूरी तरह से फैमिली के साहरे ते एक कदम भी नहीं चल पाते थे सपैसल यूपी से मीटिंगा टेंट करने के लिए है और जैसे ही आज आज आपने प्रात्ना की प्रमेशन की संभर्त ने चूआ पूरी तरह से ये बाई हीलो होचुके हैं बिना किसी सहारे के चल पाते ब प्रभू ने छुआ, इनके टकनों में बालाया, सुकी हट्डियों को प्रभू ने भरा भरा किया है, और ये पहन चल पारी है, अपॉस्टल जी दो महीने पारी है, सुक्रको, उचा देखो, गोलो, थैंक्यू जीजस, पेर से, पेर से, पेर से, सुनो, ये वीलचेर को क्रूस आगे से रखो, पीछे से नहीं, ये वीलचेर मिर्क्यू का, और ये क्रूस जीवन का प्रतीक है, जीवन पाजाओ अभी, आज, राइट नाव, तुम्हारे जीवन में जो कुछ मरा हुआ है, वो सब जीवन पाए, अभी, इन चीजस नेम, आमेनूचे वला जाईए आमेनूचे वला चाहिए, बहुत बड़ी कवाही है, ये भाई का दो साल पर लेक्से रूगा था, और दो साल से बैट के उपर था, आज उठा के चर्च में लेकर आए, वीलचर के उपर, जैसे ही अपने बहाता की, दो साल का बैट में बना व्यक्ति, आज उठा है, अधा हुए, और जैछल पार है, पूरी द्वासल जी भी इसपर, अब के उखसे ही उखए बहाता की, ये बहाता है, ये पूरी तरह से हील हो चुके है, और पसे ये बहन जो हमारे सामने है, इनकी लाइफ पूरी तरह से वह बिचार में, आप वितरताई में थी, और कहते है में मैं देख रहा हूं एक यंग लड़की को गोरी सी लड़की को उसका जदा लंबा नहीं है वो गलस संगती में पढ़ चुकी है गलस संगती इतनी इतनी भारी गलस संगती इसको आम व्यक्ति सोच भी नहीं सकता बहुत से चीजों को वो खाती है बहुत से एक्सपरिमेंट करती है और मैं देख रहा हूँ अगर तू ना सुधरे तरी लाइफ फिनिश है मैं दुझको मैरीज होते हुए तरी मैं नहीं देख रहा हूँ तरी लाइफ खड़ाब है तुझको आगे आना बिना शर्माते हुए और मैं देख रहा हूँ छूरा और अजाद कर रहे है और और जैसे ही आपने वो इश्रवानी की उसी समय तुष्टात्मा छोड़ के गया गंधी तुष्टात्मा उसके बाद कोई भी टॉइलेट इसने नहीं खाया कोई अपनी बॉड़ी के साथ पाप नहीं दिया पूरी तरह से लाइफ शो तो है थेंक्यू जीजस सुनो यह चीजे तुम इंटरनेट पे नहीं लिखते ए वोलंटियर रुप जाओ जहां खड़े हो वही दुप जाओ अपने प्रोसी को बोलो यह चीजे थे तुम इंटरनेट पे नहीं लिखते हो लिखते हो क्या तुम्हारा नाम लिखा है कार्ड का नंबर जब तुम ओफरिंग देने के लिए जाते हो तो पता है सामने वाले को तुम्हारे बच्चे कितने है तुम्हारी फेस्बुक पे है लेकिन मैं क्या कोई सोच सकता है टॉयलेट खाता कुछ सोच भी सकता है क्या और परमेशुर का आत्मा जाहिर कर रहा है और फ्री भी कर रहा है ओ जीजस प्रोफेसी इंटर्टेन्मेंट बना दी लोगों ने जबकि वो इंटर्टेन्मेंट नहीं बहुत सीरियस बिजनस आज इसी भविशेवानी की स्पिरिट से मैं कह रहा है आपके जीवन जीवन पा रहे है आप मौत से बाहर आ रहे है आपका फाइनेंस मौत से बाहर आ रहा है आपके मेरिज मौत से बाहर आ रही है आपके रिलेशनशिप्स मौत से बाहर आ रही है आपके सेहत मौत से बाहन आ रही है आमेनु जाए आशिश हमारी है मैंने आशिश हमारी है चर्च अब असरे अपने वष्वानी की के को एक लेडी साथ साल से उपर की उमर जिसे देकर कोई सोच भी नहीं सकता कोई अटेक भी इस पर होता होगा लेकिन कहते हैं बहुत डिस्टाउब हैं और बहुत दुष्टात्म के अटैक इस बहन पर होते थे और कहते हैं जैसे आपने वविश्वानी की प्रभू ने छुआ कहते हैं वो फेर स्परेट वो गंदी आत्मा छोड़ के गई और ये बहन पूरी तरह से फ्री है तारीफ करो जोजोर से है और पसलिए तीन साथ से राइट टांक में इस बहन के पूरी तरह से ब्लॉक हो चुगी थी थोड़ा सा भी चल देते इन्हें बैटना पड़ जाता और जैसे ही आज आज आपने प्रातना की प्रमिश्य के सामत ने चुआ आज खुद एमर्जेंसी से पहली ब और तौर सौलिया गुपताम से बाहर इस बहन के आई जीजस जीजस अलेलिया बश्य नौ महीन से इस भाई को अस्तमे का रोकता है बाई इमेजिन करो टाइम कितना शौट है कितनी बड़ी टेस्टमनी है एक हो जाए न चर्च में खतम मिटी और ऐसी कितनी है लेकिन टाइम देखो एक समय होता है प्रीच सुनने का एक समय होता है प्रीच देखने का आप प्रीच देख रहे हो मैंने का आप प्रेक्टिकल देख करते थे लोगों को ओ आमे नूचे वला चाहिए चर्च उसने का वो मन के गुप्त बातों को पप्लिकली प्रगट करेगा जो अंधेरों में हुआ वो कोठों पर से परचार किया जाएगा तुमारी टेस्टमनी चराहों के ऊपर से कोठों के ऊपर से लोग सुनने वाले इस साल तुम मैरिट होंगे इन जीजस ने है जब तुम ठूंटने के लिए जाओगे अपने पार्टनर को तो इस साल तुमें अपनी लाइफ का बेस्ट गिफ्ट परमिश्वर देने जा रहे हैं आमेन मेरे को उचे वला चाहिए चर्च मैरे कामेन मेरे नुझे वला चाहिए तारीफ करो जोर से कानों से ब्लड आता था और कान पूरी तरह से बंथे और केते लोग इने पहरी-पहरी कहते थे और केते दूसरे कान में भी सेम प्राप्लम शुरू हो चुकी थी और केते प्रभू ने छुआ और पूरी तरह से कान खुल चुके हैं तारीफ करो सोर से दोसाल से पीरिड हे रेगुलर थे, त्याससा इस बैन का नाम है, प्रभू ने छुआ, उसके दूतों ने छुआ, और इनके भी रसॉली बाहर आ चुकी है, जो स्पेशल ग्रे से एनम की, वो लोगों को छू रही है आज तुम प्रीच सुन नहीं रहे हो, प्रीच देख रहे हो, बोलो अपने बडोसी को, बोलो आज सुन नहीं रहे हो, आज देख रहे हो संडे क्या है, जी उठने का दिन, क्या है, संडे हम जोर से हालेलुजा नहीं बोलेगे, हम चीखे मार मार के बोलेगे, जोर से नहीं बोलेगे उस दिन, सुना मेरी बात, कल मौनवर्त रख लो, कोई पुझे, कैसे हो, बोलेगे, क्या कर रहे हो, गला बचा रहा हो, कल को काम आएगा गला, और संडे, ये श्व मसी के नामे इतना गला खोलना है, कि शेतान के कान बंद हो जाए, आज बहनी रो रही थी, जब ये श्व मसी को कुरूज पर उठाय जा रहा है, मेरे परिवार के लोग वेटे थे, कोई रो रहा था, कोई कैसे, वो अब कुरूज पर नहीं है, वो जी उठाय है, वो जी उठाय है, आज अम ये श्व मसी के अच्छी बातों को याद नहीं करेंगे, वो मर गया था, बड़ा अच्छा था, ऐसी सर्वीस उन लोगों की होती है, जो जी के, जी हैं, मर जाए, फिर हम उनको याद करें, इश्व तो आज भी जीवित है, तो क्यों याद करें ऐसे, वो तो जीवित है, ये काम कौन कर रहा है, को लगता है, मैं कर रहा हूं, मैं किसी के मन की बात बता सकता हूँ मैं नहीं बता सकता हूँ लेकिन जब परमेश्वर जाहिर करता है तो उसे फेस्बूक के डेटा की जरुरत नहीं है वो आपके दिल के अंदर चला जाएका और जाहिर कर दे हालिलूया संडे अपनी लाइफ की बेस्ट ड्रेस डाल के आना टांगों को तरह स्ट्रॉंकल जिम जुम लगाओ थोड़ा सा संडे तुम्हें छोडूंगा नहीं मैं हर तरह का स्टेप तुम डालोगे नाचने के लिए हर तरह के उंची अवाज के साथ गाओगे तुम इशुमसी के नाम में चिलाओगे तुम तालियों को बजाओगे आनन्द को मनाओगे ओ आमेन उंचा चाहिए मेरे को चर्च हालिलूया एक साल से इस बहन के पीरियट जो है बंध थे और एनन्म की ग्रेस जो है इस बहन को चुआ रुसॉली इस बहन के बाहर आ चुपी थे और जैसे आज आज आपने प्रात्ना की प्रमिश्यों के सामर्त ने चुआ बिना किसी सहारे के यह बहन चल पा रहे है यह कैमरा मैन को क्या बिमारी है कि तुम फुल बंदा नहीं दिखाते और मुझे कोई प्राबलम नहीं मैं तुम्हें लाइव जड़के मारूंगा मुझे किसी की परवाह नहीं मुझे उन लोगों की परवाह है जो यह देखकर जिनका विश्वास बढ़ेगा उनके विश्वास को बढ़ाने के लिए यह मैं खड़ा हूं क्रूस पर बले द्वारा हातों को ठाके गाउसम अबना लहू बाहाया क्रूस पर बले द्वारा अबना लहू बाहाया हिला के हातों को बाप को बिटा कर साफ है दिया हमको बचा दिया हालेलुया सुभी नहीं हमेशा ये शुमसी को देंगे हालेलुया सुभी नहीं हमेशा ये शुमसी को देंगे आलेलुया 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 इस जी मन घर में सदा तुझ को मैं याद करूगा इस दीवर भर देखा सदा तुझ को मैं याद करूगा तेरा आत्मा पागर तेरी इच्छा जानकर आरे ही बढ़ता जाऊंगा तेरा पागर तेरी इच्छा जानकर आगे मैं बढ़ता जाऊंगा बाले रुया सूपी महिमा हमेशा एक्षु मसी को देने अपने हादों को उठाओ तेंक्यू जीजुस बोलो जो लोग आज पहली बार यहां पे आये हैं अपने हादों को उठाएं और मेरे साथ एक प्रार्थना करें अगर आप चाहते हैं प्रभी इच्छु मसी आपके जीवन में काम करें तो मैं आपको खुश खबरी देता हूँ वो आपका धर्म बदलने के लिए नहीं आएं अपने हादों को उठा कर बोलें प्रभी इच्छु मसी मैं पापी हूँ मुझे ख्षमा करें मैं विश्वास करता हूँ आपने मेरे लिए अपने लहू को बहाया और आप मारे गए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठें मैं विश्वास करता हूँ कि आप मेरे उठार करता है प्रभी इच्छु मसी के नाम में हम बाते हैं जो लोग आज पहली बार आए हैं दस मिनिट में मीटिंग जब आमीन हो जाएगी आप लोग आगे आएगे आपके लिए छोटा-छोटा एक गिफ्ट होगा आपके लिए प्रेयर होगी और आपके नमबर लेकर आप मेरी टीम आपको एक बार गाइड करेगी कि आपने प्रभू में कैसे चलना है तो वो एक दो बार ही आपको कॉल करते हैं उसके बाद आपको ही कॉल करना होता है प्रार्थना के लिए लेकिन आपके केस के लिए मैं साथ हफते प्रार्थना करूँगा जो आप प्रेयर रिक्वेस्ट लिख कर देंगे खुदावन का आत्मा उसे छुएक और आप फ्री होंगे तो आप याद रखें कि आप जीजस क्राइस्ट के परिवार में हैं आप किसी NGO में नहीं आए आप येशु के परिवार में आए जहां येशु हमारा हेड है हम उसके शरीर के अलग-अलग अंग है तो मैं येशु मसी के परिवार में आप सब का स्वाधत करता हूँ जो पहली बार आए आपको आगे आना होगा मीटिंग खतम होने के बाद और उसके बाद आपको गाइड गया जाएगा प्रभू में कैसे भढ़ना है आपको कोई प्रोड़क्ट नहीं बेचा जाएगा जीजस हमारा मास्टर प्रोड़क्ट है वही हमारा सब कुछ है जो हमारे पास है आपको देंगे वो जो आपको जब वो मिल जाएगा आपको सब कुछ मिल जाएगा जिसको जीजस मिल गया उसे फिर लौटरी की जुरत नहीं बढ़ती तो कि जीजस उसके लिए सबसे बड़ी लौटरी लौटरी या डालना छोड़ दो जीजस निकल चुक है लौटरी कर रूप अपनी हादों को उठा लो थेंक यू जीजस समय की वजा से हम सिर्फ टेस्टेमनी इकठी दिखा देंगे एक बार अपसे चीवन में सदामसों में अग्न रूपा अपसे जी इस टेस्टेमनी जो है अलग लग तरह की बिमारियों से प्रभू ने आज यहोवा राफान इन लोगों को शिफा दी है सालों के रोगों से पर मेशन ने चुटकारा दिया फ्री किया है और डिलिवर किया है और हील किया है अमेजिंग टेस्टेमनी और इसी टेस्टेमनी जालीस साल से कान बन था ओ गॉड थेंक यू लॉड इस ची बाकड़ा कितने साल से अस्थमा था तीन साल से चलो भागो और बसल जी आपने विश्वानी की थी एक लड़का यंग लड़का जिसके कान में अजीब तरह से रियक्ट करता है और प्रभू ने चुआ है और कानों को पूरी तरह से फ्री किया है चाती में दर था ब्लीडिंग हो रहे थी ओ चीजस और बसी जैसी आपने बोला कि आज खून के पेट के खून के रोग प्रभू आपको चूरा और हील कर रहा है इस बहन का ब्लीडिंग था खून बहरा था और इस बहन को भी लगातार खून बहरा था और आज स्टॉप हुआ वो ब्लट बहना प्रफेसी के बाद कान हील हुआ छे महीने से पिरियड्स बन थे आज शुरू हुए ओ तारिफ करो जोर्स डिप्रेशन से फ्री हुए रसॉली फ्री हुई दिमाग के रोग से फ्री सिर के रोग से फ्री पेट में गोला घूमदादा फ्री हो गए ये क्या है साथ सालों के भारीपन से फ्री आंखों के रोगों से फ्री क्या है ये सोला साल से दुष्ट आत्मा से फ्री दुष्ट आत्मा से पीछे फ्री दुष्ट आत्मा से फ्री ओ गौड वो टांगों के बीच में भ्यानक दर था वो फ्री हो चुके हैं दस साल से यूटरस के रोगों से फ्री ये आज की टेस्टमनीज हैं, imagine करो imagine करो वो तुम्हें डिप्रेशन से हर तरह के रोगों से फ्री कर रहा है भागों, चलों सुनाओ, ये कोई रोग नहीं था तुम्हारे, ओके ये एक दुष्टात्मा का आटेक था और सिर्फ ये ही नहीं होता तुम्हारी फैमिली लाई बहुत बढ़िया नहीं है इस चक्कर की वज़ा से आ गया जो आज से तुम, तुम्हारी फैमिली खुदा की पवित्रताई में चलोगे और सामर्द के काम देखोगे आमिन उंचा, आमिन उंचा वो तुम्हारे परिवार को भी छू रहा है बिरी बहन, ओके? तुम महनती हो बहुत परमेश्यों तुम्हारी महनत को देख रहा है तुम्हारी सफ्रिंग्स को देख रहा है तुम्हारे दर्द को देख रहा है और वो तुम्हें जूरा है और मैं देख रहा हूं आने वाले समय में इसका कहा है? पेपर उपर करो इसका नाम आगे हो ताकि पकड़ो क्योंकि परमेशन इसकी लाइफ को आसान कर रहा है और वो खुद इसके रास्तों को साफ कर रहा है कि इन जीजस ने है Holy Ghost fire on you Thank you Lord एक स्परश येशु का काफी है आपको फ्री करने के लिए और आजाद करने के लिए पूरी रिदी के साथ Thank you Lord आज तुम पूरी तरह से फ्री होके जा रहे हो हट जाओ हट जाओ इसर के बाद एक काम करेंगे क्योंकि जब भी मैं आप पर ले हैंड करता हूँ ये मेरे स्पिरिट में मुझे बहुत नीड फिल हो दी कि आप पर ले हैंड हो तुम फ्री हो और खुदावन तुमारे साथ है तुम फ्री हो प्राइवेट बाट में गाट थी तुम फ्री हो आज इसको ढखो नीचे नाम में तुमें लहू में छुपाता हूँ तुम फ्री हो तुम फ्री हो मैंने का आमेन उंचे वला चाहिए चर्च आमेन उंचे वला चाहिए चर्च अपने हादों को उठा लो अपने ओयल को निकालो आप पर जब ले हैंड शुरू होगा जितने लोग ओयल के साथ हैं अपने ओयल को लगाओ ले हैंड स्टार्ट करो परमेशो का आत्मा आपको अभी भी छुएगा वर्शिप का एक सौंग हम अभी गाएंगे अभी उठ जा उठ जा और मेरा बिलीव है आज जो सामर्थ आपने रिसीट की है जी उठने की आप गभाहियों के साथ आ रहे हैं होल सेल टेस्टेमनीस के साथ आमेन उंचा या शिश आपकी है चर्च उठाओ अपने हादों को Thank you Jesus, बलो उंची आवास में नाम इछे उठ जा नाम इछे उठ जा उठ जा उठ जा उठी जा उठी जा इसव नाम इछे उठ जा चटी के वर जा दिया तर चटी के ना चारिया चटी के ना पातिया ते उंठे जाओ, उंठे जाओ, उंठे से उंठे MR नाम विचि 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 अच्छी शिवादा दिने हैं बार्दारू है बाखे केंदा अच्छी शिवादा दिने हैं बार्दारू है बाखे केंदा अच्छी शिवादा दिने हैं बाखे केंदा अच्छी शिवादा दिने हैं बाखे केंदा अच्छी शिवादा दिने हैं बाखे केंदा उत्पिजा उत्पिए सुना, उनची उत्पिजा नमा विच्चो, नाम शुणीदा नामी सुना अाव उपी गया वैसूली उत्प मापा ब Kumach उखिजा, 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 नाम इची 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 उखिजा, नाम आव अझे दिखना ङज़ नाव इज़ नाव इचिना चाहित है आव दू भ्रू होने नश्तर है आव जू नौ कर दो अ चड़ो चड़ो यूडो चड़ो शिम्ला ब्रांच से सिस्टर पूनम की गवाई आई है कि नवंबर 2023 में इन्हें सर्वाइकल स्पॉंडॉलाइजेज नामक रोग हो गया था जिसकी वज़ा से अपनी गर्दन को बिल्कुल भी मूव नहीं कर पाते थे और आज प्रात्ना को रिसीव करने के बाद ये बैन अब मुच्छ नाम का It had applied on the ये ऊदरान पंजे नाम सावरूं का सहरा लेकर चलते और जैसे ही प्रमश्य के दास ने प्रात्ना की प्रमिश्य ने चुऊआ व्यनाकी परात्ना जीशियरे,श हो गचिन से इक प्रमीश्य के सामद थे शाज़ा mend conditions of the time क्टिबला अमें उच्पर 11gende कि अंसे कि आप क्रिकांपूरा चिह ना मुचिंस पूरी तरह से करता इसे नादबस इनाओ walk उतिजा, उतिजा.. नादबस इनाओ.. आज छिपाना दिन है को डारू है पाधिकेदा और दुकिया रहरे यारा ताब गया दुखना वेटना चले उखी जा उखी जा उठे तो इंदे उखी जा नाव मिचे उखी जा अभी अभी मोका ब्रांच से एक बहुत बड़ी टेस्टिमनी आई है छे महिने पहले ब्रदर सोनू के ओपर एक ट्रेक्टर चड़ गया था जिसकी बजा सिनके चूला तूर चुका था और ये डोटली बेट पर आ चुके थे और चैसे ही प्राता को रिसीव किया ये भाई पूरी तरह से हील हो चुके हैं तोटेस्टिमनी पिर वोग मिचे inned sì! हाल porch हालोया! प्रांचलम शे है मैं अत्नी पूर प्रांच में आच प्राभू ने च्वा और टेस्टिमनीज बनी हैं कई तेस्टिमनीज अगिनेत पानली प्रांच यहां पर प्रभू ने छुआ खुआ खुदा की जी उटे की सामर्थ ने अनेको टेस्टमनीज मुंबई ब्रांच में अनेको टेस्टमनीज सभी तारिफ करते जाएं प्रभू के कामों के लिए पर्दमान ब्रांच में प्रभू ने छुआ और वहाँ पर लोग हील हो चुके हैं अमिर्सर ब्रांच में प्रभू ने चुआ है अंगिनत टेस्टमनीज फाजल का ब्रांच में प्रमेश्टर के आत्मा ने चुआ पठिंटा ब्रांच में आज यहवा राफा ने हील किया है पठियाला ब्रांच में अंगिनत अंकाउंटिबल टेस्टमनी जजनाला ब्राँच में प्रभु ने छुआ हील किया है उसके कोडे खाने से ये टेस्टमनी जई आई पठानकुट ब्राँच से प्रभु ने छुआ गुर्दासपुर ब्राँच एक बिगेस ब्राँच है एनम की इंडिया की बहाँ पर अंगिनत टेस्टमनी जई आई है मांसा प्राँच में प्रभु ने छुआ रांची प्राँच जारखन में प्रमेश्वर के आत्मा ने छुआ है मोगा प्राँच में अनेको टेस्टमनी जआ चुकी है चंडिगड ब्रांच में प्रमेश्व के आत्मा ने छुआ और हील किया है उसके कोड़े खाने से ये सभी लोग हील हो चुके है और प्रमेश्व के कोड़े खाने से हम हील हो चुके हम चंगे हो चुके है प्रवेश्व मसी के सामर्थी नाम में उसके healing power हमारी life में हमेशा कारे करती रहे उसके healing power सब क्लीसियों की life में बहती रहे उसके चंगा करने की सामर्थ हर एक तेह को हर एक शरीर को छूती रहे और पर मेश्वर के नाम में हर तरह की बिमारी हमारी life से आज के पुछतर दिन के उपर छूट जाए हमसे अलग हो जाए separate हो जाए हम पिमारी से हम पूरी तरह से disconnect हो जाए प्रविश्व मसी के सामर्थी नाम में सभी जन अपने हाथ को ठाया में प्रेयर के लिए धन्यवाद ये शुक तेंक यू जीजस क्राइस चुप शुकरवार गुट फ्राइडे के लिए कुदावन क्रूसिफिकेशन के लिए तरह थन्यवाद सुपिता का प्रेयम प्रविश्व मसी का फजल पाकरू की से भागिता हम सब के साथ परमेश्व के सच्चे दासों के साथ सच्ची क्लीस्व के साथ परमेश्व का प्रेयम उसका ग्रेस उसके अनुग रहे उसका सामर्थ उसकी पुवत्रात्मा के साथ से भागिता यूगान यूग तक बनी रहे और क्लीस्व के है आमेन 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 Alleluia, Thank You Jesus, Thank You Jesus, Thank You Jesus, Thank You Jesus So सभी जन तैयार रहें Easter के लिए, Celebration के लिए, जी उटने की सामर्थ के लिए आप सभी जन तैयार हैं क्या? अगर आप तैयार हैं पूरे मनों से, हाट के साथ, परिवारों के साथ, आप लेस्ट हैं सभी जन संटे प्रभु की प्रैजनस में होंगे, साल का सबसे बड़ा दिन है वो दिन है जिसके लिए हम परमेश्वर को याद करते हैं वो दिन है जिसमें हमारा परमेश्वर बाकी सभी औरों से सेपराट अलग उचार उटम है कि हार एक बंदे का, हार एक व्यक्ति का नाम है मुर्दों की लिस्ट में लेकिन हमारे परमेश्वर का नाम नहीं है उस लिस्ट में हमारा परमेश्वर ची उठा है उसकी कब्र खाली है और उसके खाले कब्र को देखने के लिए कितने जनार है प्रभू के घर में सभी ब्रांचेस में भी सेम ग्रेस रहेगी सभी ब्रांचेस, सभी क्लीस से हैं प्रमेश्य के पुवित्र प्रैजन्स में हमें एक मन होंगे, एक साथ होंगे एक संगती में होंगे और प्रभू हमें चुएगा आप सभी जन ब्लेस्ट हैं, प्रभू आपके परिवारों को चुएए, ब्लेस्ट करें खुदा का आत्मा, खुदा की शान्ति, उसका आनंद, उसका जॉय आप लोगों का इससा ठहरे प्रभू को चुएए, खुदा के स्वर्गे दूत, आपके रास्तों की रखवाली करें, सुरक्षा दे खुदावन है परमेश्वरे के जन की लाइफ में तरह पोत्रात्मा कारे करें प्रभू शुमसी के नाम में आप सभी जन आनंदित रहें, खुश रहें, प्रभूम में मगन रहें, परमेश्वर की टील और डॉल में बढ़ते रहें ये आज, कल और आने वाला इस्टर जो है जी उटने की सामर्थ वाला आप फास्टिंग कर सकते हैं जाद से जादा प्रेयर में रहें, आप सभी जन ब्लेस्ट हैं, तारिफ करें और वर्शिप करें, सभी जन टारिए हलेल्या, हलेल्या, येसु मेरा यार है तु मेरा यार है, हलेल्या, हलेल्या, येसु मेरा दिल्दार है ओ याना का यार मेरा हिस्टू, मेरा दिल्दार मेरा येस्टू सच्छा ने प्यार मेरा येस्टू, मेरा दिल्दार मेरा येस्टू हया ? हिन्ध तर्विया नामा में सजट तेर तर्वियम दी केलर किनती लिर्प कंदंगो मेरा सुर्दान, मेरा यसुन, मेरा बिल्वान, मेरा यसुन, मेरा यसुन, मेरा यसुन, मेरा यसुन, मेरा यसुन, मेरा हद्रान, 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 मे झाल झाल